एवरीवन, मेरा नाम pratik jagati और आज हम forex के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन revision करेंगे। That is last day revision करेंगे, एग्जाम पर्पस के लिए फटाफट से क्वेश्चन रिवीजन करेंगे, वो भी आईसीआई के स्टडी मटेरियल के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अराउंड 28 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम इस वीडियो में रिवाइज करेंगे। और दो क्वेश्चन है ओमेगा इलेक्ट्रॉनिक्स और ड्रिलदीप नाम का, इसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वो दो क्वेश्चन वहां से कर लीजिएगा, वो मैं इसमें इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ। इसके अलावा बाकी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें आपके डिस्कस हो जाएंगे, रिवाइज हो जाएंगे। अच्छे अच्छे जो क्वेश्चन है चूज करके मैंने यहाँ पर लिए, ये सारे हम डिस्कस कर लेंगे। एंड अगर आपको कंसेप्ट में थोड़ी प्रॉब्लम है तो 1 घंटे का कंसेप्ट रिवीजन वीडियो भी हमने यूट्यूब में अपलोड किया हुआ है, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं दे दूंगा, आप वो देख के ये करोगे तो आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं तो आप डायरेक्टली स्टार्ट कर सकते हो। और हम क्या करेंगे, कुछ मेरे पहले की भी रिकॉर्डिंग्स है करीबन 7-8 क्वेश्चंस की, वो मैं स्टार्टिंग में मर्ज करूंगा इस वीडियो में, एंड उसके बाद अभी के जो रिकॉर्डिंग्स किए हुए बाकी सारे क्वेश्चन है वो भी एक साथ इकट्ठा हो जाएंगे। तो अगर मान लीजिए स्टार्टिंग के कुछ क्वेश्चंस आप में से किसी के देखे हुए होंगे तो आप आगे फॉरवर्ड होके जाइए एंड अराउंड 50 मिनट्स के बाद आपको आगे के क्वेश्चंस दिखेंगे, जो मतलब ओवरऑल आप चेक कर लीजिएगा। एंड आपको टाइम स्टैम्प भी मैं देने की कोशिश करूंगा या फिर कोई स्टूडेंट टाइम स्टैम्प वहां पर बनाई देगा। तो चलिए हम वन बाय वन सभी क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं और forex को हम सिक्योर करते हैं। और इसके अलावा एक मेन 5 या 6 घंटे का भी रिवीजन वीडियो है, उसकी भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जहां पर कंसेप्ट प्लस क्वेश्चन दोनों हमने कवर किया। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर 1 डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 में क्या कहा गया है कि इनिशियली आपके पास $5000 है, मान लीजिए आप इंडियन ही हो, आपके पास इनिशियली $5000 है और आपको रिडम्पशन मिलेगा एक पीरियड के बाद, एक स्पेसिफाइड पीरियड के बाद आपको 5250 मिलेगा। ये सोचो ना, $5000 हम लगाएंगे और हमें कुछ समय के बाद $5250 मिलेगा, तो हमारा कैपिटल गेन हुआ $250 का, हमारा कितना हुआ, कैपिटल गेन हुआ हमारा। फिर दूसरा, हमें इंटरेस्ट भी मिलेगा उस रिक्वायर्ड पीरियड पे, हमें इंटरेस्ट भी मिलेगा $350 का। तो आप बता सकते हो हमारी कमाई कितनी हुई, $250 कैपिटल गेन, $350 हमारा इंटरेस्ट इनकम, यानी $600 हमने कमाया। तो $600 जो हमने कमाया यहाँ पर, ये $600 हमने कितना लगा के कमाया, $5000 लगा के कमाया। तो इससे हमारा रेट आ जाएगा 12%। तो that means हमारी कमाई कितनी है, 12% हमारी कमाई है, ये हमें पता चला। मतलब सिंपल सी बात है, हमने 100% पैसा लगाया और हमने 12% रिटर्न किया। 12% का मतलब ही तो ये कि 100 रुपीज लगाए तो 12 रुपीज कमाया, एंड वैसे 5000 लगाया तो 600 कमाया हमने। तो वैसे हमारा 12% का यहाँ पर रिटर्न आ रहा है इन्वेस्टमेंट में। अब आगे क्या हुआ, आगे मैं बोल दिया कि डॉलर अप्रिशिएट हुआ 2% से। तो डॉलर अप्रिशिएट होना 2% से, इसका मतलब क्या है कि मान लो मैं इंडियन हूँ, इस क्वेश्चन में कहीं पर भी कुछ मेंशन ना करे, हमेशा ही मानना आप इंडियन हो, तो मैं इंडियन हूँ, मैंने डॉलर में इन्वेस्टमेंट किया है, अब बाद में वो डॉलर मैं अपने घर लेके आऊंगा, है ना। और डॉलर अगर मान लीजिए अप्रिशिएट होगा, जैसे मान लीजिए डॉलर का प्राइस है 100 रुपीज, आज रुपी पर डॉलर 100 है, डॉलर 2% अप्रिशिएट होने का मतलब क्या, वो 100 की जगह 102 हो जाएगा। तो जब मैंने पहले 5000, मैंने पहले क्या किया था, $5000 जो है ना ये मैंने इन्वेस्ट किया था, अब मुझे इस पे कमाई मिल गया $600 का कमाई मिल गया। तो अब बताइए अगर 2% एप्रिसिएशन होगा तो पूरा इस पे ही तो 2% का एप्रिसिएशन होगा कि सिर्फ और सिर्फ रिटर्न में होगा? मेरा प्रिंसिपल अमाउंट भी तो एप्रिसिएट हो गया, क्योंकि रुपीज से डॉलर को इन्वेस्ट किया एंड अभी डॉलर लेके आऊंगा घर, कितना डॉलर तो पूरा का पूरा $5600 ही घर लेके आऊंगा, तो पूरे पे ही तो 2% का एप्रिसिएशन का मुझे बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि डॉलर एप्रिसिएट होगा तो ज्यादा दाम में मैं डॉलर को बेच के रुपया अपने घर लेके आ सकूंगा। तो इसलिए मैंने कहा आपका रिटर्न तो 12% का हुआ ही है, लेकिन साथ ही साथ आपको ये देखना है कि जो 2% आपका कमाई हुआ ना वो प्रिंसिपल पे भी हुआ है और वो रिटर्न पे भी हुआ है एप्रिसिएशन की वजह से। तो 100 पे अगर मैं बात करूँ 2% तो 2 होता है, 100 का 2% 2 होगा, और 12 पे भी हमें 2% का एप्रिसिएशन मिलेगा, तो 12 का 2% कितना होगा, 0.24 होगा परसेंटेज। तो हमें ये पता चला कि 12% तो हमने रिटर्न कमाया ही, साथ ही साथ एप्रिसिएशन की वजह से, प्रिंसिपल में एप्रिसिएशन की वजह से 2% वहां पर कमाई हो गया, एंड साथ ही साथ हमारा इंटरेस्ट पे जो हमारा रिटर्न था, रिटर्न पे एप्रिसिएशन की वजह से हमारा 0.24% का कमाई हो गया, यानी 14.24% का हमारा कमाई हो गया। मैं ज्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा यहाँ पर, मैं फटाफट ही कराऊंगा। एंड यहाँ पर आईसीआई ने सोल्यूशन ही रॉन्ग लिखा हुआ है, 12.24% ये गलत है, एंड इसी वजह से इन्होंने ऑल्टरनेटिवली यहाँ पर 14.24 हमें करेक्ट आंसर दिया है। ध्यान रखिए जब भी कभी ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन देता है तो मैक्सिमम जगह पे उनका पहले वाला सोल्यूशन रॉन्ग रहता है, तब वो ऑल्टरनेटिव में डालता है, वो अपना पुराना गलत वाला आंसर जल्दी से हटाता नहीं है, क्योंकि वो ईगोइस्टिक है बहुत ज्यादा। तो यहाँ पर अब देखिए क्वेश्चन नंबर 1 हमने कंप्लीट कर लिया, समझ में आ गया। यानी जो डॉलर एप्रिसिएट होगा वो ध्यान रहे प्रिंसिपल और इंटरेस्ट, सॉरी प्रिंसिपल और रिटर्न दोनों में डॉलर का एप्रिसिएशन का आपको बेनिफिट मिलेगा। तो चलिए इस तरीके से हम 14.24% निकाल सकते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पर जो बात हो रहा है, यहाँ पर ये नोस्ट्रो वोस्ट्रो लोरो से रिलेटेड है, पर मैं आपको बता दूं यहाँ पर जरूरत ही नहीं पड़ेगा आपको नोस्ट्रो वोस्ट्रो लोरो लगाने का। मैंने कंसेप्ट में इसका भी रिवाइज करा दिया था, पर इसका जरूरत नहीं पड़ेगा। क्यों नहीं पड़ेगा? यहाँ पर देखिए ये जो एबीएन एमरो बैंक है ये परचेज करना चाहता है ₹15 मिलियन, तो मैं पता चल रहा कि ये रुपी परचेज करना चाहता है और अगेंस्ट क्या है डॉलर। तो आप बताइए अगर ये रुपी परचेज करना चाहता है, रुपी बाई करना चाहता है, तो मतलब डॉलर सेल करना चाहता है, सिंपल सी बात है। अगेंस्ट डॉलर रुपी बाई तो डॉलर सेल, ये हमें समझ में आया। अब आगे हमें रेट दिया हुआ है, रुपी पर डॉलर हमें रेट दिया हुआ है, देखिए कितना दिया हुआ है, रुपी पर डॉलर हमें दिया हुआ 51.3625, 51.3700। अब मेरी बात समझिए, हमें डॉलर क्या करना है, सेल करना है। कोट किसका दिया हुआ है, डॉलर का दिया हुआ है, तो डॉलर की तो बात करेंगे। डॉलर महंगा पे बाई करते हैं, सस्ता पे सेल करते हैं, यानी 51.3625। और अगर आप रुपया के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे, रुपया बाई करना है पर कोट तो डॉलर का दिया हुआ है, तो रुपया से पहले डॉलर पे जाओगे। कंसेप्ट रिवीजन समझाया था। रुपया से आप कोट जिसका दिया हुआ ना वहां पर आप पहुंचोगे, जिसका कोट दिया हुआ उसमें आपको बाई करना है या सेल करना है। तो मैंने कहा था अगर रुपया बाई तो डॉलर सेल, रुपया सेल तो डॉलर बाई। यहां पर आप देखिए आपको रुपी बाई करना है, लेकिन कोट डॉलर का दिया है तो रुपी बाई करना मतलब डॉलर सेल करना है, और डॉलर सेल करेंगे किस पे, सस्ता पे, बिड पे, यानी 51.3625 हमने टिक कर दिया। ये हमारा टिकिंग का काम है, यानी इसका कोई काम नहीं है। 51.3625 हमारे लिए काम का, इसी रेट पे हमारा एक्सचेंज होगा जो भी होगा। अब हम कन्वर्सन की बात करते थे, मल्टीप्लाई और डिवाइड कन्वर्सन में। तो आप मेरी बात समझिए, यहां पर हमें रुपी कन्वर्ट करना है, कन्वर्ट क्या करना है, रुपी कन्वर्ट करना है, और कोड दिया हुआ यहाँ पर डॉलर का। कन्वर्ट करना है रुपी, कोड दिया हुआ डॉलर का, तो क्या होगा? डिवाइड। अगर कन्वर्ट करना होता रुपी, कोड भी दिया हुआ था रुपी का, तो हम क्या करते हैं? मल्टीप्लाई करते हैं, जैसे कैलकुलेटर का मैंने एग्जांपल लिया था कंसेप्ट रिवीजन में, है ना। तो यहाँ पर 4 आवर्स का तो एक अच्छा रिवीजनरी है, वो तो आपने देख ही लिया होगा, जहां पर हमने एकदम अच्छी तरीके से पढ़ा हुआ है। तो यहाँ पर अब हम आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर मुझे क्या करना चाहिए, डिवाइड करना चाहिए, यानी 15 मिलियन जो है ये मुझे कन्वर्ट करना है, ये 15 मिलियन जो मुझे कन्वर्ट करना है इसको मैं डिवाइड करूंगा कन्वर्ट करने के लिए, क्योंकि रुपी कन्वर्ट करना है, कोड दिया हुआ है डॉलर का, और इससे मुझे पता चल जाएगा कि कितना आएगा, $292041 हमारा डॉलर आ रहा है, एंड इनका 292050, फर्क नहीं पड़ता, डेसिमल की वजह से हल्का सा फर्क आ रहा है, एंड हमारा आंसर पूरा परफेक्टली आ जाएगा यहाँ पर। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 3 आप सेल्फ कर लेना, ऐसे ही करना है जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पर भी नोस्ट्रो वोस्ट्रो लोरो का कोई काम नहीं है, आप डायरेक्टली कर सकते हो। तो यहाँ पर सिमिलर क्वेश्चन है, हम इसे इग्नोर कर रहे हैं। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे। क्वेश्चन नंबर 4 अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना। एबीसी लिमिटेड है यूके का, जिसने एक्सपोर्ट किया है कैनेडियन डॉलर वर्थ 5 लाख का, इसने एक्सपोर्ट किया, जो इसे पैसा मिलेगा 6 मंथ्स के बाद, यानी इसे रिसीवेबल है, इसे क्या है, रिसीवेबल है कैनेडियन डॉलर 5 लाख आज के 6 मंथ्स के बाद, 6 मंथ्स के बाद इसे रिसीवेबल है। आगे एक्सपोर्टर हेज करना चाहता है, जो रिसिप्ट है ना इसको हेज करना चाहता है, तो ऑब्वियसली बात है कैनेडियन डॉलर रिसीवेबल है, मतलब ये डर है कि कहीं कैनेडियन डॉलर गिर ना जाए। तो यहाँ पर आप देखिए स्पॉट एक्सचेंज रेट दिया हुआ है, स्पॉट क्या दिया हुआ है, कैनेडियन डॉलर पर पाउंड का रेट दिया हुआ है, कैनेडियन डॉलर पर पाउंड का रेट दिया हुआ है 2.5, है ना, यानी 1 पाउंड इक्वल 2.5 कैनेडियन डॉलर दिया हुआ है। फिर हमें इंटरेस्ट रेट भी दिया हुआ है, इंटरेस्ट रेट पाउंड का इंटरेस्ट रेट, कनाडा का हमें इंटरेस्ट रेट दिया हुआ है, और साथ में ये देखिए ना क्या बोल दिया, the forward rate truly reflect the interest rate differential. इसका मतलब क्या है, जो इंटरेस्ट रेट पैरिटी के कंसेप्ट के हिसाब से जो हम प्रीमियम निकालते हैं, और वही प्रीमियम अगर आप स्पॉट रेट पे लगाओगे तो फॉरवर्ड रेट आता है ना, और वही फॉरवर्ड रेट ट्रूली रिफ्लेक्ट कर रहा है एक्सचेंज में, मतलब बैंक वाले वही आपको रेट कोट कर रहे हैं, यानी यहाँ पर कोई मिसप्राइसिंग नहीं है, जो आपका थ्योरेटिकली फॉरवर्ड रेट आना चाहिए वही फॉरवर्ड रेट कोटेड है, ये कहना चाहता है, ट्रूली रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो आप मेरी बात समझिए, यहाँ पर हम बात कितने महीने की कर रहे हैं, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं 6 महीने की, 6 मंथ्स की बात हो रही है यहाँ पर, 12 मंथ्स की बात नहीं हो रही है, 6 मंथ्स की बात हो रही है, है ना। तो 6 मंथ्स की बात हो रही है तो 12% हमारे लिए काम का नहीं, क्योंकि 12% तो पर एनम है, तो 6 मंथ्स का कितना हुआ 6%, और वैसे 15% के लिए 6 मंथ्स का कितना हुआ 7.5%। और मैंने आपको समझाया था ऑलरेडी पहले कंसेप्ट में कि 6% को हम फैक्टर में ले जाएंगे, प्रिंसिपल बेस चढ़ा देंगे, तो 6% का प्रिंसिपल बेस चढ़ाएंगे मतलब 100 का प्रिंसिपल बेस हम पकड़ेंगे, आप 1 भी पकड़ सकते हो, पर मैं ज्यादा 100 पकड़ना चाहता हूँ क्योंकि मुझे लगता है वो आपके लिए ज्यादा आसान होगा। तो 100 प्लस 6% कितना होगा 106, और 100 प्लस 7.5% 107.5, यानी मैंने पाउंड का और रुपी का, मैंने पाउंड और रुपी का दोनों का क्या निकाला, सॉरी पाउंड और कैनेडियन डॉलर का, पाउंड और कैनेडियन डॉलर दोनों का मैंने प्रिंसिपल फैक्टर निकाल लिया। अब हमें क्या पता है, हमें ये दिख रहा है कि पाउंड 106 होगा 6 महीने के बाद और कैनेडियन डॉलर 107.5 होगा 6 महीने के बाद। तो that means what, pound आपका प्रीमियम में रहेगा, क्योंकि पाउंड को हमें बढ़ाना है, 106 से 107.5 पे लेके जाना है, तो पाउंड प्रीमियम पे लेके जाना, बढ़ाना है कितना, 1.5 पाउंड बढ़ाना है। कहां से बढ़ाना है, 106 से बढ़ाना है, यानी 1.5 बाय 106 इंटू 100 करोगे तो पाउंड का प्रीमियम आ जाएगा कितना, 1.4151%। अब यही जो प्रीमियम है स्पॉट रेट में लगा देंगे, फॉरवर्ड आ जाएगा। स्पॉट रेट किसका दिया हुआ है, स्पॉट रेट पाउंड का ही दिया हुआ है, स्पॉट रेट पाउंड का ही दिया हुआ है, कैनेडियन डॉलर पर पाउंड यानी पाउंड का स्पॉट रेट दिया हुआ है। तो पाउंड का अगर स्पॉट रेट दिया हुआ है तो ऐसा सिचुएशन में पाउंड का प्रीमियम में डिस्काउंट न्यूमरेटर पे लगेगा, और वही अगर कैनेडियन डॉलर का होता प्रीमियम में डिस्काउंट तो हम डिवाइड बाय 1 नीचे डिनोमिनेटर पे एडजस्ट करते हैं। ये मैंने आपको समझाया हुआ सारा, एक घंटे का वीडियो जरूर से वो देख लेना। वो देखने के बाद आप ये क्वेश्चन सारे फटाफट कर पाओगे, क्योंकि वहां पर हमने ये सारे डिस्कशन कर लिए थे। तो यहाँ पर हमें क्या पता चला कि आप समझिए यहाँ पर हमें क्या करना है, हमें पता चला कि पाउंड का प्रीमियम है और पाउंड का प्रीमियम पाउंड के कोट में लगाना है। तो हम क्या करेंगे, सिंपल हम क्या कहेंगे, हम ये कहेंगे स्पॉट रेट है पाउंड का इतना और पाउंड का प्रीमियम हमने प्लस कर दिया, क्योंकि पाउंड का ही प्रीमियम है तो सीधा न्यूमरेटर में प्लस हो जाएगा और हमारा 6 मंथ्स फॉरवर्ड रेट आ जाएगा। तो इस तरीके से सिंपल वे में हमने इंटरेस्ट रेट पैरिटी से हमने क्या किया, प्रीमियम निकाला और वो प्रीमियम स्पॉट रेट पे लगाया तो फॉरवर्ड रेट हमारा आ गया। सिंपल सी बात है। ध्यान रहे जब इंटरेस्ट रेट पैरिटी लगाओगे तो 6 महीने का रेट पे पहले जाओगे, फिर उस पर 100 का बेस लगाओगे। तो वैसे हमने यहाँ पर 12% को 6% बनाया, फिर 106 और नीचे 15% को 7.5% बनाया, फिर 100 7.5 पे हम गए और इस तरीके से अकॉर्डिंगली मैंने प्रीमियम निकाला और फिर स्पॉट रेट पे लगाया, हमारा फॉरवर्ड रेट निकल के आ चुका। अब आगे यहाँ पर क्या बोला हमें, यहाँ पर बोला कि आप बताओ find out the gain और loss to UK exporter if Canadian dollar spot rate decline करता है 2% से, गेन करता है 4% से, या फिर रिमेन रहता है अनचेंज। तो हमें यहाँ पर बताना है गेन और लॉस। तो मैं बता दूं ये जो गेन और लॉस हम निकालते हैं मन का निकालते हैं, क्योंकि हम तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में ऑलरेडी हमने एंटर कर लिया, तब हम देख के बताते कि अगर हम फॉरवर्ड रेट में एंटर नहीं करते तो हमारा क्या फायदा होता है या घाटा होता है, ये हमें बस चेक करना होता है। तो यहाँ पर हम एक एक करके चेक कर लेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले रेट निकालेंगे कि अगर कैनेडियन डॉलर डिक्लाइन कर जाएगा 2% से फ्यूचर में। देखिए फॉरवर्ड रेट तो आज का दिया हुआ है, जो फॉरवर्ड रेट है ना ये आज का दिया हुआ हमारा, आज ये बैंक कोट कर रहा है, पर बाद में तो क्या पता क्या रेट होगा। तो बाद में अगर मान लीजिए कैनेडियन डॉलर बोल रहा है कि 2% से डिक्लाइन कर जाएगा, तो ऐसा सिचुएशन में हम निकाल सकते हैं ना। तो आप मेरी बात समझिए, कैनेडियन डॉलर पर पाउंड है स्पॉट इतना, Canadian dollar per pound spot है 2.5। अब आप मुझे बताइए कैनेडियन डॉलर अगर डिक्लाइन करेगा 2% से तो मैं न्यूमरेटर के साथ खेलूं कि डिनोमिनेटर के साथ खेलूं? मुझे डिनोमिनेटर के साथ खेलना चाहिए। क्यों? क्योंकि ऊपर वाला तो पाउंड का है, नीचे वाला ही कैनेडियन डॉलर का है, और यहाँ पर कैनेडियन डॉलर डिक्लाइन कर रहा है, तो मुझे नीचे वाला 1 माइनस 2% मुझे करना चाहिए। क्या करूंगा मैं, नीचे वाला डिनोमिनेटर को 1 माइनस, क्योंकि डिक्लाइन यानी 1 माइनस 2% करूंगा, तो ऐसा करने पर मेरा आ जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने क्या हुआ है, पहला वाला पॉइंट 2.5 बाई 1 है और 1 माइनस 2% मैं करूंगा, है ना, तो 2.5 बाई 0.98 आ जाएगा, यानी अल्टीमेटली आपका फॉरवर्ड आपका एक्सपेक्टेड स्पॉट आ जाएगा जो अगर मान लीजिए 2% से डिक्लाइन करेगा तो ऐसा सिचुएशन में 2.551 आपका रेट आ जाएगा ये। और मैं आपको बता दूं यहाँ पर आईसीआई ने इसका गलत किया हुआ सोल्यूशन आपको बताना मेरे लिए जरूरी है। आपको अगर मन है तो आप ऐसा कीजिए, सबसे पहले आप देखिए स्पॉट रेट डिक्लाइन हुआ है 2% से, और इन लोग क्या करें, इन लोग तो मल्टीप्लाई करके इंक्रीज कर रहे हैं और इन लोग न्यूमरेटर में इंक्रीज कर रहे हैं, हालांकि आंसर लगभग सेम ही आएगा।
आंसर लगभग सेम आएगा पर थोड़ा सा फर्क आएगा यहाँ पर भी, क्योंकि आप समझिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने इसका ट्रीटमेंट क्या कर दिया पता है, इन्होंने पाउंड इंक्रीज समझ के ट्रीटमेंट किया यहाँ पर, जो कि मेरे अकॉर्डिंगली गलत है, कंसेप्ट के हिसाब से ही गलत है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर आप समझिए डिक्लाइन वर्ड है और आप इनटू कर रहे हो, मतलब आप इंक्रीज कर रहे हो और इंक्रीज कर रहे हो न्यूमरेटर को, पर ये गलत है। डिनोमिनेटर को डिक्रीज करते तो भी आपका वैल्यू वही आ रहा है, 2.551 ही आ रहा है, पर 2.55 नहीं आता। तो यहाँ पर हल्का सा गलत ही है, ये मेरा मानना है। आपको अगर पसंद नहीं आए तो आपकी मर्जी, आप ऐसे ही के साथ जाना चाहते हो आपका जिद है, कोई बात नहीं है, आने वाले टाइम में मुझे पता है ये ठीक हो जाएगा, पर अभी आपकी मर्जी है। तो मैंने ये आपको समझा दिया यहाँ पर कि इस तरीके से हम ये निकाल पाए कि अगर मान लीजिए कैनेडियन डॉलर पर पाउंड है आपका 2% से डिक्लाइन करेगा तो ऐसा सिचुएशन में हमारा आगे का रेट क्या होगा। अगर 2% से डिक्लाइन कर गया तो हमें पता चला 2.551 होगा। तो आप मेरी बात समझिए, हमने तो फॉरवर्ड रेट इतने में एंटर कर लिया, हमने तो इतने में फॉरवर्ड रेट एंटर कर लिया, मतलब हम इस रेट पे क्या करेंगे, जो हमारा कैनेडियन डॉलर रिसीवेबल है उसे हम इस रेट पे बेचेंगे। जब हमारा 6 महीने के बाद कैनेडियन डॉलर 5 लाख आ जाएगा तब हम इस रेट पे बेचने का तो हमने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया है। तो आप मेरी बात समझिए, अब यहाँ पर बिडास तो है नहीं, चलिए एक टेंशन की बात खत्म, बिडास यहाँ पर नहीं है। तो यहाँ पर आप मेरी बात समझिए, कैनेडियन डॉलर 5 लाख मुझे कन्वर्ट करना है, तभी तो मुझे पता चलेगा कि कैनेडियन डॉलर जब मैं 5 लाख को बेचूंगा तो मुझे कितना पाउंड मिलेगा। तो मैं कैनेडियन डॉलर 5 लाख को कन्वर्ट करूंगा इस रेट पे, रेट किसका दिया हुआ है, पाउंड का दिया हुआ है। तो आप बताइए मुझे क्या करना चाहिए, मुझे डिवाइड करना चाहिए, डिवाइड ही तो करूंगा यहाँ पर, तो मुझे यहाँ पर डिवाइड करना पड़ेगा क्या, 5 लाख डिवाइड बाई 2.535 करूंगा तो मुझे पता चल जाएगा कि कितना मुझे पाउंड मिलेगा 6 महीने के बाद जब मैं कन्वर्ट करूंगा तो, है ना, इसके हिसाब से। पर मिलेगा मुझे फॉरवर्ड रेट किसके हिसाब से। अब यहां पर अगर मान लीजिए ये रेट होता तो मैं सोचूंगा कि क्या मुझे मिलता, मतलब इस पे तो मुझे मिलेगा। अब मैं मन में सोचूंगा कि मान लीजिए मैं फॉरवर्ड रेट पे एंटर नहीं करता तो ये रेट मुझे मिलता केस 1 में 2.551। तो इसकी अकॉर्डिंगली हम गेन और लॉस निकालेंगे। तो वही यहाँ पर आपका नीचे सॉल्यूशन में क्या आप देख सकते हो। तो जैसे आप ये तो फॉरवर्ड रेट के हिसाब से आपको इतना मिलेगा, इतना मिलेगा, लेकिन वही अगर मान लीजिए आपका कैनेडियन डॉलर डिक्लाइन कर जाता 2% से, तो ऐसा सिचुएशन में 2.551 के हिसाब से आपको मिलता, 2.551 के हिसाब से आपको मिलता। आप उससे डिवाइड करते तो आपका इतना पैसा आता। तो हमारा फॉरवर्ड रेट में इतना आ रहा है, पर अगर हम फॉरवर्ड रेट पे एंटर नहीं करते और कैनेडियन डॉलर डिक्लाइन कर जाता 2% से तो हमारा इतना ही आता। तो अल्टीमेटली हमने देखा कि हम बच गए, हमारा तो फायदा हो रहा है मन में, हमें तो कम पैसा मिलता, फॉरवर्ड रेट की वजह से हमें ज्यादा पैसा मिल रहा है तो हमारा फायदा है। तो हमने कहा कि गेन हो रहा है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की वजह से मन में गेन आया, हमें ज्यादा पैसा मिला, नहीं करते तो हमारा नुकसान हो जाता। फिर अगर हम बात करें पॉइंट नंबर 2, पॉइंट नंबर 2 में इन्होंने क्या बोला, गेन करा 4% से, क्या कैनेडियन डॉलर गेन कर रहा है, कैनेडियन डॉलर इंक्रीज हो रहा है 4% से। तो बताइए कोड तो पाउंड का दिया हुआ है, तो कैनेडियन डॉलर कौन सा होगा, डिनोमिनेटर, पाउंड तो न्यूमरेटर है, तो डिनोमिनेटर के साथ खेलेंगे और डिनोमिनेटर इंक्रीज हो रहा है ना गेन, यानी 4% से इंक्रीज कर दिया, यानी 2.5 बाय 1.04 आ गया, अल्टीमेटली आपका ये वैल्यू आ जाएगा। और सेम वही प्रोसीड्यूर आप करोगे जो मैंने अभी आपको समझाया था। फॉरवर्ड रेट में तो आपका यही आने वाला है, 197239 ही हर जगह पे होगा। देखिए अब 197239 तीनों केसेस में। अब अलग अलग आपका जो रेट आया उस रेट के हिसाब से, ये जो रेट आया और यहाँ पर तो अनचेंज है तो ये रेट आएगा, इस रेट के हिसाब से आप निकालोगे और आप बताओगे गेन या लॉस क्या है ड्यू टू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की वजह से। तो उम्मीद आपको समझ में आया ये क्वेश्चन अच्छे से मैंने फटाफट करा है, मैं बिल्कुल भी कंसेप्ट समझाने की मूड में नहीं हूँ अभी। आप ये समझिए, ये हम अभी इसलिए रिवाइज करें, एग्जाम हमारा परसों है, उसके अकॉर्डिंगली मैं फटाफट से करा रहा हूँ, ये उम्मीद करते हुए कि आपने ऑलरेडी पहले से पढ़ा हुआ, आपको थोड़ा बहुत ये सब आइडिया है, आपने ये सब पढ़ रखा है, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। अगर आपको अच्छे से समझना है तो वो रेगुलर वाला जो 4 आवर्स का रिविजनरी वीडियो वो देखेगा, यहाँ पर ज़्यादा उम्मीद मुझसे मत कीजिएगा। तो यहाँ पर आप देखिए ये सारे हम वैल्यू इस तरीके से आराम से हम निकालेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। यानी अल्टीमेटली फॉरवर्ड रेट को कंपेयर करेंगे कि अगर मान लीजिए डिक्लाइन होता 2% से तो क्या होता, गेन होता 4% से क्या होता, रिमेन अनचेंज रहता तो क्या होता, हम इस तरीके से करेंगे। और बाकी आपको बिडास का ही खेल है यहाँ पर, जो मैंने बिडास का कंसेप्ट आपको समझाया है, appreciation depreciation interest rate parity सारा इसमें आ गया। तो आप एक बार अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन मुझे लगता है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, तो मैं एक बार फटाफट से रिवाइज करा तो आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, बाकी आगे नहीं कराऊंगा। तो यहाँ पर आप देखिए इंटरेस्ट रेट पैरिटी से हमने इंटरेस्ट रेट फैक्टर निकाला, फिर हमने पाउंड का प्रीमियम निकाला, कैनेडियन डॉलर का डिस्काउंट आता हमने नहीं निकाला। पाउंड का प्रीमियम जो था वो हमने स्पॉट पे लगा दिया, तो फॉरवर्ड रेट आ गया पाउंड का। अब ये फॉरवर्ड रेट पे हम एंटर कर जाएंगे और 5 लाख कैनेडियन डॉलर का फॉरवर्ड रेट पे काउंटर कर लेंगे, क्योंकि ये ट्रूली रिफ्लेक्ट कर रहा है एक्सचेंज रेट वाला। तो ऐसा करने पर हमारा वैल्यू आएगा 197239। अब ये 197239 ही रियल में मुझे मिलेगा, यही मिलेगा मुझे, क्योंकि मैंने फॉरवर्ड रेट पे एंटर कर लिया। पर अब मैं सोच रहा हूँ कि मान लीजिए अगर कैनेडियन डॉलर 2% से डिक्लाइन होता तो मुझे क्या मिलता, कैनेडियन डॉलर गेन करता 4% से तो मुझे क्या मिलता, अगर कैनेडियन डॉलर अनचेंज रहता तो मुझे क्या मिलता। उससे मैं कंपेयर करूंगा और ये पता करूंगा कि तब मेरा मन में क्या फायदा क्या लॉस है, मन का गेन या मन का लॉस, हम इस तरीके से निकाल लेंगे। तो चलिए उम्मीद है आपने समझ लिया ये क्वेश्चन। अब हम आगे प्रोसीड करेंगे क्वेश्चन नंबर 5 पे। देखिए क्वेश्चन नंबर 5 में यहाँ पर हम बात करते हैं ऑन अप्रैल 3 की बात करेंगे। बैंक ने कोट किया, आपको स्पॉट रेट दिया हुआ है, 2 मंथ्स का स्वैप पॉइंट्स दिया हुआ है। स्वैप पॉइंट्स कंसेप्ट ने समझाया था, स्वैप पॉइंट्स में हम क्या करते हैं, इंक्रीजिंग ऑर्डर तो प्लस, डिक्रीजिंग ऑर्डर तो माइनस। तो यहाँ पर आप देखिए स्वैप पॉइंट्स इंक्रीजिंग ऑर्डर पे तो प्लस ही होगा यहाँ पर, है ना। 2 मंथ्स का स्वैप पॉइंट्स दिया हुआ है, 3 मंथ्स का स्वैप पॉइंट्स दिया हुआ है आपको यहाँ पर। तो चलिए आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए मैंने यहाँ पर स्वैप पॉइंट्स को लिख लिया, यहाँ पर ये सारे वैल्यूज मैंने स्वैप पॉइंट्स लिख लिया, यहाँ पर आपके काम आ जाएगा। तो मैंने क्या किया, बस वो 66.2525 पे 70 प्लस किया, 67.5945 पे 90 प्लस कर दिया मैंने। और 90 कहाँ से प्लस हो गए, लास्ट के डिजिट में, लास्ट से आपको प्लस करते जाना है। तो लास्ट में आप प्लस करते जाओगे तब आपका अल्टीमेटली, यानी आपको समझना है ये 0.0070, ये 0.0090, आप ऐसे कर देना आपका कैलकुलेटर में आ जाएगा, क्योंकि लास्ट के डिजिट है ये। इस तरीके से हम कर लेंगे। अब मैं आपको बता दूं जो 3 मंथ्स का ये स्वैप पॉइंट्स है ना, कितने बार स्टूडेंट पता है क्या गलती करते हैं, वो 2 मंथ्स का जो फॉरवर्ड रेट निकालते हैं ना उसमें ही प्लस कर देते हैं। वो सोचता है इसके नीचे वाला ये तो आएगा, गलत। स्वैप पॉइंट्स हमेशा आपके स्पॉट रेट से आपको आइडियलाइज करना है। यानी इस बार भी 160 और 186 को इसी के साथ में आप एडजस्ट करोगे, जो भी करोगे प्लस या माइनस जो भी करोगे। तो यहाँ पर जो इंक्रीजिंग ऑर्डर है तो प्लस हो जाएगा आपका ये। तो उम्मीद है आपको ये चीज समझ में आए अच्छी तरीके से, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ तक हमने समझ लिया अच्छे से एंड हमने स्वैप पॉइंट्स को कोट में कन्वर्ट कर लिया यहाँ पर। अब आगे हुआ क्या, जनरली कहा कि स्पॉट ट्रांजेक्शन में आपका डिलीवरी 2 दिन के बाद होता है, यानी अप्रैल 3 है और बोला कि जो भी आप फॉरवर्ड रेट करोगे डिलीवरी 2 दिन के बाद होगा आपका। और बोला कि assume spot date as April 5 2016, मतलब वही अप्रैल 3 2016 को आप अप्रैल 5 मानो क्योंकि 2 दिन डिलीवरी का लग जाता है, तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और वन स्वैप पॉइंट हमने इन्होंने बता भी दिया, और मैंने तो आपको बताया ना लास्ट ईयर देखोगे तो वही आने वाला है। You are required, आपसे पूछा क्या गया, आपसे पूछा गया कि एसर्टेन करके हमें बताइए कि स्वैप पॉइंट्स अब हमें बताइए 2 मंथ्स 15 डेज का, हमें 2 मंथ्स 15 डेज का स्वैप पॉइंट्स बताना है, तो हम कैसे बताएंगे? अब मेरी बात को समझिए, ये आपका स्पॉट है, ये 2 मंथ्स का स्वैप पॉइंट्स है, ये 3 मंथ्स का स्वैप पॉइंट्स है, पर हमें चाहिए 2 मंथ्स 15 डेज का, तो हम कैसे निकालेंगे? इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें देखना पड़ेगा 2 मंथ्स और 3 मंथ्स के बीच में क्या गैप है। जैसे इंटरपोलेशन में बीच का गैप नहीं निकालते थे, वैसे हम यहाँ पर कर रहे हैं। हम ये देख रहे हैं कि 2 मंथ्स का 70 और 90 है और 3 मंथ्स का 160 और 186 है, तो 2 मंथ्स और 3 मंथ्स के बीच में क्या 1 मंथ होता है, 2 मंथ्स और 3 मंथ्स के बीच में कितना होता है, 1 मंथ होता है। तो 1 मंथ में क्या इंक्रीज हुआ है, 1 मंथ में अगर मैं देखूं यहाँ पर तो कितना इंक्रीज हुआ, 90 इंक्रीज हुआ है। इधर अगर मैं देखूं 1 मंथ में कितना इंक्रीज हुआ, 96 इंक्रीज हुआ। पर मुझे तो आधा महीना का चाहिए क्योंकि 2 मंथ्स प्लस 15 डेज मुझे चाहिए, तो ये 1 मंथ का है, तो आधा महीने का कितना होगा 45, और यहाँ पर भी आधा महीने का कितना होगा 48। तो आप देखिए 2 मंथ्स का तो मेरे पास है 70 और 90 जो है ये मेरे पास 2 मंथ्स का है, और मैंने आधा महीने का निकाल लिया, नेक्स्ट आने वाला 1 मंथ का से मैंने आधा महीने का निकाला 45 और 48, तो इसमें क्या होगा 45 इसमें ऐड हो जाएगा, इसमें 48 ऐड हो जाएगा। यानी एवरेज में मैंने ये पता कर लिया कि 2 मंथ्स का अगर 70 90 है, 3 मंथ्स का 160 186 है, तो 2 मंथ्स 15 डेज का कितना होगा। इस हिसाब से मैंने एवरेज में निकाला, मुझे पता चला 115 और 138 आ रहा है। ये हमारा स्वैप पॉइंट्स हो जाएगा 2 मंथ्स 15 डेज का। आप देख सकते हो यहाँ पर हमने निकाला है 115 138। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया अच्छी तरीके से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड इसके बाद अगर हम पॉइंट नंबर 2 की बात करें तो यहाँ पर पूछा हमसे foreign exchange रेट बताइए जून 20 2016 का। तो ये जून 20 2016 मतलब कौन सा पूछ रहा है पता है, वही 2 मंथ्स 15 डेज का पूछ रहा है आपसे। 2 मंथ्स 15 डेज का फॉरवर्ड रेट बताइए। तो कुछ नहीं करना है, 2 मंथ्स 16 डेज का फॉरवर्ड रेट हम कैसे बताएंगे, ये जो स्पॉट रेट है इसमें ये स्वैप पॉइंट्स लगा देंगे 2 मंथ्स 15 डेज का, बात खत्म। क्योंकि स्वैप पॉइंट से तो आपका फॉरवर्ड रेट आता है, ये आपका 1 मंथ का स्वैप पॉइंट, ये सब फॉरवर्ड रेट ही तो है। तो स्वैप पॉइंट्स हम 2 मंथ्स 15 डेज का लगाएंगे, आज का स्पॉट रेट में 2 मंथ्स 15 डेज का स्वैप पॉइंट्स लगाओगे तो फॉरवर्ड रेट आ जाएगा। इन यहाँ पर भी देखिए इंक्रीजिंग ऑर्डर में, यानी ये दोनों वैल्यू जो है 66.2525 स्पॉट वाला, 67.5945, ये जो दो वैल्यू है इस पे हम प्लस कर देंगे, दोनों पे हमने प्लस कर दिया, स्वैप पॉइंट्स हमारा फॉरवर्ड रेट आ चुका है, ये रहा, बात खत्म। तो ये सेकंड वाला पॉइंट भी एकदम सिंपल था, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ हमें। फिर next point number 3, compute the annual rate of premium discount on US dollar on INR, यानी डॉलर का आपको प्रीमियम या डिस्काउंट बताना है ऑन एन एवरेज रेट। तो चलिए अब मैं आपको बता दूं हम निकालते कैसे जनरली हम निकालते प्रीमियम कैसे, जो स्पॉट रेट है और फॉरवर्ड रेट है दोनों का फर्क में जो फर्क है वही तो प्रीमियम है। इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल से भी प्रीमियम डिस्काउंट आता है, स्पॉट और फॉरवर्ड रेट के डिफरेंशियल से भी प्रीमियम आता है। तो हमें पता चला कि स्पॉट रेट जो है स्पॉट रेट जो है वो कितना है, ये सब मिटा रहा हूँ एक बार मैं, आप मुझे बताइए स्पॉट रेट कितना है। ये तो स्पॉट रेट है और 2 मंथ्स 15 डेज का हमने फॉरवर्ड रेट भी निकाला, ये रहा, ये आपका फॉरवर्ड रेट है। तो इन दोनों में जो फर्क होगा वही तो प्रीमियम में डिस्काउंट होगा। तो आप देखिए यहाँ पर कोड किसका दिया हुआ है, कोड दिया हुआ है रुपी पर डॉलर का। अब बताइए रुपी पर डॉलर 66.2525 था स्पॉट और 15 डेज का है 66.2640, तो बढ़ रहा है ना, ये तो बढ़ रहा है, तो that means dollar premium पे रहेगा। और इंटरेस्ट रेट के केस में जहां पर इंटरेस्ट रेट कम होता है वहां पर वो प्रीमियम में रहता है, यहाँ पर फॉरवर्ड रेट बढ़ा हुआ ही है तो मतलब प्रीमियम ही तो बढ़ेगा, तो मतलब प्रीमियम ही तो हुआ यहाँ पर। और यहाँ पर भी 67.5945 और यहाँ पर हो गया 67.6083, यानी ये भी बढ़ रहा है। यानी हमें पता चला डॉलर का कोट है, डॉलर बढ़ रहा है, यानी डॉलर प्रीमियम पे कितना प्रीमियम है, इन दोनों का फर्क, यानी 66.2525 माइनस 66.2640, दोनों का फर्क होगा, बिड और आस्क में जो दोनों का फर्क होगा वही तो प्रीमियम होगा। तो यहाँ पर ये दो फर्क देखिए 66.2640, 66.2525, ये दोनों का फर्क है, ये आपका प्रीमियम है। अब प्रीमियम को डिवाइड किससे करते हैं, स्पॉट से, है ना, स्पॉट से तो बढ़ा ही, जो भी बढ़ा इससे हम डिवाइड करते हैं, हमेशा इससे डिवाइड करते हैं। तो ऑब्वियसली बात है हमें डिवाइड करना चाहिए था, 66.2525 से डिवाइड करना था, पर क्वेश्चन हमें क्या कहा पता है, क्वेश्चन में कहा कि आप एवरेज रेट से लीजिए, एवरेज रेट से आप निकालिए। तो इसलिए हम ओपनिंग रेट की जगह पे हम एवरेज रेट यूज करें, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन हमें मेंशन किया, अदरवाइज हमेशा ओपनिंग रेट ही लेते हैं। तो इस वजह से हम क्या करेंगे, नीचे 66.2525 लेने की जगह हम 66.2525 और 66.2640 का एवरेज लेंगे। दोनों का एवरेज क्या होगा, दोनों को प्लस डिवाइड बाय 2 कर दीजिए। दोनों का एवरेज लेके आप निकालोगे बिड का और आस्क का। और ध्यान रहे हमेशा प्रीमियम का डिस्प्ले पर्पस के लिए, देखिए जब भी आप यूज करोगे ना प्रीमियम डिस्काउंट, तो 3 महीने का तो 3 महीने का यूज करोगे, 6 महीने का तो 6 महीने का यूज करोगे, वो जो इफेक्टिव वाला वही आप यूज करोगे। पर जब कभी भी आप आंसर प्रेजेंट करोगे तो आंसर हम हमेशा प्रेजेंट करते हैं, जैसे इंटरेस्ट रेट को पर एनम में प्रेजेंट करते हैं, ऐसे चाहते हैं कि आप जो प्रीमियम निकालोगे, फॉरवर्ड प्रीमियम फॉरवर्ड डिस्काउंट जो भी निकालोगे वो पर एनम में प्रेजेंट करना। तो आप देखिए यहाँ पर ये तो हम 2 मंथ्स 15 डेज का हमने यूज किया था, जो हमारा निकल के आया था, है ना, जून 20, 2016, ये तो 2 मंथ्स 15 डेज का था। तो मतलब ये जो प्रीमियम हमारा निकल के आया 2 मंथ्स 15 डेज का निकल के आएगा, पर हमें तो पर एनम में प्रेजेंट करना है, 12 मंथ्स में प्रेजेंट करना है। तो मैं पहले 2.5 से डिवाइड कर दूंगा तो मेरा 1 मंथ का आ जाएगा, और मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा 12 मंथ से, तो 12 बाई 2.5 कर दिया, तो यानी 2.5 से डिवाइड करके फिर 12 मंथ से मल्टीप्लाई करना, यानी 1 ईयर कम निकालेंगे, तो आपका जो आंसर आएगा वो पर एनम में आएगा। मैंने आंसर लिखा नहीं यहाँ पर, ये पर एनम में आपका आंसर आ जाएगा फिर यहाँ पर। तो चलिए हमने ये क्वेश्चन भी अच्छे से तीनों डिस्कस कर लिया, उम्मीद आपको समझ में आया फटाफट से। अब हम नेक्स्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 6। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 में बोला गया कि एक इंडियन कंपनी है जिसने एक्सपोर्ट किया था और उसे एक्सपोर्ट में रिसीवेबल होने वाला है जापानीज येन 100 लाख जापानीज येन उसे रिसीवेबल होगा। कब रिसीवेबल होगा? 31 अगस्त 2014 को रिसीवेबल होगा। हमें स्पॉट रेट दिया हुआ है यहाँ पर, रुपी पर डॉलर का स्पॉट रेट दिया हुआ है, येन पर डॉलर का स्पॉट रेट दिया हुआ है। एंड साथ ही साथ हमें नीचे बता दें कि एस्टिमेट किया जा रहा है, अगर मान लीजिए आप कोई फॉरवर्ड कवर वगैरह कुछ भी नहीं करोगे, जबकि आपको पैसा तो आज मिलेगा नहीं, तो आप स्पॉट में कैसे कन्वर्सन कराओगे, है ना, फ्यूचर डेट में कन्वर्सन कराओगे। तो फ्यूचर डेट का इन्होंने एस्टीमेट हमें बता दिया, एक्सपेक्टेड स्पॉट बता दिया फ्यूचर डेट में, यानी 31 अगस्त को क्या रेट हो सकता है वो मैं बता रहा है। तो ये कह रहा है कि it is estimated that Japanese yen will depreciate to 124 level and Indian rupee to depreciate against US dollar to rupees 65। तो दोनों ये बता रहा है अगेंस्ट डॉलर ही बता रहा है दोनों, यानी ये कहना चाहता है जापानीज येन जो है वो अगेंस्ट डॉलर 124 रहेगा। 2 बोला, बाई नहीं बोला, बाई मतलब उतना से घटना या बढ़ना, यहाँ पर ये 2 पे आया मतलब यहाँ रह जाएगा, यानी 124 होगा क्या जापानीज येन पर डॉलर, और रुपी पर डॉलर होगा कितना 65। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिखी दिया एस्टीमेट रुपी पर डॉलर 65 है, एस्टीमेट जापानीज येन पर डॉलर 124 है, ये हमने लिख लिया। फिर आगे फॉरवर्ड रेट्स भी यहाँ पर आपको दिया हुआ है 31 अगस्त का, अगर आप हेजिंग करते हो तो फॉरवर्ड रेट्स करोगे तो आपका ये दोनों रेट यहाँ पर दिया हुआ है, जो कि मैंने यहाँ से उतार लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये सारे रेट्स हमें मिल गए। हमें क्वेश्चन ने पूछा गया है आप हमें एक्सपेक्टेड लॉस बताइए कि अगर हेजिंग नहीं किया तो क्या लॉस होगा। तो मेरी बात समझिए, जैसे हम इसे कैसे कंपेयर करेंगे, तो सबसे पहले तो हम ये कहेंगे कि हमारा स्पॉट रेट क्या है, है ना, हमारा स्पॉट रेट क्या है। देखा जाए तो अगर मैं बात करूं क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन में हेजिंग नहीं किया है तो हम ऑब्वियसली बात है हम हेजिंग से कंपेयर करना चाहिए। अगर हम हेजिंग करते तो हमारा क्या था, हेजिंग नहीं करते तो हमारा क्या था, उससे हम निकालते गेन और लॉस। पर हालांकि आईसीआई जो कर रहा है वो स्पॉट से कंपेरिजन कर रहा है, तो उपाय नहीं, अब एग्जाम में भी आपको स्पॉट करना है, क्योंकि कहीं कहीं पे बहुत सारे जगह में ऐसे इशूज छोड़ देते हैं जिसका उपाय, जिसका इलाज भगवान के पास ही शायद ही होगा, मुझे लगता है ऐसा, वो आईसीआई के पास ही इलाज होगा। और इलाज क्या, वो गलती करते हैं बहुत सारे जगह में, अननेसेसरी कॉम्प्लिकेटेड कर देते हैं सर खाने के लिए और कुछ नहीं करते। तो मुझे गलत लगता है, बहुत सारी जगह पे गलत लगता है मुझे उनका। एंड यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया स्पॉट रेट पे अगर हम कन्वर्ट करेंगे तो हमारे लिए स्पॉट रेट तो ये रहा, है ना। तो अब बताइए स्पॉट रेट में कन्वर्ट करने का क्या उपाय है? बिटास तो है नहीं, तो टिक का काम नहीं है। हमें 100 लाख जापानीज येन को कन्वर्ट करना है। कन्वर्ट किसे करना है? येन को कन्वर्ट करना है। कोड किसका दिया हुआ है? येन पर डॉलर दिया हुआ है आपको यहाँ पर, है ना, येन पर डॉलर आपको कोड दिया हुआ है। तो येन कन्वर्ट करना है, कोड दिया हुआ है येन पर डॉलर का, यानी डॉलर का कोड दिया हुआ है। तो ये वाला क्या होगा, 102.34 डिवाइड होगा, और 102.34 से हम डिवाइड जब कर देंगे 100 लाख जापानीज येन को, तो ये डॉलर बन जाएगा। डिवाइड करते क्या बन गया, डॉलर बन गया। अब फिर क्या करेंगे, अब डॉलर को हम कन्वर्ट करेंगे इनटू रुपी। नेक्स्ट स्टेप में हम डॉलर को कन्वर्ट करेंगे इनटू रुपी। तो अब देखिए डॉलर को हम कन्वर्ट करेंगे इनटू रुपी, तो यहाँ पर कोड दिया हुआ है डॉलर का, और कन्वर्ट भी डॉलर को ही करना है, डॉलर को ही कन्वर्ट करना, कोड भी दिया हुआ डॉलर का, तो ये वाला क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा। मतलब सिंपल सी बात है, येन को कन्वर्ट करेंगे पहले डॉलर पे, तो येन को डॉलर पे कन्वर्ट करते समय हमने देखा कि येन को कन्वर्ट करना है, कोड दिया हुआ है डॉलर का, तो हमने डिवाइड किया, डिवाइड करके कन्वर्ट करते ही वो डॉलर बन गया। अब फिर डॉलर को कन्वर्ट करना है रुपी पे, तो डॉलर को जब कन्वर्ट करेंगे तो देखा डॉलर को कन्वर्ट करना, कोड भी डॉलर का दिया हुआ है, तो क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा। तो इस तरीके से आप क्या करोगे, जब आप है ना यहाँ पर नो हेजिंग में आप देखिए स्पॉट में मैंने लिखा 100 लाख को जब आप 102.34 से डिवाइड करोगे और मल्टीप्लाई करना 62.22 से, ये देखिए ये करने पर हमारा इतना इनफ्लो आएगा, हमें पता चला स्पॉट में।
स्पॉट में इतना इनफ्लो आएगा। लेकिन हमारा तो स्पॉट में आ रहा है, हमें तो फ्यूचर में मिलेगा पैसा, येन हमें फ्यूचर में मिलेगा तो फ्यूचर में हम कन्वर्ट कराएंगे। और अगर हम हेजिंग नहीं करेंगे तो हम एक्सपेक्टेड वाला देखेंगे, तो हमने एक्सपेक्टेड वाला देखा, एक्सपेक्टेड वाला ये रहा रेट 124.65। तो सेम वैसे ही जैसे 102.34 को डिवाइड किया, 124 को डिवाइड करेंगे, 65 को मल्टीप्लाई करेंगे, एक ही तो कहानी, डेट अलग अलग है, तो अल्टीमेटली वही तरीका होगा जो तरीका मैंने आपको समझाया। तो ऑब्वियसली 124 से डिवाइड किया, 65 से मल्टीप्लाई किया, तो हमें पता चला कि अगर हेजिंग नहीं करेंगे तो हमारा इतना आएगा, पर स्पॉट में हमारा इतना आता, तो अल्टीमेटली पता चला नुकसान है, स्पॉट में जितना आता उससे कम आ रहा है आपका हेजिंग में, मतलब आपका नुकसान 837798 का। तो हमने कंपेयर किससे किया, हमने कंपेयर किया स्पॉट विथ नो हेजिंग, और हमने नो हेजिंग का बात बता दी यहाँ पर कि कितना हमारा नुकसान है। फिर आगे हमसे एक और बात पूछा क्वेश्चन है, फिर आगे हमसे क्या पूछा देखिए, क्वेश्चन ने पूछा कि पोजीशन कब कैसे चेंज होगा अगर हम फॉरवर्ड कवर करेंगे, तो फॉरवर्ड कवर को हम कंपेयर कर लेंगे स्पॉट के साथ। तो स्पॉट तो हमारा निकाला हुआ है ही, तो वही स्पॉट जो हमारा निकाला हुआ मैंने यहाँ पर लिखी दिया, पहले हमने निकाल लिया था ये वाला स्पॉट निकाल लिया। अब फॉरवर्ड कवर हम करेंगे, फॉरवर्ड कवर का रेट ये रहा, तो हम क्या करेंगे, ऑब्वियसली बात है 100 लाख को डिवाइड बाय 110.35 करेंगे, मल्टीप्लाइड बाय 66.5 करेंगे। ये तो मैंने आपको तरीका ऑलरेडी बता दिया था पहले वाले में, क्योंकि वैल्यू तो बदल रहा है, डेट बदल रहा है, बाकी सारे वैल्यूज तो वही है, तो इसलिए अल्टीमेटली आप समझ ही गए होंगे। यहाँ पर येन को कन्वर्ट करना, कोड दिया हुआ डॉलर का, डिवाइड होगा, एंड फिर डॉलर में कन्वर्ट होने के बाद फिर जब रुपी में कन्वर्ट करेंगे तो डॉलर का कोड दिया हुआ डॉलर ही कन्वर्ट करना, यानी मल्टीप्लाई होगा। तो इस तरीके से हमने निकाला। यहाँ पर मैंने हेजिंग के केस में बता दिया फॉरवर्ड कवर है, ये आपका फॉरवर्ड कवर है, है ना। तो फॉरवर्ड कवर में हमारा आ रहा है 626026280 हमारा आ रहा है, जो कि हमने फॉरवर्ड यहाँ पर भी निकाल के रखा हुआ है। तो हमें पता चला कि ये करने पर हमारा नुकसान जो है वो लॉस 53454 ही हो रहा है। लॉस यहाँ पर भी है स्पॉट से, पर हाँ हमारा नुकसान कंपेयर टू नो हेजिंग हमारा नुकसान कम है। पर मजा पता कब आता है, जब हम नो हेजिंग को फॉरवर्ड के साथ कंपेयर करते तब मजा आता है, क्योंकि अल्टीमेटली स्पॉट से हम कंपेयर ही क्यों करें, स्पॉट तो हमारे ऐसे भी नहीं आना वैसे भी नहीं आना। तो फ्यूचर में हेजिंग है, फ्यूचर में हेजिंग करेंगे या नहीं करेंगे, तो उससे कंपेयर करते तो मेरे ख्याल से वो ज्यादा बेटर आंसर होता। पर चलिए हम इसी के साथ जा रहे हैं तो हम ऐसा करें उपाय नहीं है। फिर आगे यहाँ पर आगे आपको एक और अलग रेट दे दिया 31 अगस्त 2014 का, कि अगर ये रेट होगा तो क्या करना है। तो ठीक है स्पॉट तो है ही, एंड ये एक्सपेक्टेड स्पॉट होगा तो इससे हम निकाल लेंगे वैल्यू, एंड वही मैंने यहाँ पर किया। तो ये तो सिंपल सा बात है, उसी कहानी को रिपीट किया जा रहा है बार बार, एंड इसके हिसाब से भी आपका लॉस जो आ रहा है वो फॉरवर्ड कवर से ज्यादा यहाँ पर लॉस है, तो हम कहेंगे कि फॉरवर्ड कवर स्टिल जस्टिफाइड। तो ये तो आप खुद भी कर लोगे, इसलिए मैंने इस पर ज्यादा भी मैं स्ट्रेस नहीं दे रहा हूँ, इसका सोल्यूशन मैंने यहाँ पर छोड़ ही दिया है। एंड ये क्वेश्चन हम खत्म करते हैं, टाइम ज्यादा नहीं लगाते क्योंकि ऑलरेडी बहुत टाइम दे दिया हमने। तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number 7 में आते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 सिंपल सा क्वेश्चन है, कहा गया कि मैंने हांगकांग डॉलर 1 करोड़ बेचा है 5.7 में, तो अगर मैं 1 करोड़ हांगकांग डॉलर बेच दूंगा 5.7 में तो मुझे कितना मिलेगा, 5 करोड़ 70 लाख मिलेगा। 5.7 करके मैंने बेचा है तो मेरे पास रुपया आ गया बहुत सारा, 5 करोड़ 70 लाख, और 1 करोड़ हांगकांग डॉलर मैंने बेच दिया। अब मैं कवर करना चाहता हूँ, तो हांगकांग डॉलर अगर आप 1 लाख बेचोगे, सॉरी हांगकांग डॉलर अगर आप 1 करोड़ बेचोगे, उसे कवर करना है तो आपको फिर 1 करोड़ हांगकांग डॉलर खरीदना पड़ेगा।
और आपको ये समझना पड़ेगा, बोलोगे सर पहले बेच दिया बाद में खरीदेंगे, होता है ऐसा होता है। तो यहाँ पर आप समझिए कि डिलीवरी थोड़ा लेट से होगा, तो आपको ये समझना बेचा हुआ को कवर करना है तो आप क्या करोगे, बाई करोगे। तो हमारा बेचने का तो वैल्यू ये आ जाएगा 5 करोड़ 70 लाख, क्योंकि 1 करोड़ हांगकांग डॉलर बेचेंगे 5.7 में, 5 करोड़ 70 लाख हमारा आ जाएगा। अब हम क्या करें, अपने आप को कवर करें। कवर मतलब 1 करोड़ जो बेचा वो खरीदो, है ना। तो 1 करोड़ हांगकांग डॉलर खरीदना है, तो उसके लिए रेट देखिए दिया हुआ है, दोनों रेट जो कि रेट मैंने यहाँ पर प्रेजेंट कर दिया। हांगकांग डॉलर पर डॉलर का रेट दिया हुआ है एंड नीचे रुपी पर डॉलर का रेट दिया हुआ है। अब मुझे क्या करना है, मुझे खरीदना है क्या, हांगकांग डॉलर खरीदना है। तो ऑब्वियस सी बात है, मैं इंडियन हूँ, मेरे पॉकेट में क्या होगा, रुपया होगा। मुझे तो हांगकांग डॉलर खरीदना है और दो कंट्री के बीच का तो रिलेशन है हांगकांग और मेरा, है ना। तो मेरे पास क्या होगा, रुपी देखी तो मैं हांगकांग खरीदूंगा, तो मतलब मैं रुपी सेल करूंगा। तो आप देखिए रुपी से सीधा मैं हांगकांग डॉलर नहीं खरीद सकता, क्योंकि रुपी पर डॉलर का रेट है, फिर हांगकांग डॉलर पर डॉलर का रेट है, यानी दो एक्सचेंज के थ्रू मुझे जाना पड़ेगा। तो पहले रुपी से डॉलर खरीद लूंगा, फिर डॉलर से हांगकांग डॉलर खरीद लूंगा। तो बताइए रुपी से डॉलर खरीदना, डॉलर खरीदना है, कोट भी डॉलर का दिया हुआ, यानी महंगा, ये वाला हो गया, परफेक्ट। तो खरीद लिया। अब डॉलर हमारे पास है, डॉलर खरीद लिया ना रुपया, सब डॉलर हमारे पास है। अब डॉलर बेच के हांगकांग डॉलर खरीदना है, तो डॉलर का कोट दिया हुआ है, डॉलर तो बेचना है, जिसका कोट दिया हुआ वो तो बेचना है हमें, तभी तो हम हांगकांग डॉलर खरीद पाएंगे। यानी डॉलर बेचना है तो कौन सा होगा, सस्ता वाला होगा। तो इस तरीके से हमने दोनों का टिकिंग का काम कर लिया। अब हम क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे। कितना, हम ये देखेंगे कि 1 करोड़ को अगर रुपी में कन्वर्ट करें ये सारे रेट पे, क्योंकि इसी रेट पे तुम बाई कर रहे हैं, ये बाई का टिकिंग रेट है, ये जो टिक किया ना मतलब इसका कोई काम नहीं है। बाई करने के लिए ये दो रेट है, तो बाई का हमने काम कर लिया। अब हम कहेंगे कि बाई का तो रेट हमें पता चल गया, अब हमें कन्वर्ट करके जानना है कि ये जो बाई हम करेंगे उसमें हमारा रुपया का कितना आउटफ्लो होगा। तो यहाँ पर हमें बाई कितना करना, हमारे पास बेस क्या है, हमारे पास बेस है 1 करोड़, क्योंकि 1 करोड़ ही तो हमें बाई करना है, तो 1 करोड़ कन्वर्ट करना मतलब 1 करोड़ हमें कन्वर्ट करना। अब कन्वर्सन करते समय बाई सेल के बारे में मत सोचना, वो बिडास के समय हमने सोच लिया, हमने टिक भी कर लिया, ये ध्यान में रखना है तो गलती हो जाएगा। हमने टिक ऑलरेडी कर लिया, बाई सेल का हमने काम कर लिया। अभी हम कन्वर्सन के समय सिर्फ मल्टीप्लाई और डिवाइड सोचेंगे। तो यहाँ पर अब देखिए कन्वर्सन मुझे करना है 1 करोड़ हांगकांग डॉलर। अब मैं देखूंगा हांगकांग डॉलर कहाँ है, पहले वाले में कि दूसरे वाले में। पहले वाले में हांगकांग डॉलर है, हांगकांग डॉलर कन्वर्ट करना है पर कोड दिया हुआ है डॉलर का, यानी हांगकांग डॉलर का कोट नहीं है, डॉलर का कोट है, यानी 7.5880 डिवाइड होगा आपका। फिर ये डिवाइड करते ये बन जाएगा क्या, डिवाइड करते ही ये जो है हांगकांग डॉलर बन जाएगा डॉलर। हालांकि हांगकांग डॉलर खरीदना पर बेस तो हांगकांग डॉलर ही था, तो हांगकांग डॉलर को जैसे मैंने डिवाइड किया 7.5880 से, तो ये बन गया डॉलर। अब मुझे डॉलर को कन्वर्ट करना है इंटू रुपी, तो डॉलर नीचे, डॉलर को कन्वर्ट करना, कोड भी डॉलर का दिया हुआ है, तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो मैंने मल्टीप्लाई किया तो मुझे पता चलेगा कि अच्छा 56470743 रुपया मेरा आउटफ्लो होगा to buy 1 crore Hong Kong dollar. यहाँ पर पहले खरीदने बेचने का काम करोगे, फिर कन्वर्सन का काम करोगे। जब खरीदने बेचने का काम करोगे मल्टीप्लाई डिवाइड मत सोचना, जब कन्वर्सन का काम करोगे तो बाई सेल मत सोचना। ये दोनों अलग अलग रखोगे तो जिंदगी आपका सही चलेगा। एंड यहाँ पर इस तरीके से हमने निकाला कि अच्छा हमें पैसा इतना मिल रहा है 1 करोड़ डॉलर 1 करोड़ हांगकांग डॉलर बेचने का और खरीदने का हमारा इतना लग रहा है, तो अल्टीमेटली हमारा गेन आ जाएगा। ये बस हमने गेन निकाल लिया यहाँ पर। चलिए तो हमने ये क्वेश्चन भी कंप्लीट कर लिया फटाफट से। फिर क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 8 भी सिंपल है। यहाँ पर क्या हुआ, आपने दानिश क्रोनर जो है ना 10 लाख दानिश क्रोनर आपने बेचे है 6.5150 में, और अब अपने आप को कवर करना चाहते हो, तो अब आप क्या करोगे, दानिश क्रोनर खरीदोगे, बेचा हुआ को कवर करना है तो खरीदना पड़ेगा, तो खरीदेंगे हम यहाँ पर। तो यहाँ पर हम कैसे खरीदेंगे, देखिए ऑब्वियसली बात है, हम मानेंगे हम इंडियन, हमारे पास रुपये है, तो रुपये से हम क्या सीधा दानिश क्रोनर खरीद सकते हैं, पर कोड दिया हुआ नहीं है। यहाँ पर आपका दो मार्केट दिया हुआ, एक मुंबई लंदन, फिर लंदन से आप दानिश क्रोनर पे जा सकते हो, कोपेनहागन यानी दानिश क्रोनर ही हुआ। तो पहले मुंबई से लंदन, मुंबई लंदन यानी मुंबई रुपी लंदन पाउंड, फिर Mumbai New York, Mumbai rupee New York dollar, फिर डॉलर पर डीके पर डॉलर हो जाएगा, यानी New York dollar Copenhagen DKK। तो यहाँ पर आपका जो रेट दिया हुआ है रुपी इतना बता रहा है, मतलब रुपी पर पाउंड होगा। यहाँ पर भी रुपी बता रहा है, मतलब रुपी पर डॉलर है, यानी आपको $1 का वैल्यू बता रहा है ना वो। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर देखिए कोड भी लिख दिया है ना, और आपने ऑलरेडी पहले पढ़ा हुआ है थोड़ा सा, तो आपको तो आइडिया है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम बेसिकली क्या करेंगे, दो मार्केट, एक London market, New York market. तो पहले हम लंदन मार्केट में देखेंगे कि दानिश क्रोनर हमें 10 लाख खरीदने पर कितना लगेगा, हम देख लेंगे हमारा क्या आउटफ्लो होगा। फिर हम चेक करेंगे कि न्यूयॉर्क मार्केट में हमारा कितना लगेगा। अब दोनों में से जहां कम आउटफ्लो लगेगा वहीं तो हम चूज करेंगे। तो हम देखेंगे जहां पर कम लगा, तो मुझे पता चला, मैं फिर से बिडास बिडास आपके साथ रिपीट नहीं करूंगा, इतना सारा कर दिया हमने, है ना। तो अब आप बिडास तो संभाल ही लोगे, ऑब्वियस सी बात है। रुपये से आपको पहले पाउंड खरीदना है, पाउंड से डीके के खरीदना है, पाउंड खरीदना है, कोड दिया हुआ है पाउंड का महंगा वाला, फिर पाउंड से डीके के खरीदना है, तो पाउंड बेचना है, कोड दिया हुआ है पाउंड का यानी सस्ता वाला। तो यहाँ पर इस तरीके से आप टिकिंग का काम कर लोगे। मैंने ऑलरेडी टिकिंग का काम यहाँ पर कर दिया। एंड टिकिंग का काम करने के बाद आप कन्वर्सन करोगे, तो कन्वर्सन करते समय आपको क्या करना है, आपका दानिश क्रोनर 10 लाख की बेस है, तो दानिश क्रोनर को आप कन्वर्ट करोगे, तो दानिश क्रोनर को पहले कन्वर्ट करोगे पाउंड में, फिर रुपी में कन्वर्ट करोगे, और एक बार दानिश क्रोनर को कन्वर्ट करोगे डॉलर में, फिर रुपी में कन्वर्ट करोगे। तो ये सारा चीज मैं फटाफट से आपको गो थ्रू करा रहा हूँ रिविजनरी वीडियो में, आप ये तो संभाल लोगे। बिडास कब आप संभालोगे, इतना बार बता दिया, कन्वर्सन संभालोगे तो पता चला लंदन मार्केट में इतना आउटफ्लो होगा एंड न्यूयॉर्क मार्केट में इतना आउटफ्लो होगा, तो ये वाला ज्यादा सुटेबल है, इसमें कम आउटफ्लो हो रहा है, तो हमारा आउटफ्लो ये वाला होगा एंड इनफ्लो तो हमारा ऑलरेडी हो चुका है। जब हमने 10 लाख दानिश क्रोनर बेचा था तो अल्टीमेटली हमारा जो इनफ्लो है इससे हमारा गेन आ चुका है 7120 का हमारा गेन है, तो ये हमारा आंसर है। एंड आईसीआई का भी आंसर 7119 है, जो कि परफेक्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर। तो हमने गेन निकाल लिया ये वाला, है ना। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन सिंपल है, आप आराम से संभाल लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 9 पे। तो क्वेश्चन नंबर 9 पे भी यही काम करना है। यहाँ पर मैं बिडास वगैरह की बात अभी नहीं करूंगा, इतनी बार बता दिया आपको मैंने। तो यहाँ पर आपको क्या हुआ है, 25 लाख आपने एक्सचेंज वाले को आपने रिक्वेस्ट किया कि आपको 25 लाख सिंगापुर डॉलर खरीदना है, क्योंकि आप इंपोर्टर हो इसलिए आपको 25 लाख सिंगापुर डॉलर खरीदना है। आपने एक्सचेंज वालों को कहा कब, 28 को आपने कहा, पर सिंगापुर वाले ने आपको 4 फरवरी को ही वो दे पाए, तो आपको तो गुस्सा आएगा, आपने तो 28 को मांगा था, आपने कहा था 28 जनवरी को हमें दीजिए, पर वो 4 दिन के बाद आपको दे रहे हैं और 4 दिन में तो रेट बदल जाता है। तो हमने पता किया कि अगर 28 जनवरी को हम 25 लाख सिंगापुर डॉलर खरीदते ना तो हमारा कितना लगता। तो हमने पता किया अगर 28 जनवरी को हम सिंगापुर डॉलर खरीदते तो हमारा 64951634 लगता।
वही हमने फरवरी 4 को उन्होंने हमें दिया, एग्जीक्यूट किया ट्रांजेक्शन को, तो हमारा इतना पैसा लग गया। तो लगता इतना पर लगा इतना, तो इससे हमारा नुकसान कितना हुआ, हमारा नुकसान हो गया इतने का। तो ये हमारा लॉस डिले होने की वजह से इतने का लॉस हुआ। और ध्यान रहे इसमें लास्ट में आप क्या करोगे, मार्जिन मनी को ऐड करना मत भूलना, जो आपका अल्टीमेट आउटफ्लो आएगा है ना कन्वर्ट करने पर। यहाँ पर जबकि मार्जिन दिया हुआ है 0.125% और आउटफ्लो में हमेशा मार्जिन ऐड होता है, इनफ्लो में लेस होता है। तो यहाँ पर तो दोनों आउटफ्लो की बात कर रहे थे कि कहाँ पर आपका दोनों में तो आउटफ्लो है आपका, हाँ ये आपका रियल नहीं है, ये आपका रियल है, ये वाला आपका रियल है, क्योंकि ये होना था पर ये हुआ नहीं, हुआ आपका 4 फरवरी को, है ना। तो इस डेट के हिसाब से हमें पता चला कि यहाँ पर हमारा इतना लग गया, तो हमारा एक्स्ट्रा कितना लग गया। लगना तो ये था 28 को हमने कहा था, पर उन्होंने 4 को दिया तो ज़्यादा लगा, तो नुकसान हमारा इतने का हो गया, हमने निकाल लिया। ध्यान रहे मार्जिन को भी कंसिडर जरूर से कर लीजिएगा, मार्जिन प्लस कर लोगे हम यहाँ पर। चलिए, तो उम्मीद है आप संभाल लोगे आराम से। एंड क्वेश्चन नंबर 10 में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही कराऊंगा, तो कुछ कुछ क्वेश्चन मुझे लगेगा छोड़ देना चाहिए, मैं छोड़ दूंगा, है ना। क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन में 11 पे आप देखिए यहाँ पर रुपी पर डॉलर दिया हुआ है 46/46.25, 47/47.5 दिया हुआ है। पहले वाले में पूछा how many US dollar should a firm sell, यानी डॉलर सेल की बात कर रहा है, कह रहा है कि डॉलर कितना सेल करे टू गेट रुपीज 25 लाख। तो गेट का मतलब बाई होता है, हम कपड़े गेट लेके आते तो वो बाई करते ना, तो इसलिए गेट का मतलब बाई होता है। तो मतलब यहाँ पर पता चला डॉलर बेचना है रुपया खरीदना है, तो डॉलर बेचना है रुपया खरीदना है, आप आराम से स्पॉट रेट लगा के आप आराम से कर लोगे, है ना, कोई टेंशन वाली बात नहीं। स्पॉट का जो रेट है, ये स्पॉट का नहीं 2 मंथ्स का बात कर रहा है, पहले वाले पॉइंट में 2 मंथ्स का बात कर रहा है, तो 2 मंथ्स का आपका एक्सचेंज रेट ही आपका, यहाँ पर आपको डॉलर बेचना है तो ऑब्वियस सी बात है 47 होगा, रुपये पर डॉलर का कोड दिया हुआ, डॉलर बेचना है तो 47 हो जाएगा आपका। चलिए पॉइंट नंबर 2 में अगर हम बात करें तो यहाँ पर पूछा कि टू ऑब्टेन यूएस डॉलर, रुपी कितना पे करना पड़ेगा। रुपी पे करना मतलब रुपी बेचना, जो मैं दे रहा हूँ वो बेचता हूँ, एंड ऑब्टेन का मतलब खरीदता हूँ। तो यहाँ पर डॉलर खरीदने का बात कर रहा है स्पॉट मार्केट में, डॉलर में स्पॉट मार्केट में खरीदना मतलब स्पॉट मार्केट का 46.25 होगा, इसके हिसाब से हम कर लेंगे। फिर पॉइंट नंबर 3 में यहाँ पर पूछा कि $69,000 आपके पास पड़ा हुआ है अभी, कोई इंटरेस्ट आपको नहीं मिला, डॉलर में पड़ा हुआ है, तो आपको क्या आज ही डॉलर को एनकेस करा लेना चाहिए, पूछ रहे हैं कि 2 मंथ्स के बाद करा लेना चाहिए। तो हम दोनों केस में देखेंगे, हम देखेंगे कि अगर हम आज ही डॉलर को कन्वर्ट करा लें इंटू रुपी, तो ऐसा सिचुएशन में रुपी में आपका इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है, तो आपको 10% इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी आपका 2 मंथ्स का 10% का आपका इंटरेस्ट भी मिल जाएगा। पर अगर आप एनकेस नहीं कराओगे तो 69,000 का $69,000 ही रहेगा। हाँ, अगर फ्यूचर में 2 मंथ्स के बाद अगर आपको फॉरवर्ड रेट अच्छा मिल रहा है तो ऐसा सिचुएशन में आपका फायदा हो रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए, अगर मैं एनकेसमेंट नहीं कराता हूँ, अगर मैं एनकेसमेंट नहीं कराता हूँ तो मेरा $69,000 69,000 ही रहेगा। मैं 2 मंथ्स के बाद सीधा उसे कन्वर्ट करूंगा टू रुपी। तो 2 मंथ्स के बाद अगर मैं $69,000 को बेचूंगा तो 47 में बेचूंगा, तो अल्टीमेटली मेरा आएगा कितना, मेरा इतना रुपया आएगा। और अगर वही मैं एनकेस करा लूँ, अगर मैं एनकेस करा लूँ तो एनकेस कराने पर क्या होगा मेरा, ऐसा सिचुएशन में मुझे अगर एनकेस कराना है तो ऐसा सिचुएशन में मैं पहले एनकेस कराऊंगा स्पॉट मार्केट में, तो स्पॉट मार्केट में मैं डॉलर को बेचूंगा, 46 में मैंने बेच दिया, फिर मेरे पास रुपया आ गया, उस रुपये को मैं 2 मंथ्स के लिए इन्वेस्टमेंट कर दूंगा। तो अब देखिए 2 मंथ्स के लिए अगर हम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमारा इतना पैसा आएगा।
तो अल्टीमेटली इससे हमें पता चलेगा कि ज़्यादा हमारा कहाँ पैसा आ रहा है, ज़्यादा हमारा नो एनकेसमेंट में आ रहा है। यानी आज एनकेस करा कि आज इन्वेस्टमेंट करोगे उतना पैसा नहीं आएगा जितना बाद में आ जाएगा। इसका कारण एक ही है कि आपका फॉरवर्ड प्रीमियम ज़्यादा मिल रहा होगा, रुपी पर डॉलर ज़्यादा बढ़ रहा है, जितना इंटरेस्ट से नहीं कमा रहे उतना रुपी पर डॉलर बढ़ने से कमा लोगे आप, तो ये आपको फायदा मिल रहा है ना, रुपी पर डॉलर आपका बढ़ने से आपको ज़्यादा फायदा मिल रहा है। तो यहाँ पर हमने पता किया कि फर्म को एनकेस नहीं कराना चाहिए, उसे वैसा का वैसा पड़ा रहने देना चाहिए $69,000 एंड बाद में सीधा बेच दो आप। चलिए, तो ये क्वेश्चन भी हमने कंप्लीट कर लिया। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 12 सिंपल सा क्वेश्चन है, मैंने रेगुलर वाले में भी डिस्कस किया, मुझे उम्मीद है आप आराम से संभाल लोगे, तो मुझे डिस्कस नहीं करने से चलेगा। क्वेश्चन नंबर 13 भी सिंपल सा क्वेश्चन है, फटाफट बता देता हूँ। $1 करोड़ है, कस्टमर आर्बिट्रेजर है, उसके पास $1 करोड़ पड़ा हुआ है। अब वो फायदा उठाना चाहता है मौके का, तो यहाँ पर मौके का फायदा वो उठाना चाहता है, यानी वो देखना चाहता है कि क्या यहाँ पर कोई आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी है। तो हम क्या कर सकते हैं, देखिए हमारे पास डॉलर है, तो डॉलर से हम अगर पहला पॉइंट की बात करें तो डॉलर से हम रुपया में कन्वर्ट कर सकते हैं, फिर हम रुपया से पाउंड में कन्वर्ट कर सकते हैं, फिर हम पाउंड से डॉलर में फिर से कन्वर्ट करते हुए आ जाएंगे। तो हमने क्या किया, पहले डॉलर से रुपया में कन्वर्ट किया, रुपया से पाउंड में कन्वर्ट किया, फिर पाउंड से फिर से डॉलर में आ गए। तो एक चक्कर लगा के आगे नहीं हम लोग, और अल्टीमेटली हम डॉलर पे पहुंच जाएंगे। तो हम देखेंगे कि वो चक्कर लगाने पर क्या डॉलर हमारा 1 करोड़ से ज्यादा हुआ है कि कम हुआ है, ये हमें देखना है। दूसरा उपाय एक और है, आप डॉलर से थर्ड स्टेप में आप पहले चला जाइए, आप डॉलर से पाउंड में कन्वर्ट कर लीजिए, फिर पाउंड से रुपी में, फिर रुपी से डॉलर में कर सकते हो। मतलब आपके पास दो पाथ है यहाँ पर, पाथ 1 और पाथ 2 है आपका यहाँ पर, है ना। पाथ 1 में आप क्या कर सकते हो, डॉलर से रुपी में जाएंगे, रुपी से पाउंड में गए एंड पाउंड से फिर डॉलर में आ गए। पाथ 2 में आप डॉलर से पाउंड में जाओगे, पाउंड से रुपया आप ले लिया एंड रुपया से फिर डॉलर पे आ गए, है ना। तो ये दोनों चीज़ आप कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको देखना है कि ज़्यादा फायदा आपका कहाँ पर हो रहा है, जिस पाथ में आपका ज़्यादा फायदा हो रहा है वो फायदा आपको आप अपना लोगे और अकॉर्डिंगली आपका आर्बिट्राज गेन आ जाएगा यहाँ पर आपका, सिंपल सी बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं, question number 14, interest rate parity. Already interest rate parity का मैंने कंसेप्ट आपको 1 आवर के वीडियो में आपको समझाया था। एंड यहाँ पर इंटरेस्ट रेट पैरिटी में आप देखिए डॉलर का स्पॉट रेट दिया हुआ है हमें, एंड साथ ही साथ हमें इंटरेस्ट रेट 6 महीने का बता दिया, इंडिया का 10% है, यूएसए का 4% है। तो सीधा 10% को 5% कर दो, 6 महीने का 5% हुआ और 5% यानी कितना हो गया, 105 हो गया। 4% को 2% कर दो 6 महीने का, और ये कितना हो गया, 102 हो गया। तो पता चला डॉलर 102 हो रहा है, रुपया 105 हो रहा है, तो डॉलर क्या होगा, प्रीमियम में होगा। तो डॉलर को कितना बढ़ा है, 102 से 105 में जाने के लिए 3 बढ़ा है, कहां से बढ़ा है, 102 से बढ़ा है, इंटू 100 करेंगे तो आपका प्रीमियम का रेट आ जाएगा। तो मैं पूछा कि क्या डॉलर प्रीमियम में रहेगा कि डिस्काउंट में रहेगा, हम कहेंगे डॉलर का इंटरेस्ट रेट कम इसलिए डॉलर प्रीमियम में रहता है, जिसका इंटरेस्ट रेट कम होता है वो प्रीमियम में रहता है, डॉलर प्रीमियम में रहेगा। फिर हमें नीचे पूछा गया what will be the rate of forward premium और डिस्काउंट, हम कहेंगे आपका यहाँ पर प्रीमियम है, तो प्रीमियम हमारा निकल के आ जाएगा 300/102। क्या हो गया, ठीक है चलो यहाँ पर कैलकुलेटर नहीं आ रहा है, एक बार रुक जाइए।
कितना आ रहा है, 300 बाई 102, 2.9411, ये आ गया 2.9411 परसेंटेज। ये ध्यान रहे 6 महीने का हमने निकाला, क्योंकि 6 महीने का तो रेट ले रहे, पर हम हमेशा एग्जाम में पर एनम बताते हैं। तो हम क्या करेंगे, 2.9411 आएगा ना, इंटू 12/6 कर देंगे, पर एनम में डिस्प्ले करके हम बताएंगे। हालांकि यूज करने के लिए रेट हमेशा ये होगा, पर डिस्प्ले करने के लिए आप सोल्यूशन में हमेशा पर एनम बताना, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए तो आप संभाल लोगे। एंड आपका जो प्रीमियम आ गया, अब देखिए 6 मंथ फॉरवर्ड रेट पूछा, तो स्पॉट रेट हमारा ही 55.5, तो 55.5 पे आपको क्या करना है, प्रीमियम में डिस्काउंट लगाना है। तो क्या 6 महीने वाला लगाओगे कि यहाँ पर पर एनम वाला लगाओगे? कभी भी पर एनम वाला मत लगाना, वो तो बस डिस्प्ले करने के लिए आप 6 महीने वाला लगाओगे, यानी 2.9411% लगाओगे। चलिए ये वाला निकाल के देख लेते हैं, 55.5 प्लस 2.9411% इक्वल 57.13 आ रहा है। क्या यही हम देख लेते हैं आंसर? हाँ परफेक्ट है। तो हमने सारा निकाल लिया आराम से, एंड इसका भी आप डबल करोगे तो 5.87 ही आएगा आपका आंसर, सारा परफेक्ट आ जाएगा। इतने अच्छे से इंटरेस्ट रेट पैरिटी का कंसेप्ट हमने सीखा हुआ है, एंड मैंने 4 आवर्स के रिवीजन में भी समझाया, अभी कंसेप्ट वाले 1 आवर के वीडियो में मैंने आपको समझाया, तो उम्मीद है आप आराम से संभाल लोगे। ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है तो मैं डिस्कस नहीं करूंगा। यहाँ पर एक एक्सचेंज मार्जिन ऑफ पैसा, इसे 0.10 कंसिडर कर लेना, 0.10% कंसिडर कर लेना आप इसे, एंड अकॉर्डिंगली देख लेना। मुझे थोड़ा क्वेश्चन घटिया लगा एंड मुझे डिस्कस करने का बिल्कुल इच्छा नहीं इसलिए। फिर यहाँ पर ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है, क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 में क्या हो रहा है, कंपनी एक ऑपरेट कर रहा है जापान में, उसने एक इंडियन कंपनी को सेल किया, इंडियन कंपनी को सेल किया। The payment being due 3 months from the date of invoice. Payment आपका कब ड्यू है, 3 मंथ्स के बाद है। The invoice amount is 108 lakh yen. At today's spot rate it is equivalent to rupees 30 lakh. It is anticipated, यहां से लाइन का इंपॉर्टेंस है, it is anticipated that the exchange rate will decline by 10% over the 3 months period. कह रहा है कि एक्सचेंज रेट डिक्लाइन होगा 10% से, पर ये नहीं बताया कि रुपी डिक्लाइन होगा कि येन डिक्लाइन होगा, क्योंकि रुपी डिक्लाइन होगा मतलब येन इंक्रीज होगा, येन डिक्लाइन होगा मतलब रुपी इंक्रीज होगा। तो हमें ये नहीं पता कि कौन से एक्सचेंज रेट बताया डिक्लाइन होगा, ये नहीं पता रुपी की येन। आगे देखते हैं। And in order to protect the yen payments the importer proposes to take appropriate action. तो इंपोर्टर एक्शन ले रहा है यहाँ पर, तो इंपोर्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बताना है यहाँ पर, है ना, इंपोर्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से बताना, यानी कंपनी ऑपरेटिंग इन जापान के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बताना है, इंडियन कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से बताना है जिसने परचेज किया है। तो यहाँ पर इंडियन कंपनी जिसने परचेज किया उसके पॉइंट ऑफ व्यू से हमें बताना है। एंड ऑब्वियसली बात है 108 लाख येन का पेमेंट है। अब चाइना के पॉइंट ऑफ व्यू से तो उसका तो कोई एक्सपोजर ही नहीं, उससे तो येन में पैसा मिलेगा। एक्सपोजर किसका, इंडियन कंपनी का है, क्योंकि उसे 108 लाख येन देना पड़ेगा, फॉरेन करेंसी देना पड़ेगा, तो उसका फॉरेन करेंसी एक्सपोजर है। तो यहाँ पर इंडियन कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें आंसर बताना है। तो यहाँ पर अब देखिए इंडियन कंपनी का पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखें तो इंडियन कंपनी एक्शन ले रहा है, तो इंडियन कंपनी एक्शन कब लेगा, जब उसका डर होगा।
अगर उसका डर नहीं, उसको फायदा है, तब वो एक्शन कोई लेगा नहीं। तो इंडियन कंपनी यहाँ पर एक्शन ले रहा है तो इंडियन कंपनी डर है। अब बताइए इंडियन कंपनी क्या चीज से डरेगा? इंडियन कंपनी डरेगा कि कहीं येन बढ़ ना जाए, क्योंकि उसे येन चुकाना है तो येन खरीदना पड़ेगा। वो डरेगा कि कहीं येन बढ़ ना जाए, वो येन का गिरने का कभी शोक नहीं मनाएगा, वो हमेशा येन का बढ़ने का शोक मनाएगा और साथ ही साथ वो रुपया का गिरने का शोक मनाएगा, क्योंकि रुपया जितना गिरेगा उतना ज्यादा उसे रुपया देना पड़ेगा येन खरीदने के लिए। तो that means अगर मैं इंडियन कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो उसे डर किस चीज का है? उसे डर है येन बढ़ने का, रुपया गिरने का। और यहां पर क्या बोला, 10% डिक्लाइन बोला है, 10% डिक्लाइन, 10% गिरना बोला है। तो आप बताइए इंडियन कंपनी अब एक्शन ले रहा है तो इसे तो दो चीज का डर है, तो यहाँ पर डिक्लाइन की बात करें तो ये रुपी की बात करें, तो इसे हम आइडेंटिफाई करेंगे, अच्छा ये रुपी डिक्लाइन की बात कर रहे हैं, क्योंकि इसको तो दो चीज से डर है तभी तो एक्शन लेगा, या तो येन बढ़े या फिर रुपया गिरे। येन बढ़ेगा तो ये एक्शन लेगा एंड रुपया गिरने का डर होगा तो एक्शन लेगा, पर जबकि वर्ड तो डिक्लाइन यूज किया गया। हाँ, अगर अप्रिशिएट वर्ड यूज किया हुआ रहता तो हम कहते हैं येन के बारे में बात कर रहे हैं, तो मतलब ये रुपी डिक्लाइन बात कर रहा है, 10% से रुपी डिक्लाइन हो सकता है आपका। फिर आगे the 3 months forward rate आपको दिया हुआ है 3.3 येन पर रुपी आपको दिया हुआ है। You are required to calculate the expected loss and to show how it can be hedged by a forward contract. तो कुछ नहीं करना आपको, यहाँ पर जो स्पॉट रेट दिया हुआ है एंड आपका एक्सपेक्टेड रेट दिया हुआ है उससे आपको बस कंपेयर करना और कंपेयर करके आपको अकॉर्डिंगली आंसर आपको बता देना है। मैंने ये क्वेश्चन आपको रेगुलर वाले में डिस्कस किया था, अभी बस मुझे ये लाइन आपके साथ डिस्कस करना था क्योंकि ये लाइन आपको समझ जाना चाहिए। मैं उतना ही डिस्कस कर रहा हूँ, मैं आगे और इस पर प्रोसीड नहीं करना चाहता हूँ। फिर भी अगर आप बोलोगे ठीक है छोड़ देते हैं ना, कर लोगे आप आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपका स्पॉट की अगर हम बात करें, इनवॉइस अमाउंट आपका है, और स्पॉट रेट की अगर हम बात करें तो स्पॉट येन बाई रुपी आपका आएगा 108/30, यानी ये आएगा 3.6 आएगा शायद, हाँ 3.6 आ गया आपका स्पॉट येन पर रुपी आ गया हमारा, है ना। और अगर हम बात करें यहाँ पर एक्सचेंज रेट अगर डिक्लाइन करेगा 10% से तो रुपी डिक्लाइन करेगा 10% से। और यहाँ पर हमने ये कैसे निकाला, देखिए रुपी 30 लाख इक्वल 108 लाख येन हो रहा है, तो रुपी 1 इक्वल क्या होगा 108/30। तो मैंने वही किया, रुपी 1 इक्वल 3.6 येन होगा, यानी येन पर रुपी 3.6 होगा, ये हमने ऐसे निकाला। और बाद में क्या हो रहा है, रुपी कह रहा है कि 3 मंथ्स में एक्सपेक्टेड है कि 10% से डिक्लाइन करेगा, कोड तो रुपी का दिया हुआ है, और ये अगर 10% से डिक्लाइन करेगा तो मतलब 0.36 डिक्लाइन करेगा, 0.36 डिक्लाइन करेगा मतलब आपका एक्सपेक्टेड आएगा येन पर रुपी 3.24 आएगा आपका एक्सपेक्टेड। और हमें फॉरवर्ड रेट भी दिया हुआ है 3.3। तो अब आप कंपेयर कर लोगे आराम से, मुझे यकीन है आप संभाल लोगे, मैं अब इसमें और फर्दर डिस्कशन नहीं करता हूँ, है ना। ये क्वेश्चन सिंपल है, आप आराम से कर लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपका। ये इंटरेस्ट रेट पैरिटी से रिलेटेड ही क्वेश्चन है I think, हाँ आप आराम से कर लोगे, मतलब नहीं देखने से भी चलता, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए हम ये क्वेश्चन को फटाफट से मैं एक आध क्वेश्चन मुझे जो लग रहा है, मैं कहीं कहीं मुझे लगेगा मैं उड़ाऊंगा, क्योंकि मुझे फटाफट से एक घंटे में जितना बेस्ट पॉसिबल है मैं क्वेश्चन अभी आपको कवर कराने की कोशिश कर रहा हूँ।
यहाँ पर देखिए एक्सेल एक्सपोर्टर्स, ये क्वेश्चन भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। एक्सेल एक्सपोर्टर्स होल्ड करता है export bill United States dollar में 1 लाख का, ड्यू 60 डेज हेंस, यानी एक्सपोर्ट बिल है उसका, उसे 1 लाख डॉलर मिलना है, एक्सेल एक्सपोर्टर्स को 1 लाख डॉलर मिलना है। They are worried about the following US dollar. Obviously बात है, अगर मिलना होगा तो मुझे डॉलर गिरने का तो डर होगा, जो करंटली आपका 45.6 चल रहा है, यानी करंटली स्पॉट रुपी पर डॉलर चल रहा है 45.6। Concern export consignment has been priced at rupees 45.50 per dollar. तो आपने जब बिलिंग किया था ना डॉलर, तो आपने 45.50 रेट को दिमाग में रखते हुए आपने डॉलर में बिलिंग किया था, क्योंकि मुझे तो रुपया से मतलब, मैं इंडियन हूँ, तो मैं जब अगर मैं डॉलर में बिलिंग करूंगा तो रुपया को तो ध्यान में रखते हुए बिलिंग करूंगा। तो कहा कि 45.50 को ध्यान में रखते हुए आपने बिलिंग किया था, यानी आपका इंटेंशन क्या था पता, 1 लाख डॉलर आपने 45.50 की बेस में बिलिंग किया, मतलब 45,50,000 आपको चाहिए था। एंड इसी के अकॉर्डिंगली आपने देखा कि 45,50,000 आपको चाहिए और 45.5 रेट को आपने कंसिडर करते हुए आपने डॉलर का बिलिंग किया, तो आप डिवाइड उससे करा तो आपने कहा कि 1 लाख डॉलर आपको चाहिए। तो यानी इसी को बेस में रखते हुए, यानी एक्सपोर्ट कंसाइनमेंट जो कि प्राइसिंग हुआ है वो इस रेट के बेसिस में आपका प्राइसिंग हुआ, मतलब आपको इतना पैसा चाहिए, 45,50,000 आपको चाहिए। अब हमें क्या पूछा गया, rate of discount quoted by the bank. तो यहाँ पर पूछा गया, नीचे आप देखिए फॉरवर्ड रेट भी दिया हुआ है, तो फॉरवर्ड अगर 60 डेज फॉरवर्ड भी दिया हुआ है रुपी पर डॉलर 45.20, तो आप बताइए रुपी पर डॉलर स्पॉट दिया हुआ है, रुपी पर डॉलर फॉरवर्ड दिया हुआ है, तो इससे हमें क्या डॉलर का प्रीमियम में डिस्काउंट नहीं आ जाएगा? यस। तो डॉलर आप बताइए प्रीमियम के डिस्काउंट में डॉलर तो गिर रहा है, 45.6 से 45.2 हो गया, तो डॉलर डिस्काउंट में है हमारा कितना, 0.40 डिस्काउंट में, कहां से, स्पॉट से 45.60 से इंटू 100 करेंगे हमारा रेट आ जाएगा। और ये तो आपका 2 महीने का रेट है, 60 डेज का रेट है, हमें पर एनम में बताना है, तो ध्यान रखिए 60 डेज का रेट है, तो हम पर एनम में बताएंगे तो हम क्या करेंगे, डिवाइड बाय 60 करेंगे इंटू 365 करेंगे, पर एनम में हम ये रेट बता देंगे तो आपका डिस्काउंट रेट ये वाला आ जाएगा। फिर नीचे आपको क्या पूछा है, the probable loss of operating profit if the forward sale is agreed. अगर आप फॉरवर्ड सेल में एग्री करोगे तो आपका ऑपरेटिंग लॉस क्या है। देखिए हमने 45.50 को ध्यान में रखते हुए बिलिंग किया, पर फॉरवर्ड रेट में अगर हम एंटर करेंगे तो 45.2 ही मिलेगा, यानी हमारा नुकसान कितने का हो रहा है, 45.5 के बेस में बिलिंग किया पर 45.2 मिलेगा फॉरवर्ड रेट में, यानी 0.30 पर डॉलर का नुकसान है, 0.30 रुपी पर डॉलर का नुकसान है, और टोटल है 1 लाख डॉलर, तो 1 लाख डॉलर इंटू 0.30 यानी 30,000, यानी 30,000 का आपका ऑपरेटिंग लॉस है, क्योंकि आपने जिसके बेसिस में आपने बिलिंग किया उसके हिसाब से आपका 30,000 का नुकसान है।
नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 20 करेंगे क्वेश्चन बैंक से, स्टडी मटेरियल में क्वेश्चन नंबर 24 है। Following information relates to EKC Limited which manufacture some parts of an electronic device. और ये एक्सपोर्ट होता है यूएसए, जापान और यूरोप में, 90 डेज का क्रेडिट भी देते हैं। वेरिएबल कॉस्ट देखिए ना सारा रुपी में बताया, क्योंकि हम इंडिया में रहते हैं तो इंडिया में तो रुपी में हमारे वेरिएबल खर्चा होता है, और एक्सपोर्ट करने पर हमें इतना फॉरेन करेंसी मिलता है अलग अलग केसेस में।
अब देखिए 90 डेज का सेल का रिसिप्ट इतना है हमारा, ये टोटल रिसिप्ट हमारा। तो मेरी बात ध्यान से सुनिए, एक यूनिट का इतना प्राइस है और टोटल हमारा इतना रिसिप्ट होता है 90 डेज में। तो 90 डेज का नंबर ऑफ यूनिट हम निकाल सकते हैं 78 लाख येन डिवाइड बाय 650 येन, हमें नंबर ऑफ यूनिट्स पता चल जाएगा। और नंबर ऑफ यूनिट्स अगर पता चल जाएगा तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट पता चल जाएगा, क्योंकि पर यूनिट ये वेरिएबल कॉस्ट इतना है, तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट कितना उतना हमें पता चल जाएगा। तो देखिए हम 78 लाख डिवाइड बाय 650 करेंगे तो पता चला 12,000 यूनिट्स हमने सोल्ड किए और एक यूनिट का हमारा कॉस्ट है इतना रुपया, तो टोटल हमारा 27 लाख रुपीज वेरिएबल खर्चा लगता है। तो अब हमें क्या करना है, हमें ये पता चल गया यहाँ पर पहले केस में 27 लाख रुपीज हमारा वेरिएबल खर्चा लगता है। कैसे, इन दोनों को डिवाइड करके पता चला 12,000 यूनिट्स बेचते हैं, है ना, 12,000 यूनिट्स इंटू 225 इतना खर्चा हुआ हमारा, और रिसिप्ट इतना येन में हुआ है तो इसको रुपये में कन्वर्ट कर देते हैं। अब ये रिसिप्ट आज होगा कि 90 दिन के बाद होगा, 90 दिन के बाद होगा, यानी हम क्या करेंगे 3 मंथ्स फॉरवर्ड वाला ले लेंगे। और इन्होंने हमसे पूछा भी है कि हैज करे या ना करे, तो हम एक बार तो फॉरवर्ड रेट लेके भी देख लेंगे और एक बार विदाउट फॉरवर्ड लेके भी देख लेंगे, दोनों बता देंगे। तो यहाँ पर देखिए पहले हैज की बात कर रहा है, अगर मान लो हम हैज करेंगे तो फॉरवर्ड कवर करेंगे, है ना, 3 महीने के बाद का। तो 3 महीने के बाद हम 78 लाख येन को बेचेंगे क्योंकि इतना हमें रिसिप्ट होगा। तो येन बेचना यानी रुपी खरीदना है, येन बेचना है ना, रिसिप्ट है येन, तो रुपी खरीदना है, रुपी का कोड दिया हुआ रुपी खरीदना है, यानी ये वाला होगा, ये वाला होगा। और येन कन्वर्ट करना है, कोड दिया हुआ रुपी का, तो डिवाइड, तो 78 लाख डिवाइडेड 2.427, आप एक बार कर लीजिए कैलकुलेटर में, 427 अगर आप करोगे 3213844 आ रहा है, 3213844 आ रहा है हमारा। तो ये देखिए इतना हमारा रिसिप्ट इन रुपी टर्म्स और इतना हमारा वेरिएबल खर्चा है, तो कुल मिला के हमारा प्रॉफिट इतना होगा, कंट्रीब्यूशन, है ना, क्योंकि कंट्रीब्यूशन ओवरऑल प्रॉफिट हमारा इतना होगा। यहाँ पर सेम यही केस आप यहाँ पर भी अप्लाई करोगे, यहाँ पर एक्सपोर्ट यूनिट पर यूनिट बता दिया इतना हमें डॉलर मिलता है और टोटल रिसिप्ट हमारा है, तो इससे हम यूनिट्स का पता कर लेंगे। 10,000 यूनिट्स बेचते हैं, वेरिएबल कॉस्ट पता चल गया हमारा इतना खर्चा है। अब देखिए हमें इतना डॉलर मिलेगा तो इतना डॉलर बेचेंगे, तो 3 मंथ्स बाद डॉलर बेचेंगे नहीं रुपया खरीदेंगे, कोड दिया हुआ रुपया का तो ये वाला होगा, है ना। अब डॉलर को कन्वर्ट करना है, कोड दिया हुआ रुपया का तो डिवाइड, तो 102300 डिवाइडेड 0.0216, 102300 डिवाइडेड 0.0216, ये आ रहा 4736111, या 110 लिख सकते हैं, ये 111 ही लिखा हुआ है, है ना। और वेरिएबल कॉस्ट हमें पता चली गया ऑलरेडी, तो यहाँ पर इसका जो डिफरेंस है ये प्रॉफिट है। सेम यही चीज आपको यहाँ पर अप्लाई करना सेम तरीके से, तो आपको पता चल जाएगा कि कंट्रीब्यूशन हमारा कितना हो रहा है टोटल। तो हमारा टोटल कंट्रीब्यूशन कितना है तीनों केस में हमने यहाँ पर बता दिया।
अब हम क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, क्वेश्चन हमसे पूछ रहे हैं average contribution to sales ratio, average बताओ तीनों का मिला के। तो तीनों का मिला के हम कहेंगे प्रॉफिट हमारा इतना हुआ है, कंट्रीब्यूशन है ना, प्रॉफिट इतना हुआ हमारा, और खर्चा भी हो सकता है आगे जाके सेलिंग एक्सपेंस वगैरह, इसलिए हम कंट्रीब्यूशन का नाम दे रहे हैं यहाँ पर। तो कंट्रीब्यूशन हमारा तीनों मिला के इतना हो रहा है और एवरेज हमें बताना है, और तीनों मिला के सेल इतना है, तो यानी टोटल कंट्रीब्यूशन अगर हम बात करें 2608719 है। टोटल सेल अगर हम देखें 13338719 है, तो average contribution to sales ratio क्या होगा, 2608719 डिवाइडेड 13338719 इंटू 100 कर दीजिए, आपका परसेंटेज आ जाएगा। 2608719 डिवाइडेड 13338719 13338719 इंटू 100, 19.55% यानी 19.56% वही आ गया। तो ये हमारा आ गया यहाँ पर, सिंपल सी बात है। अब ये तो हैजिंग के केस में हमने बताया, अगर आप हैज नहीं करोगे तो बस बात इतनी है, आपने जो रेट्स लिया था ना इसकी जगह ये वाला लेना, क्योंकि बाकी कोटेशन वगैरह तो सेम ही है, बस 3 मंथ फॉरवर्ड की जगह 3 मंथ स्पॉट वाला लोगे, 2.459 वगैरह ये सब रेट लोगे और आपको पता चल जाएगा कि आपका रुपी वैल्यू ऑफ रिसिट कितना है। खर्चा तो देखिए वही होगा, वेरिएबल कॉस्ट तो यही होने वाला है, है ना, वेरिएबल कॉस्ट यही होने वाला है, क्योंकि फिर से निकाल के मेहनत क्यों करोगे आप, बस रुपी वैल्यू ऑफ रिसिट बदल जाएगा, क्योंकि आप फॉरवर्ड कवर नहीं करोगे तो आपका 3 मंथ स्पॉट वाला आपको मिलेगा, तो अल्टीमेटली आपका प्रॉफिट निकल के आ जाएगा, ये माइनस आपका जो खर्चा है वेरिएबल कॉस्ट का, तो आपका प्रॉफिट निकल के आ गया। प्रॉफिट बाय सेल्स, सेल्स तो हमारा जो ये वाला है ये, यानी 2545578132 ये वाला सेल्स हो गया ना टोटल रुपी वैल्यू में, 75578 इंटू 100। आप ये करिए, आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर हमने निकाला दोनों में, इसमें 19.17% है, तो देखिए ना रिस्क नहीं लेंगे, हेज नहीं करेंगे तो रेशियो खराब आएगा, कंट्रीब्यूशन। बेटर है कि हम हेजिंग कर लें यहाँ पर। तो मैंने फटाफट से आपको आईसीआई का सॉल्यूशन से फटाफट आपको मैंने ये क्वेश्चन रिवाइज करा दिया। नेक्स्ट हम मनी मार्केट कवर का क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर 18 और स्टडी मटेरियल में क्वेश्चन नंबर 29 है। मैं आपको मनी मार्केट कवर एक मिनट में फटाफट समझा देता हूँ कि करना क्या होता है। मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैंने 5 लाख रुपए का गुड्स एक्सपोर्ट किया है यूएसए में, मैं इंडिया में रहता हूँ, तो 5 लाख रुपए का मैंने जो गुड्स एक्सपोर्ट किया वो मुझे 3 महीने के बाद 5 लाख डॉलर मिलेंगे। तो जब मुझे 3 महीने के बाद 5 लाख डॉलर मिलेंगे तो तब तो रुपी पर डॉलर बदल जाएगा, तो मुझे डर लगेगा कहीं डॉलर का वैल्यू गिर ना जाए, तो मैं इसकी हेजिंग करना चाहता हूँ। तो मैंने क्या सोचा, मैं 5 लाख डॉलर क्यों ना आज ही मंगवा लूँ। तो मैं कैसे मंगवा सकता हूँ, मैं उसी के पास जिस सप्लायर को मैंने दिया है गुड्स, उसी के पास वाले बैंक को मैं कहूंगा कि आप मुझे 5 लाख डॉलर का प्रेजेंट वैल्यू लोन में दे दीजिए।
और इतना दे दीजिए लोन में कि बाद में 3 महीने के बाद वो 5 लाख डॉलर हो जाए, और वो 5 लाख डॉलर मुझे नहीं चुकाना, वो कस्टमर चुका देगा, क्योंकि कस्टमर से मुझे मिलना है, तो वो मैं बिल दिखा दूंगा उसे। तो पास वाला बैंक क्या करेगा, मुझे 5 लाख डॉलर का प्रेजेंट वैल्यू दे देगा, है ना। तो यानी 5 लाख डॉलर का प्रेजेंट वैल्यू मान लीजिए 4,80,000 डॉलर वो मुझे दे देगा। अब ये 4,80,000 डॉलर मैं क्या करूंगा, मैं इंडिया लेके आ जाऊंगा, रुपी में कन्वर्ट करा दूंगा, यानी जो डॉलर मिला उस डॉलर को मैं सेल कर दूंगा और रुपी में कन्वर्ट करा लूंगा, है ना। तो फॉरेन करेंसी में बोरो कर रहा हूँ रिसीवल में, और फिर फॉरेन करेंसी को सेल कर दे रहा हूँ, और फिर रुपी आ जाएगा मेरे हाथ में, और फिर इंडिया में इन्वेस्ट कर दूंगा 3 महीने के लिए, क्योंकि मेरे तो एक्सपोजर के लिए मैंने बोरो किया था ना, और मुझे कम मिला था, तो यहाँ वहां पर बोरो, इंडिया में इन्वेस्ट, तो वही चीज यहाँ पर होगा। देखिए एक यूके का निवासी है, यूके जहां पर पाउंड चल रहा है, यानी होम करेंसी पाउंड हो गया इसका। इसने 3,50,000 डॉलर का गुड्स बेचा है, एक्सपोर्टर ही है, 3 महीने का क्रेडिट पीरियड दिया, तो इसे जो डॉलर मिलेगा वो 3 महीने के बाद मिलेगा। क्या एक्सपोजर है? जी हाँ, क्योंकि डॉलर पर पाउंड में चेंज आ गया तो इसको कम भी मिल सकता है पाउंड में, है ना, तो इसका एक्सपोजर है। स्पॉट रेट, फॉरवर्ड रेट 3 महीने का दिया हुआ है, और डेपोजिट रेट यानी डेपोजिट यानी इन्वेस्टमेंट होता है, और लोन यानी बोरोइंग रेट होता है। बोरोइंग रेट दिया हुआ है, बोला कि मनी मार्केट हेज से आप हमें समझाइए क्या करना है। तो देखिए मैं क्या करूं, मैं आज ही उसके पास कस्टमर के पास वाले बैंक से मैं 3,50,000 का प्रेजेंट वैल्यू बोरो कर लूंगा डॉलर में, है ना। डॉलर बोरो करना मुझे, तो डॉलर का बोरोइंग रेट क्या है, 2.25% होगा 3 महीने का, तो 2.25% में मैं बोरो कर लूंगा, और चुकाएगा कौन, मैं नहीं, कस्टमर चुकाएगा बाद में। 3,50,000 हो जाएगा, कस्टमर चुकाएगा। तो इसका प्रेजेंट वैल्यू होता है 3,50,000 डिवाइडेड 1.0225, है ना, इसका मैंने फैक्टर बना दिया, तो इतना डॉलर मैं लेके आ जाऊंगा। अब ये इंटरेस्ट के सहित आप इसमें आप ऐड कर दीजिए प्लस 2.25%, देख लीजिए ये 3,50,000 हो जाए, ये कस्टमर चुकाएगा, मेरा लुकआउट नहीं है। तो इतना डॉलर तो मेरे पास आज ही आ गया। अब ये डॉलर को मैं क्या करूंगा, बेच दूंगा ताकि मेरे घर रुपया आ जाए। तो डॉलर मुझे स्पॉट बेचना है, स्पॉट आज ही के दिन बोरो करूंगा और आज ही के दिन इतना डॉलर आएगा, उस डॉलर को बेच दूंगा। तो डॉलर बेचना है, कोड दिया हुआ है पाउंड का, तो पाउंड तो खरीदना हुआ। डॉलर बेचना मतलब हम जिसका कोड दिया वो उसके बेसिस में एनालिसिस करते हैं। डॉलर बेचना यानी पाउंड खरीदना है, पाउंड का कोड दिया हुआ यानी महंगा 1.5905, तो 1.5905 होगा। अब देखिए कोट है पाउंड का है, कन्वर्ट करना है डॉलर, कन्वर्ट करना है डॉलर यानी डिवाइड, तो डिवाइड करने पर मेरे पास इतना पाउंड आ जा गया। अब ये पाउंड मुझे थोड़े ना आज चाहिए था, मैंने तो एक्सपोजर रिमूव करने के लिए बोरो किया था प्रेजेंट वैल्यू में। इस पाउंड को मैं अपने घर ले, मेरा होम करेंसी पाउंड है, घर ले जाके मैं पाउंड को अपने लोकल बैंक में इन्वेस्टमेंट कर दूंगा। तो यहाँ पर पाउंड में इन्वेस्टमेंट का रेट है 5% पर एनम, यानी 3 महीने का 1.25% है, तो 1.25% मुझे इंटरेस्ट मिलेगा, यानी 3 महीने के बाद मुझे इतना रिसीव हो जाएगा। कंफर्म है पाउंड इतना रिसीव होगा, मेरा एक्सपोजर मैंने एलिमिनेट कर दिया। तो फॉरवर्ड कवर भी हम कर सकते थे, लेकिन हमने अगर फॉरवर्ड कवर से ज्यादा फायदा हमें मनी मार्केट कवर में दिख रहा है तो हम ये करेंगे, तो ये हमने कर दिया। अब यहाँ पर सोल्यूशन तो खत्म हमारा।
ठीक है। और फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट भी इन्होंने पूछा, देखिए कंपेयर करो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में, तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट अगर हम करेंगे, मान लीजिए डॉलर रिसीवेबल है तो डॉलर हम सेल करेंगे 3 महीने के बाद, यानी पाउंड बाई करेंगे 3 महीने के बाद। तो ये रहा 3 मंथ्स का फॉरवर्ड रेट 1.6140। तो आपका डॉलर को कन्वर्ट करना, कोड दिया हुआ पाउंड तो डिवाइड होगा, 3,50,000 डिवाइडेड 1.6140 कितना आ रही है ये आ रहा है 216,852, इसमें मिलेगा 216,852 पाउंड। तो अब देखिए ना, यहाँ पर मुझे 21790 पाउंड मिल रहा है, यहाँ पर तो मुझे कम मिलेगा, तो मैं क्यों फॉरवर्ड कवर करूँ, मैं तो मनी मार्केट कवर करना ही चाहूंगा ना। तो मैं कंपेयर करके बता दूंगा यहाँ कम मिल रहा है इसलिए यहाँ ज्यादा मिल रहा है, और उसका डिफरेंस भी बता दूंगा मैं, और कहूंगा कि मनी मार्केट कवर करूंगा मैं, है ना। और डिफरेंस भी इसका अगर हम बताएं तो कितना आता है, गेन कितना होगा, 217904 से माइनस कर दो, यानी 1051 पाउंड का गेन है due to MMC money market cover, कितना 1051 पाउंड का गेन है। तो हम ये करेंगे। अब सोचो ना, यहाँ पर एक्सपोर्टर की जगह अगर ये इंपोर्टर होता तो क्या होता, ऐसा भी तो हो सकता है, और इसको तो पेबल होता। मैंने क्वेश्चन को उल्टा कर देना चाहता हूँ, मैं इसी में समझा दे रहा हूँ, क्वेश्चन को उल्टा कर देना चाहता हूँ कि एक्सपोर्टर की जगह अगर ये इंपोर्टर होता तो क्या होता। अगर ये इंपोर्टर होता तो इसे पैसे 3 महीने के बाद इतने चुकाने पड़ते, मिलते नहीं, चुकाने पड़ते, पेबल होता, तो $350,000 पेबल होता। तो इसको एक्सपोजर एलिमिनेट करने के लिए आज ही पे कर दो, तो आज ही आप क्या करो, उसे पे कर दो, है ना, कस्टमर सप्लायर को पे कर दो। तो सप्लायर को पे करके क्या फायदा, इससे अच्छा उसके पास वाले बैंक को पे करता हूँ, कम पे करूंगा ताकि इंटरेस्ट के साथ बाद में 3,50,000 बन जाएगा और फिर बैंक उस सप्लायर को दे देगा। अगर मैं इंपोर्ट करता हूँ तो इंपोर्ट करने पर मैं $350,000 नहीं इन्वेस्ट करूंगा, है ना, बैंक में, उसके लोकल पास वाले बैंक में, उसका प्रेजेंट वैल्यू मैं इन्वेस्ट करूंगा। तो प्रेजेंट वैल्यू का रेट होगा 1.75% से मैं प्रेजेंट वैल्यू इन्वेस्ट करूंगा, यानी 3,50,000 डिवाइड पे 1.0175 आपका फैक्टर हो गया। इतना मैं इन्वेस्ट कर सकता हूं वहां पर। ये 3 महीने के बाद बन जाएगा 3,50,000 और 3,50,000 में सप्लायर को फिर वहां से मिल जाएगा। तो इतना डॉलर में इन्वेस्ट कर दूं तो मेरा काम बन जाएगा। अब इतना डॉलर मेरे पास होना भी तो पड़ेगा, मेरे घर पे तो पाउंड है, तो इतना डॉलर मुझे खरीदना पड़ेगा इन्वेस्टमेंट करने के लिए। हम बोरो करते हैं तो बेचते हैं और बेचने के बाद हम इन्वेस्ट कर देंगे, लेकिन इंपोर्टर के केस में हमें इन्वेस्ट करना है, इन्वेस्ट करने के लिए हमें बाई करना पड़ेगा इतना डॉलर। तो इतना डॉलर हमें स्पॉट बाई करना पड़ेगा, यानी इतना डॉलर हमें स्पॉट बाई करने के लिए पाउंड सेल करना पड़ेगा। तो पाउंड हमें सेल करना है 1.5865 में पाउंड हमें सेल करना है। तो देखिए 1.5865 में पाउंड हमें सेल करना है, कोड दिया हुआ पाउंड का कन्वर्ट करना है डॉलर, यानी डिवाइड होगा, यानी इतना पाउंड हमें सेल करना पड़ेगा। मतलब इतना पाउंड मैं एक्सचेंज वाले को दूंगा तो मुझे इतना डॉलर दे देगा एक्सचेंज वाला, और ये डॉलर मैं वहां के बैंक में इन्वेस्ट कर दूंगा, बाद में 3,50,000 हो जाएगा, कस्टमर को चुका दिया जाएगा। तो मुझे अब इतना पाउंड चाहिए, तो ये पाउंड मैं अपने लोकल यूके के बैंक से मैं बोरो कर लूंगा।
कितना 216817 में बोरो कर लूंगा। किस रेट पे बोरो करूंगा मैं? बोरोइंग का रेट क्या होगा पाउंड का? ये रहा 2%, तो मैं 2% में बोरो कर लूंगा। तो मुझे अल्टीमेटली 3 महीने के बाद इतना पाउंड देना पड़ेगा। अगर मान लीजिए इंपोर्टर फॉरवर्ड कवर करता तो उसका पेबल कितना होता, ये देखना है, है ना, उसका पेबल कितना होता फॉरवर्ड कवर में। तो फॉरवर्ड कवर में वो 3,50,000 बाई करता कि सेल करता? ऑब्वियसली बाई करता। पिछले वाले क्वेश्चन में मैंने गलती कर दिया था थोड़ा सा, ये 1.6140 नहीं होगा क्योंकि हम तो डॉलर सेल करेंगे ना, तो पाउंड बाई। हाँ नहीं ठीक है ठीक है ठीक ठीक है, सही, एकदम कुछ गलत नहीं किया था। अभी वापस से बता रहा हूँ, वो पिछले वाला एकदम परफेक्ट था। $3,50,000 हमें पेबल है इस बार, $3,50,000 पेबल है, तो डॉलर बाई करेंगे यानी पाउंड सेल करेंगे। पाउंड का कोड दिया हुआ है ना, तो पाउंड सेल करने का 1.61 है। अब कन्वर्ट करना डॉलर को, कोड दिया हुआ है पाउंड का, तो डिवाइड, तो 1.61 से डिवाइड होगा। 3,50,000 डिवाइडेड बाय 1.61, 217391। तो देखिए फॉरवर्ड कवर करोगे तो इतना पेबल है, पर मनी मार्केट कवर करोगे तो इतना पेबल है। तो अगर इंपोर्टर वाला केस होता ना तो फॉरवर्ड कवर ज्यादा सूटेबल रहता, क्योंकि यहाँ पर पेबल कम हो रहा है, मनी मार्केट कवर में पेबल ज्यादा हो रहा है, और पिछले वाले में तो रिसीवेबल था, रिसीवेबल ज्यादा होना चाहिए, पेबल कम होना चाहिए। तो मैंने इसी क्वेश्चन में आपको फटाफट से रिवाइज कराया है, पूरा डिटेल में नहीं गया, मैंने आपको मनी मार्केट कवर पूरा समझा दिया। अब इसके बाद एक क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, एंड वो क्वेश्चन है मैं आपको बता देता हूँ कौन सा है जो मैं आपको समझाऊंगा। दोनों क्वेश्चन एक साथ है, 22 23 I think, हाँ 27 28 है। तो ये दोनों क्वेश्चन में से 27 28 नहीं, 26 27 है, तो ये 27 मैं आपको करा दूंगा अभी मैं आपको। तो यहाँ पर भी ऐसे ही कुछ है, यहाँ पर मनी मार्केट कवर से रिलेटेड ही है, तो यहाँ पर भी आर्बिट्राज होना है। तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि हमारा आर्बिट्राज में फायदा है कि नहीं। तो अब मनी मार्केट कवर के बाद हम सीधा क्या करेंगे, हम ये क्वेश्चन नंबर 27 में आपको करा देता हूँ, वो बेटर रहेगा। नहीं तो हम एक और काम कर सकते हैं, पहले एक और फॉरवर्ड कवर का क्वेश्चन है वो करा दो, फिर उसके बाद ये वाला कराऊंगा, तब ज्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, वो वाला करा दूंगा। कोलम्बस सर्जिकल्स नाम का एक क्वेश्चन है, वो वाला करा दूंगा, एंड उसके बाद हम ये वाला क्वेश्चन करेंगे।
ठीक है, मैं ढूंढ लेता हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम कोलंबस सर्जिकल्स का ये करेंगे। इसमें मनी मार्केट कवर और फॉरवर्ड कवर है। तो मनी मार्केट कवर जैसे हमने सीखा है, मनी मार्केट कवर अच्छा क्वेश्चन है, फटाफट डिस्कस कर लेंगे। Columbus surgical incorporation based in US, मैंने कहा था ना जब कुछ नहीं बोलेगा तब रुपी मानेंगे, यहाँ पर बोल दिया हमारा होम करेंसी क्या है, डॉलर है। Has recently imported surgical raw materials, जो हम इंपोर्ट करते हैं ना यूके से तो पेबल होते हैं, and has been invoice 4,80,000 payable in 3 months। तो देखिए आपने इंपोर्ट किया तो आपको पाउंड पेबल है, तो पाउंड 4,80,000 हमारा क्या है, पेबल है। The Indian customer it is also, देखिए it has also exported goods to India and France. हमने एक्सपोर्ट किया तो एक्सपोर्ट करने पर पैसा मिलता है, तो इंडियन कस्टमर को भी हमने एक्सपोर्ट किया, हमारे लिए रुपये होम करेंसी नहीं है, हमने इसको एक्सपोर्ट किया तो 1,38,000 पेबल कस्टमर के लिए, हमारे लिए रिसीवेबल है। तो ये समझिए हमारे लिए पाउंड 4,80,000 तो पेबल था ऊपर वाला इंपोर्ट करने के लिए, पर ये हमारे लिए रिसीवेबल है क्योंकि हमने एक्सपोर्ट किया है, तो 1,38,000 हमारा लिए रिसीवेबल है, कस्टमर के लिए वो पेबल लिखा हुआ वहाँ पर, कंफ्यूज मत हो जाना। और ये यूरो भी हमारा रिसीवेबल होगा, यूरो 5,90,000 हमारा रिसीवेबल होगा क्योंकि हमने एक्सपोर्ट किया है। तो ये दो हमने एक्सपोर्ट किया इसलिए रिसीवेबल है, और ये वाला हमने इंपोर्ट किया इसलिए पेएबल है। तो आप मेरी बात समझिए, यहाँ पर आप देखिए 3 महीने में ही हमारा पेएबल है, और ये पाउंड जो है ये भी हमारा 3 महीने में ही रिसीवेबल है। आप देखिए इसमें कॉमन चीज़ क्या देखिए, मुझे 4,80,000 पे करना है पाउंड 3 महीने के बाद, और मुझे 1,38,000 भी मिलेगा 3 महीने के बाद। तो देखा जाए तो क्या मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैं 4,80,000 मेरा पाउंड पेएबल है, 1,38,000 मेरा पाउंड रिसीवेबल है, तो मैं नेट 1,38,000 तो मैं इसमें से ही क्या करूंगा, चुका दूंगा ना, मतलब तो रिमेनिंग मुझे कितना का कॉन्ट्रैक्ट करना चाहिए, 3,80,000 3,42,000 पाउंड पे का कॉन्ट्रैक्ट करना चाहिए देखा जाए तो मुझे, क्योंकि बाकी रिमेनिंग तो जो मुझे मिलेगा उसी से मैं पेमेंट कर दूंगा। तो ये नेटिंग बेसिस हो गया, इसे हम नेटिंग बेसिस कहते हैं, है ना, नेटिंग बेसिस हो गया। तो इतने का हम कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे। मनी मार्केट कवर में हम आगे नीचे देख लेंगे, money market cover forward cover दोनों हमें करना है, तो इतना हमें करना है। और दूसरा हमारा यूरो 5,90,000 रिसीवेबल का भी हमें कॉन्ट्रैक्ट करना है। यानी हमारा दो एक्सपोजर है, एक हमारा 3,42,000 पेएबल का हमारा है और दूसरा हमारा 5,90,000 रिसीवेबल का एक्सपोजर है। ये दो एक्सपोजर है हमारा। अब क्वेश्चन आगे देखते हैं। क्वेश्चन देखिए स्पॉट रेट्स में दिया हुआ है, नीचे क्या लिखा हुआ है, how the company can hedge using forward rate and money market hedge. तो फॉरवर्ड रेट तो आते हैं लास्ट में कर लेंगे, पहले मेन इंपॉर्टेंट है हमारे लिए मनी मार्केट कवर। तो मनी मार्केट कवर में एक पेएबल का बनेगा, और एक रिसीवेबल का बनेगा। पेबल का हमें करना है कितना, 3,42,000 और रिसीवेबल है 5,90,000। तो जैसे मैंने ऑलरेडी क्वेश्चन में ऊपर आपको करवाया हुआ है मनी मार्केट कवर, पेबल में मैंने आपको समझाया था इन्वेस्ट बाई बोरो। अभी तो मैं शॉर्टकट में जा रहा हूँ, पूरा डिटेल तो मैंने एक्सप्लेनेशन दिया है, पर रिवीजन वीडियो में मैं इतना नहीं करूँगा, है ना। और यहाँ पर क्या होगा, बोरो सेल इन्वेस्ट, समझाया हुआ है। तो यहाँ पर अब देखिए हम क्या करेंगे, 3,42,000 का प्रेजेंट वैल्यू हम क्या करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे, है ना। ये हमें पता चला 3,42,000 ही उसका प्रेजेंट वैल्यू हमें इन्वेस्ट करना है। तो 3,42,000 क्या है, पाउंड है, है ना। तो 3,42,000 पाउंड है, हम मतलब लॉजिक क्या है, 3,42,000 पाउंड हमें पे करना है, हम आज ही पे कर देंगे, पर आज उतना पे क्यों करें, उसका प्रेजेंट वैल्यू पे करें, क्योंकि बाद में 3 महीने के बाद वो 3,42,000 हो जाए, इतना पे कर देंगे प्रेजेंट वैल्यू में। तो प्रेजेंट वैल्यू 3,42,000 पाउंड, पाउंड ये रहा, है ना। तो इन्वेस्ट करना है, तो इन्वेस्ट का रेट कम मिलता है और बोरो का रेट ज़्यादा लगता है, तो 10% होगा, 3 महीने का कितना, 2.5%, है ना। तो यहाँ पर 2.5% का आपका फैक्टर बनेगा 1.025, मतलब 1 रुपया लगाओगे तो 1 रुपया बनेगा 1.025, है ना, या फिर 102.5% भी कह सकते हो। तो हम क्या करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे प्रेजेंट वैल्यू ऑफ 3,42,000 पाउंड। ये कितना आएगा, 3,42,000 डिवाइडेड 1.025, 025 कितना है, 333658 पाउंड। इतना हमें इन्वेस्ट करना पड़ेगा। अब इतना इन्वेस्ट हमें करने के लिए हमारे पास पाउंड होना भी तो पड़ेगा, तो पाउंड होना पड़ेगा मतलब पाउंड हमें खरीदना पड़ेगा इतना, तो इतना पाउंड हमें खरीदना पड़ेगा। अब हम कहाँ के निवासी है, डॉलर यूएस के निवासी है, तो हम डॉलर बेच के पाउंड खरीदेंगे, डॉलर हमारे पास होगा कब, आज स्पॉट ही करेंगे हम जो काम करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर पाउंड पर डॉलर का रेट दिया हुआ है, तो डॉलर हमें बेचना है, पाउंड खरीदना है, तो डॉलर बेचने का रेट क्या होगा, 0.9830 होगा। अब जबकि कोड डॉलर का दिया हुआ है, कन्वर्ट करना पाउंड तो डिवाइड होगा, तो यहाँ पर dollar required to buy 333658 pound, ये 333658, और हमें पता चल चुका कौन सा लेना है, 0.9830, और डिवाइड करना है क्योंकि कन्वर्सन पाउंड का कोड दिया हुआ है डॉलर का, 0.9830 यहाँ पर लिया हुआ है, डिवाइडेड बाय 0.9830 कर दिया मैंने, 339428। अब मैं क्या करूंगा, इतना मुझे बोरो करना पड़ेगा। अब डॉलर मेरे पास थोड़े ना है, तो मैं बोरो करूंगा इतना डॉलर फॉर 3 मंथ्स, 3 मंथ्स के लिए इतना डॉलर बोरो कर लूंगा। तो डॉलर बोरो करना है मुझे। अब डॉलर का रेट क्या है, यूएसए वाला, बोरो का रेट 13% है, 3 महीने का कितना होगा, 13 डिवाइडेड 4, 3.25%।
तो मुझे इतना डॉलर बोरो करना है, ये डॉलर है 339428 dollar into 3.25% of 339428 dollar, है ना। तो 339428 इंटू 1.0325 350459, इतना डॉलर हमें रिक्वायरमेंट होगा। तो ये तो हमने निकाल ली यहाँ पर, इतना डॉलर का रिक्वायरमेंट है मनी मार्केट कवर में। अब ये वाला जो रिसीवल वाला था इसका भी कर लेंगे। रिसीवल के केस में चलो नीचे करता हूँ मैं, मनी मार्केट कवर ही पहले कर रहा हूँ पूरा, या फिर चलो मैं फॉरवर्ड कवर के लिए थोड़ा जगह छोड़ देता हूँ, रिसीवल नीचे कर लेता हूँ। रिसीवल कितना है, यूरो 5,90,000 है, इतना रिसीवल है, तो बोरो करेंगे present value of euro 5,90,000, present value borrow करेंगे तो यूरो का रेट कौन सा हो गया, ये फ्रांस वाला, बोरो का रेट तो ये होगा। अब 4 महीना है यहाँ पर, 4 महीना है, ठीक है ना। ये देखिए 5,90,000 में 4 महीना है, तो 16 डिवाइड बाई 3 होगा, इंटू 4/12 कर सकते हो, नहीं तो 5.3333 परसेंटेज होगा, यानी 5,90,000, एकदम रफ में कर रहा हूँ ताकि जल्दी हो, डिवाइडेड 1.05333 है ना, 560126, 126.8 यूरो इतना आ रहा है। इतना हमें बोरो करना है, क्योंकि देखिए रिसीवेबल है तो हम आज ही रिसीव कर लेंगे, आज ही बोरो कर लेंगे, इतना हम बोरो कर लेंगे। अब ये बाद में 4 महीने के बाद 5,90,000 हो जाएगा और हम कस्टमर को चुका देंगे, तो हमारा कस्टमर का लफड़ा नहीं, वो हम बोल देंगे उसे चुका देने के लिए। अब इतना हमारे पास आ गया, अब इसे हम कन्वर्ट करेंगे into home currency, into dollar convert करेंगे। तो डॉलर में कन्वर्ट करना है किसको, यूरो को। तो यूरो और डॉलर का रेट दिया हुआ है देखिए, तो यूरो बेचना है डॉलर खरीदना है, यूरो बेचना है हमें स्पॉट, ये वाला होगा 1.8890, और कोड दिया हुआ है किसका, कोड दिया हुआ यूरो का, कन्वर्सन करना है यूरो को ही, है ना, तो मल्टीप्लाई होगा 560126.8 इंटू 1.8890, 1058079, है ना, ये आया। अब हम क्या करेंगे, डॉलर को इन्वेस्ट कर देंगे अपने घर पे फॉर 4 मंथ्स, 4 महीने के लिए डॉलर को इन्वेस्ट कर देंगे। हमें तो 4 महीने के बाद ही पैसा चाहिए था, तो डॉलर इन्वेस्ट करने का रेट ये 11.5%, इन्वेस्ट करने का रेट कम होगा 4 महीने के लिए, 3.83333, 1058079 into 1.0383333, 1098638 638। इतना डॉलर हमें क्या करना पड़ेगा, इतना डॉलर हमें मिल जाएगा 4 महीने के बाद। तो हमने ये दोनों केस में निकाल लिया। मनी मार्केट कवर तो मैंने पूरा करा दिया। अब मैं यहाँ पर फॉरवर्ड कवर आपका इंक्लूड कर दूंगा और इस केस में भी मैं आपका फॉरवर्ड कवर इंक्लूड कर दूंगा। तो फॉरवर्ड कवर मैं डायरेक्टली कर सकता हूँ। मुझे इतना 3,42,000 मेरा पेएबल है, तो फॉरवर्ड बाय कर लूंगा मैं, है ना। तो फॉरवर्ड बाय करूंगा तो मैं किस रेट पे करूंगा, ये रहा, ये पाउंड पर डॉलर तो ये रहा, है ना। तो फॉरवर्ड 3 मंथ्स फॉरवर्ड रेट दिया हुआ ये रहा, तो मैं फॉरवर्ड बाय करूंगा। तो यहाँ पर आप देखिए, मुझे 3,42,000 पाउंड खरीदना है, यानी डॉलर बेचना है, यानी डॉलर बेचना है क्योंकि डॉलर का रेट दिया हुआ है, यानी 0.9520। अब पाउंड है, कोड दिया हुआ है डॉलर का, तो डिवाइड होगा। देखिए ये है तो यही होगा, और मनी मार्केट कवर में भी तो डिवाइड किया था, तो 3,42,000 डिवाइडेड होगा 0.9520, ठीक है, 359243। मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, मुझे पाउंड खरीदना है, ठीक है, कोट दिया हुआ है डॉलर का, तो डॉलर बेचना है, डॉलर बेचने का रेट है बिड, क्योंकि हम डॉलर के पॉइंट ऑफ व्यू से एनालिसिस करेंगे। अब कोट दिया हुआ है डॉलर का और कन्वर्ट करना है 3,42,000 पाउंड, तो डिवाइड होगा, इसलिए मैंने डिवाइड बाय 0.9520 किया, तो इतना हमारा डॉलर पेबल होगा। तो आप मुझे बताइए इन दोनों में बेटर क्या है? मैं मनी मार्केट करूंगा तो 350459 डॉलर पेबल है, ठीक है। अगर मैं फॉरवर्ड कवर करूँ तो 3594243 पेबल है, तो बेटर तो ये हुआ ना, इसमें कम पे करना पड़ेगा आपको, ये बेटर है। तो यहाँ पर MMC money market cover is better for hedging 3,42,000 pound payable, क्योंकि आपका मनी मार्केट कवर में डॉलर कम लग रहा है, है ना। ये हमने कंक्लूजन दे दिया यहाँ पर। अब इसका फॉरवर्ड कवर करूंगा, यहाँ पर रिसीवेबल है 5,90,000 यूरो, तो 5,90,000 यूरो रिसीवेबल है, तो 5,92,000 यूरो हम क्या करेंगे, सेल करेंगे।
रिसीवेबल हो, जब रिसीव होगा तो सेल कर देंगे ना, तो 5,92,000 यूरो हम सेल करेंगे। कोड दिया हुआ यूरो का तो हम सेल ही करेंगे, यूरो का कोड दिया हुआ है सेल करेंगे 4 मंथ्स फॉरवर्ड रेट पे, ये रहा। अब यूरो का कोड दिया हुआ यूरो ही कन्वर्ट करना है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा 2000 into 1.9510, 1154992, ये आ गया क्या डॉलर। तो अब देखिए, अब ये रिसीव है, यहाँ पर भी इतना रिसीव होगा, हमें रिसीव तो ज़्यादा चाहिए ना, हमें इतना रिसीव्ड होगा ये यहाँ पर। अब यहाँ 1098 रिसीव होगा, यहाँ 1194 रिसीव होगा, तो फॉरवर्ड कवर में ज़्यादा रिसीव होगा। Since amount received receivable in forward cover is higher, तो आप बताइए फॉरवर्ड कवर बेटर है ना। मैं आपको जो पीडीएफ दूंगा उसमें बेटर तरीके से लिख दूंगा। तो देखिए 3,42,000 के लिए मनी मार्केट कवर बेटर था और ये 5,92,000 यूरो रिसीवेबल के लिए फॉरवर्ड कवर बेटर है, क्योंकि जहाँ पेबल है वहाँ कम देना चाहेंगे, जहाँ रिसीवेबल है वहाँ ज़्यादा चाहिएगा हमें। तो मैंने फटाफट इतना स्पीड में आपको कोलंबस सर्जिकल को रिवाइज कराया मैंने। चलिए कंप्लीटेड। एवरीवन, सो अभी हम आर्बिट्राज गेन से रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे, जहां पर हम डिटरमाइन करते हैं कि कौन सा करेंसी में हमें बोरो करना है या इन्वेस्ट करना है, यानी आर्बिट्राज पॉसिबिलिटी हम चेक करेंगे। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दो क्वेश्चन है, क्वेश्चन में 31, 32 क्वेश्चन में और स्टडी मटेरियल में 26, 27। 27 ज़्यादा टफ है इसलिए मैं ये रिवाइज करा दे रहा हूँ, 26 भी ऐसा ही क्वेश्चन है। तो आप देखिए यहाँ पर आपको क्या दिया हुआ रहेगा, यहाँ पर आपको स्पॉट रेट भी दिया हुआ रहेगा, ठीक है, और आपको फॉरवर्ड रेट भी दिया हुआ रहेगा 3 मंथ्स का, और इंटरेस्ट रेट भी दिया हुआ रहेगा दोनों करेंसी का। और पूछा जाएगा कि आर्बिट्राज को जी ने क्या बताइए। तो यहाँ पर हमें दिया हुआ देखिए कैनेडियन डॉलर 0.665 पर डीएम स्पॉट दिया हुआ है, और Canadian dollar पर डीएम 3 मंथ्स का भी दिया हुआ है फॉरवर्ड रेट, और इंटरेस्ट रेट भी दिया हुआ है दोनों का, डीएम यानी आपका डीएम का हो गया, ये कैनेडियन डॉलर का इंटरेस्ट रेट हो गया। अब मैं आपको बता दूं हम क्या करते हैं, इसका अलग अलग तरीके से हम सॉल्यूशन करते हैं, बट फॉर your revision मैं आपको जैसे कराऊंगा आप वैसे कीजिए। अदरवाइज रेगुलर क्लास में मैंने अलग अलग तरीके से करा, 3 तरीके से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो एग्जाम में आपको सबसे पहले क्या करना है, इंटरेस्ट रेट से ही हमेशा प्रीमियम या डिस्काउंट निकालना है। किससे निकालोगे? हमेशा हमेशा इंटरेस्ट रेट से ही प्रीमियम या डिस्काउंट निकालना है, और जिसका कोड दिया हुआ उसका प्रीमियम या डिस्काउंट हमें चाहिए। जैसे यहाँ पर कैनेडियन डॉलर पर डीएम है, यहाँ पर भी कैनेडियन डॉलर पर डीएम है, तो डीएम का हमें निकालना पड़ेगा फॉरवर्ड प्रीमियम या फॉरवर्ड डिस्काउंट।
तो आप बोलोगे सर यहाँ पर तो इसी दोनों से निकल ही जाएगा, बट इसे नहीं निकालेंगे, हम हमेशा इंटरेस्ट से निकालेंगे। तो इंटरेस्ट से भी तो निकलता है, तो हमेशा आप ध्यान रखिएगा हम किससे निकालेंगे, इंटरेस्ट से ही निकालेंगे हमेशा। तो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जबकि मैं रिवाइज कर रहा हूँ तो ज़्यादा वो डिटेल नहीं जाऊंगा मैं। डीएम का इंटरेस्ट रेट है 7% पर एनम, बट जबकि 3 मंथ्स की बातें हो रही है, स्पॉट रेट 3 मंथ्स का दिया हुआ है, तो मैं इंटरेस्ट रेट चाहिएगा 3 महीने का, तो 7% इंटू 3/12 करोगे इतना परसेंट आएगा, 9% इंटू 3/12 करोगे इतना परसेंट आएगा। अब इंटरेस्ट का अपना कोई महत्व नहीं होता, उसमें प्रिंसिपल बेस लगाना होता है। जनरली मैंने क्लास में भी या रिवीजन वीडियो में करा, मैंने 100 का प्रिंसिपल बेस लिया है, आप चाहो तो 1 का प्रिंसिपल बेस लेके भी सॉल्व कर सकते हो। मतलब 100 रुपीज अगर मैं इन्वेस्ट करूं या बोरो करूं तो मेरा 100 पे इंटरेस्ट कितना चढ़ेगा, 1.75%। तो 100 प्लस 1.75% कितना होगा, 101.75। इससे भी आंसर निकलेगा। और आप चाहो तो 1 का प्रिंसिपल बेस लोगे तो 1 पे 1 प्लस 1.75% लगाओगे तो आपका इतना आएगा। वही आपका नेक्स्ट इस पे 100 पे 100 प्लस 2.5% करोगे, 2.25% करोगे तो इतना आएगा, अदरवाइज 1 पे लगाओगे तो इतना आएगा। दोनों में आंसर एक ही बैठने वाला है। तो आप देखिए हम पहले इसकी बात कर लेते हैं। तो मैं प्रिंसिपल बेस के साथ हमें पता चल गया डीएम का इंटरेस्ट रेट फैक्टर क्या है 101.75 और कैनेडियन डॉलर का फैक्टर क्या है 102.25। तो आप मुझे बताइए डीएम का वैल्यू छोटा है कि कैनेडियन डॉलर का? डीएम का वैल्यू छोटा है तो डीएम प्रीमियम पे रहेगा, यानी डीएम जिसका इंटरेस्ट रेट कम होता है वो प्रीमियम में होता है। हम तो रिवाइज करें तो मुझे उम्मीद है आपको ये सब पता है। तो यहाँ पर डीएम का इंटरेस्ट रेट कम है तो ये फॉरवर्ड प्रीमियम में रहेगा, इसका इंटरेस्ट रेट ज्यादा है तो फॉरवर्ड डिस्काउंट में रहेगा। तो डीएम ऐसे ही मैंने बताया जिसका कोड है वही निकालना है। तो डीएम का फॉरवर्ड प्रीमियम क्या होगा, आप देखिए कितना हमें बढ़ाना है, 101.75 से 102.25 पे जाना है, यानी 0.5 हमें बढ़ाना है। कहाँ से, 101.75 से, इंटू 100 करेंगे 0.4914% आ जाएगा आपका, यानी डीएम का फॉरवर्ड प्रीमियम आ गया 0.4914%। आप चाहते तो इससे भी निकाल सकते थे, इन दोनों का गैप देखोगे 0.005 होगा। कहाँ से बढ़ाना है, यहाँ से, यहाँ से बढ़ाना है ना, क्योंकि डीएम का हम देख रहे हैं प्रीमियम पे कितना प्रीमियम है, इसे बढ़ाना है, तो यहाँ से इसका बेस 1.0175 है डीएम का, तो आपका इससे भी आएगा 4.4914%। अब आपको निकालना नहीं, कैनेडियन डॉलर पर डीएम आपको यहाँ पर जरूरत नहीं निकालने की, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर आप निकालना चाहो तो मैंने निकाल के दिखाया है यहाँ पर। कैनेडियन डॉलर के लिए आप बोलोगे कैनेडियन डॉलर ये रहा, तो ये 102.25 से 101.75 पे जाएगा, ये पैरिटी के लिए है ना, इंटरेस्ट रेट पैरिटी के लिए, तो ये डिस्काउंट में रहेगा, तो ये 0.5 डिस्काउंट में रहेगा। कहाँ से, 102.25 से 101.75 पे पहुंचाना है, तो ये 0.5 डिवाइडेड बाय 102.25 इंटू 100 करोगे, या फिर 1 का प्रिंसिपल बेस लोगे तो इन दोनों का गैप आएगा 0.005 डिवाइडेड बाय 1.0225 इंटू 100, और या फिर हम सीधा इस प्रीमियम से भी निकाल सकते हैं, है ना। ये मैंने सिखाया हुआ है, 0.4914% प्रीमियम है, तो डिवाइडेड बाय 100 0.4914 इंटू 100 करोगे तो भी आपका डिस्काउंट आ जाता है। तो ये मैंने पहले से सिखाया हुआ, अभी मैं नहीं सिखाऊंगा, तो ये इसकी जरूरत नहीं है एग्जाम के लिए। अब ये निकालोगे तो ठीक है। और डीएम का फॉरवर्ड प्रीमियम निकालोगे, यानी कुल मिला के अब मैं ये सॉल्यूशन नहीं दिखा रहा हूँ, मैं नीचे वाला एक और एग्जाम ओरिएंटेड है वो सॉल्यूशन दिखा रहा हूँ मैं आपको। तो देखिए हमने प्रिंसिपल बेस 100 निकाल के निकाला, 100 1.75, 100 2.25, तो डीएम का फॉरवर्ड प्रीमियम कितना होगा 0.4914%। अब देखिए स्पॉट कैनेडियन डॉलर पर डीएम दिया हुआ है, तो कोट किसका दिया हुआ है, डीएम का। तो डीएम का स्पॉट रेट दिया हुआ है 0.665 कैनेडियन डॉलर, ऑब्वियसली बात है ये कैनेडियन डॉलर है, ठीक है, ये दिया हुआ है। तो हम थ्योरेटिकली निकाल सकते हैं 3 मंथ्स का क्या फॉरवर्ड रेट होगा, कैसे, इस पे प्रीमियम ऐड कर देंगे, डिस्काउंट होता तो लेस कर देते। तो हम थ्योरी, जबकि कोटेशन दिया हुआ पर एक बार उसको छोड़िए, आप थ्योरेटिकली फॉरवर्ड रेट निकाल सकते हो। तो स्पॉट में प्रीमियम ऐड कर दो या स्पॉट में डिस्काउंट लेस कर दो, तो आपका थ्योरेटिकल फॉरवर्ड रेट आ जाएगा 3 महीने का, क्योंकि ये 3 महीने का ही हमने प्रीमियम निकाला है, है ना। तो आप देखिए स्पॉट रेट ये रहा 0.665, इसमें मैंने 0.4914% प्रीमियम चढ़ा दिया, तो थ्योरेटिकली 0.6683 आ गया मेरा कैनेडियन डॉलर पर डीएम मेरा आ गया। अब ये डीएम का ही कोट है, ऑब्वियसली बात है डीएम का कोट है ना, ये भी डीएम का कोट है, यहाँ पर भी डीएम का कोट है, बट कोटेड प्राइस दिया हुआ है हमें क्वेश्चन में। क्वेश्चन है हमें बताया कि कोटेड प्राइस 3 महीने का फॉरवर्ड रेट चल रहा है मार्केट में 0.670, 3 महीने का 0.670 चल रहा है। अब आप मुझे बताइए थ्योरेटिकली तो होना चाहिए इतना, पर इसमें तो हम सौदा कर ही नहीं सकते, हमें तो जो बैंक कोट करेगा उसी में सौदा होगा, तो इसमें आप कभी सौदा नहीं कर सकते। ये तो आपने निकाला है टू चेक रीजनेबल प्राइस, ये आपने निकाला है, पर आपको हमेशा कोटेड प्राइस से मतलब होगा ये वाले से। तो ये कोटेड प्राइस आप मुझे बताइए महंगा है या सस्ता है? 0.6683 होना चाहिए पर है 0.670, तो ये तो बड़ा फिगर ये है, मतलब ये फिगर जो बैंक कोट कर रही है महंगा कोट कर रहा है, कॉस्टलियर है देखा जाए तो ये। तो आप सस्ते में खरीदोगे मार्केट से जाके, कोई भी सामान आपको सस्ता मिलेगा खरीदोगे, कोई भी सामान महंगा मिलेगा बेचोगे। तो ये महंगा है तो महंगा में हम क्या करेंगे, बेचेंगे। ये महंगा कब का रेट है, स्पॉट रेट है कि 3 मंथ फॉरवर्ड रेट है? 3 महीने का फॉरवर्ड रेट है। तो 3 महीने का जो फॉरवर्ड रेट है वो महंगा है हमारा, तो 3 महीने का फॉरवर्ड हम सेल करेंगे, यानी 3 मंथ फॉरवर्ड है जो डीएम का रेट है वो हम क्या करेंगे, सेल करेंगे। तो हमें क्या करना, आर्बिट्राज करना, मतलब जो स्पॉट में बाई होगा वो फ्यूचर में कन्वर्ट होके सेल होगा, और जो स्पॉट में सेल होगा वो फ्यूचर में बाई होगा। तो यहाँ पर 3 मंथ फॉरवर्ड डीएम सेल है, तो स्पॉट डीएम क्या होगा, बाई होगा, ये हमें पता चला। तो आप देखिए यहाँ पर 3 month forward Canadian dollar पर डीएम, यानी डीएम का 3 महीने का फॉरवर्ड सेल है, तो स्पॉट डीएम का क्या होगा, बाई होगा। तो स्पॉट डीएम का बाई होगा। अब जैसे हमने मनी मार्केट का कवर पढ़ा था, अगर हम बोरो करते किसी भी करेंसी को, फॉरेन करेंसी को, तो उसे बाद में हम सेल करते हैं, है ना, ताकि हम अपने होम करेंसी में आ सके। और अगर हमें इन्वेस्ट करना है तो हम बाई करते हैं। तो यहाँ पर वैसे ही मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ फटाफट से, कि आप स्पॉट में डीएम बाई करोगे, तो डीएम बाई करोगे तो बाई करने के लिए आपको इन्वेस्ट करना है, इसलिए बाई करोगे, तो डीएम हमारा क्या होगा, इन्वेस्ट होगा। और ये भी हमें पता है कि अगर हम स्पॉट डीएम बाई करेंगे तो spot Canadian dollar automatically sell होगा, है ना। और कैनेडियन डॉलर सेल होगा मतलब बोरो होगा, यानी डीएम इन्वेस्ट होगा और कैनेडियन डॉलर बोरो होगा। बस अब ये ध्यान में रखिएगा, मनी मार्केट कवर में मैंने समझाया था जो करेंसी बोरो होता है उसे हम बाद में सेल करते हैं और फिर बाद में अपने होम करेंसी में इन्वेस्ट करते हैं, और जो हमें इन्वेस्ट करना होता है इन्वेस्ट करने के लिए हम बाई करते हैं और फिर हम बाद में बोरो करते हैं। तो आप ये ध्यान रखिएगा, सेल ये फॉरेन करेंसी, ये भी फॉरेन करेंसी है तो होम करेंसी हो गया, ये भी फॉरेन करेंसी, ये भी फॉरेन करेंसी, ये होम करेंसी हो गया। तो इसका तो बात का काम है, इसका लेना देना नहीं है। मतलब अगर आप फॉरेन करेंसी बोरो कर रहे हो तो आप सेल करोगे, इन्वेस्ट कर रहे हो तो बाई करोगे। तो यहाँ पर आप देखिए, जहां पर आपका बाई है वहां इन्वेस्ट होगा, जहां पर आपका सेल है वहां बोरो होगा। तो यहाँ पर आप देखिए डीएम आपका बाई है, तो डीएम बाई है तो डीएम क्या होगा, इन्वेस्ट। कैनेडियन डॉलर आपका सेल है तो बोरो होगा। तो मुझे पता चल गया मुझे बोरो क्या करना है, कैनेडियन डॉलर मुझे बोरो करना है, ये मुझे पता चला। तो यहाँ पर कोई अमाउंट नहीं दिया हुआ कितना आप चेक करोगे ना आर्बिट्राज के लिए, तो हम यहाँ पर आईसीए ने 1000 का बेस पकड़ा, ये ऐसे नोशनल अमाउंट लिया है, तो हम ये मानेंगे हम 1000 बोरो करेंगे, कौन सा करेंसी, डीएम की कैनेडियन डॉलर। डीएम तो हमें इन्वेस्ट करना चाहिए तब फायदा होगा, कैनेडियन डॉलर हमें बोरो करना चाहिए, तो 1000 कैनेडियन डॉलर मैं बोरो करूंगा। अब कैनेडियन डॉलर बोरो करने का रेट क्या है, 2.25% है, तो 1000 कैनेडियन डॉलर मैं बोरो करूंगा एट the rate 2.25%। तो इतना मैं बोरो करूंगा, इसको बोरो करके मैं बाद में इसको सेल करूंगा और होम करेंसी में फिर इन्वेस्ट करूंगा, क्योंकि हमने देखा था डीएम हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, है ना, तो और कैनेडियन डॉलर बोरो करना चाहिए। तो इतना अगर मैं बोरो करूंगा तो फ्यूचर में मुझे इतना चुकाना भी तो पड़ेगा। तो 3 महीने के बाद मुझे कितना चुकाना पड़ेगा, कैनेडियन डॉलर में इतना ब्याज लगता है इंटरेस्ट, तो 3 महीने के बाद मुझे इतना चुकाना पड़ेगा। लेकिन मेरे हाथ में आज कैनेडियन डॉलर कितना आएगा, 1000 आएगा। मैं भिखारी हूँ, मेरे पॉकेट में कुछ नहीं है। मैं एक एक्सचेंज वाले बैंक वाले के पास गया, 1000 कैनेडियन डॉलर मैंने बेचा, सॉरी बोरो किया, 1000 कैनेडियन डॉलर मैंने बोरो किया और बैंक को पूछा कि 3 महीने के बाद कितना देना पड़ेगा। बैंक ने कहा इतना देना पड़ेगा 3 महीने के बाद। मैंने कहा ठीक है, मैं 3 महीने के बाद इतना दे दूंगा। तो आज मेरे जेब में 1000 कैनेडियन डॉलर आया बोरो के, ये वाला नहीं आया, ये तो चुकाना है बाद में। तो इतना कैनेडियन डॉलर मेरे पास है। अब ये कैनेडियन डॉलर मेरे पॉकेट में, तो जो पॉकेट में उसे सेल करूंगा और सेल करके डीएम खरीद लूंगा, है ना। तो ये स्पॉट काम करूंगा। स्पॉट आपका कैनेडियन डॉलर पर डीएम क्या है, 0.665 है। अब यहाँ पर आपका बिड और आस्क नहीं दिया हुआ, एक ही दिया हुआ। तो हमें क्या करना है, हमें कैनेडियन डॉलर बेचना है और डीएम खरीदना है, है ना। तो कैनेडियन डॉलर हमें क्या करना है, बेचना है। आ गया।
ये रहा कैनेडियन डॉलर हमारे पॉकेट में, तो हमें कैनेडियन डॉलर बेचना है, डीएम खरीदना है, तो डीएम खरीदने का रेट क्या होगा, महंगा होगा। तो आप यहाँ पर क्या कीजिए, बिडास के लिए इस 0.665 को मैं बना देता हूँ 0.660/0.665, और ये टिक होगा क्योंकि हमें महंगा वाला में डीएम खरीदना है हमें, और डीएम खरीदने का रेट तो महंगा होगा हमारा, ये हमें पता चला। अब आप देखिए कन्वर्ट करना कैनेडियन डॉलर को, कोट दिया हुआ डीएम का तो डिवाइड होगा, तो 0.665 डिवाइड होगा, इतना डीएम हमारे हाथ में आएगा। अब इस डीएम को हम क्या करेंगे, इन्वेस्ट कर देंगे। इस डीएम को मैं इन्वेस्ट कर दूंगा, इतना डीएम जो मेरे हाथ में है। डीएम इन्वेस्टमेंट करने का रेट कितना है, 1.75% है 3 महीने का। तो डीएम को इन्वेस्ट करूंगा मैं इतने रेट पे, तो मुझे 3 महीने के बाद इतना डीएम रिसीव हो जाएगा, इतना डीएम मेरे पास इनफ्लो आ जाएगा, 3 महीने के बाद रिसीव हो जाएगा मेरा इतना डीएम। अब मैं क्या करूं, अब मुझे याद है मैंने बोला था ना इतना चुकाना पड़ेगा, 1022 पॉइंट कैनेडियन डॉलर चुकाना पड़ेगा, तो इतना खरीदना भी तो पड़ेगा चुकाने के लिए, तो इतना खरीदूंगा यानी 1022 कैनेडियन डॉलर मुझे बाई करना है, और मेरे हाथ में आज कितना डीएम है, इतना डीएम मेरे हाथ में, तो मुझे देखना है इतना कैनेडियन डॉलर चुकाने के लिए मुझे कितना, इतना कैनेडियन डॉलर चुकाने के लिए इतना खरीदना पड़ेगा, और इतना कैनेडियन डॉलर खरीदने के लिए मुझे कितना डीएम की रिक्वायरमेंट होगी। तो यहाँ पर कैनेडियन डॉलर मुझे खरीदना है आज के 3 महीने के बाद, 3 महीने के बाद ये डीएम रिसीव हुआ है, तो 3 महीने के बाद मुझे कैनेडियन डॉलर खरीदना है, तो 3 महीने का रेट तो कोटेड रेट ये रहा है ना। तो कैनेडियन डॉलर खरीदना मतलब डीएम बेचना। अब इसका मैं ले लेता हूँ रेट 0.670/0.680, ऐसे मैंने ले लिया है ना, इसके जगह पे ये रेट है। तो देखिए मुझे डीएम बेचना है इस बार, कैनेडियन डॉलर खरीदना है, कोट दिया हुआ डीएम का, डीएम तो बेचना है, तो ये वाला टिक होगा, ये मुझे पता चला। अब कन्वर्ट करना है किसे, 1022.5 कैनेडियन डॉलर ही तो कन्वर्ट करना है, और कोट दिया हुआ किसका, डीएम का, तो डिवाइड होगा। तो यहाँ पर मुझे पता चलेगा 3 महीने के बाद तो बाई इतना कैनेडियन डॉलर यानी इतना पेबल के लिए इतना बाई करना पड़ेगा, डीएम मुझे कितना सेल करना पड़ेगा, डिवाइडेड बाय 0.670 किया, इतना मेरा डीएम का रिक्वायरमेंट होगा। तो डीएम मैंने कमाया इतना, और ये मेरा क्या हो गया, आउटफ्लो हो गया, ये मेरा आउटफ्लो हो गया यहाँ पर। तो अल्टीमेटली मेरा नेट बेनिफिट इन डीएम कितना हुआ, 3.96 डीएम में मेरा बेनिफिट हुआ। और अगर आप पूछना चाहोगे सर कैनेडियन डॉलर में कितना बेनिफिट हुआ, तो इस डीएम को कैनेडियन डॉलर में कन्वर्ट कर दो, है ना। तो इस डीएम को हम कैनेडियन डॉलर में कन्वर्ट कर देंगे, तो डीएम को क्या करेंगे, बेचेंगे। डीएम को क्या करेंगे, बेचेंगे हम। तो इस डीएम को बेचना है, कैनेडियन डॉलर को खरीदना है, तो डीएम बेचने का रेट क्या होगा, कब, फॉरवर्ड रेट में तो बेचेंगे, तो डीएम बेचने का रेट तो 0.670 होगा, है ना। तो डीएम बेचेंगे 0.670 में, क्योंकि यहाँ पर आप देखिए, रुक जाइए, ये डीएम मेरे हाथ में, मुझे कैनेडियन डॉलर चाहिए तो डीएम इतना बेचूंगा मैं, है ना, और 0.670 डीएम बेचने का रेट मेरा पड़ेगा। अब देखिए डीएम को कन्वर्ट करना है, कोड भी डीएम का दिया हुआ है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा और मेरा ये आंसर आ जाएगा। तो मैंने दोनों में बेनिफिट बताया, आईसीए ने हालांकि बस कैनेडियन डॉलर में बेनिफिट बताया, मैंने दोनों करेंसी में आपको बेनिफिट बता दिया। तो यहाँ पर I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया। अब मैं आपको बस क्रक्स देता हूँ, आपको पहले क्या करना है, दो कंट्री के इंटरेस्ट रेट से फॉरवर्ड प्रीमियम निकालना है, वो फॉरवर्ड प्रीमियम या डिस्काउंट स्पॉट रेट पे लगेगा तो थ्योरेटिकल रेट आ जाएगा। उस थ्योरेटिकल रेट को आप कोटेशन से कंपेयर करोगे, तो कोटेशन से कंपेयर करोगे तो कॉस्टलियर है तो पता चलेगा फॉरवर्ड में कॉस्टलियर है, तो फॉरवर्ड में हम सेल करेंगे यानी स्पॉट में बाई करेंगे उस करेंसी को, और जिस करेंसी को स्पॉट में बाई करेंगे उसका इन्वेस्टमेंट होगा, बाई का इन्वेस्टमेंट के साथ ताल्लुकात है, तो उस करेंसी का इन्वेस्टमेंट होगा तो दूसरी करेंसी का बोरो होगा, तो उससे हमें पता चलेगा कि किसको बोरो करना है किसको इन्वेस्टमेंट करना है। तो आप आराम से फिर इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे और इस क्वेश्चन को एक बार जरूर से प्रैक्टिस भी कर लीजिएगा, आपका काम बन जाएगा। Thank you so much. Next हम क्वेश्चन नंबर 24 करेंगे और टेस्ट your knowledge से ये क्वेश्चन नंबर 30 है। ये इन्फ्लेशन से रिलेटेड यानी परचेसिंग पावर पैरिटी है, बट इसमें हम आईआरपी वाला कंसेप्ट इंटरेस्ट रेट पैरिटी जो मैंने कंसेप्ट समझाया वो आप लगाओगे तो आराम से आपका ये सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन पढ़ते हैं। इंडिया का इन्फ्लेशन बोला 8% है और यूएसए का इन्फ्लेशन है 4%, तो हम ये कह सकते हैं कि डॉलर का इन्फ्लेशन होगा 4%। अब इसे इंटरेस्ट की तरह समझ सकते हो, यानी 100 रुपया बन जाएगा कितना 104, और आपका रुपया इन्फ्लेशन है 8%, तो 100 रुपीज बन जाएगा 108। तो डॉलर का जबकि कम है तो डॉलर फॉरवर्ड प्रीमियम पे होगा, है ना। ये तो कंसेप्ट वीडियो में भी समझाया था। 4 डिवाइडेड बाय 104, यानी 104 से 108 पे पहुंचाना है ना, तो 4 से बढ़ाना है, वैल्यू वाइज 4 का प्रीमियम है और परसेंटेज 104 से बढ़ाना है, यानी 4 डिवाइडेड बाय 104 इंटू 100, 3.846 परसेंटेज। ये आपका डॉलर का फॉरवर्ड प्रीमियम हो गया। अब देखिए पूछा क्या हमसे, स्पॉट रेट दे दिया हमें, रुपी पर डॉलर है 46। पूछा एक साल के बाद का एक्सपेक्टेड रेट बताओ और 4 साल के बाद का बताओ, बता देंगे। तो 1 ईयर रुपी पर डॉलर क्या होगा, 46 प्लस 3.846 परसेंटेज, कितना आ रहा है 846 परसेंटेज, 47.769। फिर 2 ईयर का कितना होगा, 47.769 प्लस 3.846 परसेंटेज, ये आएगा 49.606। थर्ड ईयर का होगा 49.606 प्लस, क्योंकि हर साल इन्फ्लेशन दोनों का अगर चेंज होता तो आगे जाके कुछ अलग हो सकता था, पर हम मान रहे हर साल इन्फ्लेशन दोनों का ही रहेगा, है ना। इंडिया का 8% और यूएसए का 4%।
846 परसेंटेज, 53.495। तो हमसे ये पूछा गया था, एक हमसे ये पूछा गया था। सिंपल क्वेश्चन है, कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31 नहीं कराने से भी चलता, बस मैं आपको इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि आपको टाइम पीरियड हमेशा ध्यान में देना है, 3 महीने का ही है। तो पाउंड का और डॉलर का इंटरेस्ट रेट दिया हुआ है, हमें पहले 3 महीने का निकालना पड़ेगा क्योंकि ये तो पर एनम है। तो 3/12 करेंगे तो ये रेट आएगा, और इसको 100 के प्रिंसिपल बेस पे लगाओगे तो ये आएगा, है ना। तो अब हमें पता चला डॉलर का इंटरेस्ट रेट कम है तो डॉलर प्रीमियम में रहेगा, तो डॉलर को 100.875 से 101.875 101.875 पे पहुंचाना है, यानी 1 बढ़ाना है, तो 1 प्रीमियम में रहेगा, वैल्यू वाइज तो कहाँ से बढ़ेगा 100.875, तो इतना प्रीमियम का परसेंटेज आएगा। अब पाउंड पर डॉलर दिया हुआ स्पॉट, तो इसमें हम प्रीमियम लगा देंगे तो फॉरवर्ड आ जाएगा हमारा रेट, बस बात खत्म। तो ये आंसर आराम से हो जाता। आप चाहते तो इसको आप जैसे मैं 100 का लेता हूँ, आप चाहो तो इसको ऐसे भी ले सकते हो, 1.875 परसेंटेज को आप 1 के प्रिंसिपल बेस में लगाओगे तो ये आएगा, ये आएगा आपका, और तब आपका यहाँ पर आएगा 1.01875 माइनस 1.00875, 0.01, है ना। तो 0.01 डिवाइड बाय 1.00875 इंटू 100 अगर आप करोगे तो देख लीजिएगा 0.9913 परसेंटेज ही आएगा आपका। और स्पॉट रेट आपका 0.758 है, तो फॉरवर्ड रेट आपका होगा 0.757 प्लस 0.9913 परसेंटेज, यानी 0.7645 आपका ऐसे भी आ सकता है। तो 1 का प्रिंसिपल बेस लो, यहाँ पर मैंने 100 का लिया, बात एक ही है, कोई सा भी करो आपका आंसर सेम ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40 करेंगे क्वेश्चन बैंक से और स्टडी मटेरियल में test of knowledge question number 32 है। Importer request his bank to extend the forward contract, यानी फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट पहले से क्या हुआ था, इंपोर्टर था। अब मेरी बात समझिए, इंपोर्टर होगा तो यानी इसको फॉरेन करेंसी डॉलर पेएबल होगा, गुड्स खरीदा है तो पेएबल है ना, तो डॉलर पेएबल होगा तो डॉलर खरीद के देगा, तो डॉलर बाई करना होगा। इसने डॉलर फॉरवर्ड बाई किया था पहले, ये फॉरवर्ड में इसे चुकाना था, डॉलर फॉरवर्ड बाई किया था। अब ये एक्सटेंड कराना चाहता है, तो मेरी बात समझिए, अगर इसका मान लो डॉलर फॉरवर्ड बाई था क्योंकि इंपोर्टर है, एक्सपोर्टर होता डॉलर फॉरवर्ड सेल होता, तो ये पहले कैंसिल करेगा डॉलर उसी डेट का फॉरवर्ड सेल हो या स्पॉट सेल हो, उसी डेट का कैंसिल करेगा, फिर बाद में नया डॉलर फॉरवर्ड बाई कॉन्ट्रैक्ट करेगा, तब जाके एक्सटेंशन होता है। यानी एक्सटेंशन नाम की कोई चीज़ होती नहीं है, आपको पुराना कैंसिल करना पड़ेगा और नया कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा।
Which is due on 30 October 2010 for a further period of 3 months। तो यानी आपका ये क्या कर रहा है, 30 अक्टूबर को ड्यू था और ये 3 महीने के लिए एक्सटेंड कराना चाहता है। He agrees to pay the required margin money for such extension of the contract। तो देखिए कॉन्ट्रैक्ट रेट दिया हुआ, इस रेट में इसने फॉरवर्ड बाई किया था, ये कॉन्ट्रैक्ट रेट है। तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ डॉलर फॉरवर्ड बाई का कॉन्ट्रैक्ट रेट इसका था रुपीज़ 42.32, है ना। या फिर आप ऐसे यहाँ पर लिख सकते हो बाई था, बाई कॉन्ट्रैक्ट था $20,000 का 42.32 में, ये इसका कॉन्ट्रैक्ट रेट था। अब 30 अक्टूबर को ही रेट दिया हुआ है, मतलब ये जिस दिन इसको बाई करना था उसी दिन ये आया, समझ रहे हो। 30 अक्टूबर को ही इसका था, एग्जीक्यूट करने वाला दिन ही ये आया और कैंसिल करना चाहता है, तो स्पॉट सेल करके कैंसिल करेगा। तो डॉलर का कोड दिया हुआ है ये, है ना, रुपी पर डॉलर ही होगा क्योंकि डॉलर बड़ा होता है, डॉलर का ही कोड दिया हुआ है और डॉलर सेल करके कैंसिल करेगा तो 41.5 में। अब देखिए यहाँ पर मार्जिन मनी भी नीचे देखिए लिखा हुआ है, बाइंग और सेलिंग का 0.075%, 0.2%। मेरी बात समझिए, ये जो कॉन्ट्रैक्ट रेट है ना, कॉन्ट्रैक्टेड रेट मतलब इसके अंदर सब कुछ होगा, ये हमने कोटेशन से नहीं निकाला है, ये सीधा कॉन्ट्रैक्टेड रेट दिया हुआ है। जैसे अगर मैं कार खरीदूंगा, 18 लाख की गाड़ी है, सब कुछ मिला के 20 लाख पड़ गए, तो मैं बोलूंगा कॉन्ट्रैक्टेड 20 लाख है ना, मैं 18 लाख नहीं कहूंगा। तो ये इंक्लूसिव ऑफ एवरीथिंग, आप ये समझिए, इंक्लूसिव ऑफ आपका मार्जिन मनी है ये, इसमें मार्जिन है, सब कुछ इंक्लूड है। लेकिन अभी यहाँ पर हम कैंसिल करने के लिए हम 41.5 में सौदा करेंगे, तो इसमें तुम ऐड करेंगे ना मार्जिन मनी, जो भी हमारा खर्चा लगेगा, ऐड या लेस जो भी करना है। तो बाइंग में आउटफ्लो होता है, आउटफ्लो में मार्जिन मनी ऐड होगा, क्योंकि मार्जिन मनी हमेशा आउटफ्लो ही होता है, और सेल में इनफ्लो होता है तो इनफ्लो में मार्जिन मनी लेस होता है। तो आपका ये margin money for buying and selling दिया हुआ है, ये हम मानेंगे कि बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से बाइंग और सेलिंग है मार्जिन मनी जो। तो हम क्या कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, है ना, तो मतलब बैंक बाई कर रहे हैं, तो 0.075% मार्जिन मनी भी लग जाएगा हमारे यहाँ पर। ये बैंक पॉइंट ऑफ व्यू से अब ये समझेगा। तो यहाँ पर 41.5 में सौदा कैंसिल होगा, है ना, तो ये इनफ्लो होगा, सेल करेंगे तो इनफ्लो होगा, इसमें 0.075% मार्जिन मनी माइनस करना पड़ेगा। 41.5 माइनस 0.075%, 41.4688, है ना। तो आपका सेल क्या होगा, $20,000 into 41.468875 minus 42.32, इतना इंटू 20,000, यानी 17022 आ रहा है हमारा।
ये देखिए हमने 41.4688 लिया था, इन्होंने अप्रोक्स 41.4647 बना दिया, ठीक है। और आपका अल्टीमेटली 17,000 डिफरेंस आ रहा है, हमारा है 17,022, तो बस वही राउंड ऑफ का फ़र्क है 17022, ये कैंसलेशन कॉस्ट लग जाएगा हमारा इतना, है ना, क्योंकि इतना में बाई होना था, इतना में सेल होना था, तो सेल का रेट छोटा है, देखिए बाई का रेट बड़ा है, तो मतलब नुकसान होगा, इतना आपका आउटफ्लो होगा, आपको पेमेंट करना पड़ेगा कैंसिल करने के लिए। अब एक्सटेंड कराना चाहते हो तो 30 अक्टूबर को एक्सटेंड कराओगे, मतलब बाई करोगे 3 मंथ्स रेट पे। ये प्रीमियम जो दिया हुआ है ना, मतलब ये फॉरवर्ड प्रीमियम है, तो हम क्या करेंगे, स्पॉट में ऐड कर देंगे, तो 41.52 में हम बाई करेंगे ना, लेकिन ये तो स्पॉट है, हमें 41.52 3 मंथ्स का रेट क्या होगा, 41.52 प्लस 0.93%, यानी 41.52 प्लस 0.93%, ये होगा 41.906 आ रहा है। लेकिन क्या इसमें सौदा होगा? जी नहीं, इसमें भी मार्जिन मनी भी जुड़ेगा, तो बाई करेंगे तो मार्जिन मनी भी तो जुड़ेगा। बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से सेल वाला 0.20, तो इसमें प्लस 0.20% और जुड़ जाएगा, ये आ जाएगा 41.9899 आ गया। समझ रहे हो? तो दो चीज जोड़ोगे आप, एक तो ये फॉरवर्ड रेट है, फॉरवर्ड रेट के लिए प्लस किया मैंने ये, है ना, और आपका अगर माइनस तब होता है जब डिस्काउंट लिखा हुआ रहता, और दूसरा मैंने क्या किया, मार्जिन मनी जोड़ा, तो 41.9899 ये भी हमारा आंसर आ चुका है। तो मैंने फटाफट रिवाइज करा है आपको ये क्वेश्चन भी, I hope आपका क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट हम एक और अच्छा क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन नंबर 37 सरप्लस फंड का ये क्वेश्चन है, और ये प्रैक्टिस मैनुअल में आपको दिखेगा, आपके स्टडी मटेरियल में क्वेश्चन नहीं है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। Suppose you are a treasurer of XYZ PLC in the UK। XYZ का दो सब्सिडरी है, ओवरसीज सब्सिडरी, एक एम्स्टर्डम में है और दूसरा स्विट्जरलैंड में है, है ना। और आप कहाँ पर हो? यूके में हो, मतलब आप यूके में हो और आपकी दो सब्सिडरी, एक एम्स्टर्डम और एक स्विट्जरलैंड में। The Dutch subsidiary has surplus euro in the amount of 725 lakh, 7,25,000, which it does not need for the next 3 months. 3 महीने के लिए इसके पास सरप्लस पड़ा हुआ है। डच सब्सिडरी जो है उसके पास 7,25,000 क्या पड़ा हुआ है, यूरो सरप्लस में पड़ा हुआ है। फिर आगे, but which will be needed at the end of that period. The Swiss subsidiary has the surplus fund of Swiss franc in the amount of 998077 that again it will need on day 91। यहाँ पर देखिए डे बताया, 91 डेज बताया, तो हम इसको कोशिश करेंगे डेज में ही सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और XYZ PLC जो कि यूके में हमें पता है, है ना, उसकी अपनी नेट बैलेंस है पाउंड 75,000, जिसे इसे पूरा फोरसेबल फ्यूचर तक नीड नहीं है, पर फिलहाल हम 3 महीने का ही हिसाब करेंगे, तीनों में 3 महीने का हिसाब करेंगे। तो यहाँ पर देखिए पाउंड 75,000 हमारा खुद का सरप्लस है, दो सब्सिडरी है, एक सब्सिडरी के पास 7,25,000 यूरो सरप्लस में पड़ा हुआ है और दूसरे के पास 998077 स्विस फ्रैंक सरप्लस में पड़ा हुआ है।
जिसे हम CHF भी कहते हैं, ठीक है, जिसे हम CHF कहेंगे। तो आप देख सकते हो ये pound euro CHF, pound euro CHF का रेट दिया हुआ है यहाँ पर। अब क्वेश्चन है क्या बोला, रेट दिया हुआ है स्पॉट रेट, स्पॉट रेट दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर यूरो लिखा हुआ है और ये पाउंड है, मतलब पता है ये क्या, ये पाउंड पर यूरो है। आपको बताया था ना मैंने, पाउंड बड़ा होता है यूरो छोटा होता है। तो देखिए यहाँ पर 0.1 से कम है ना, 1 से कम है, 0.6858 है, तो पाउंड पर यूरो फिट बैठ रहा है यहाँ पर, क्योंकि यूरो छोटा है पाउंड बड़ा है, और पाउंड पर यूरो कोट यूरो का दिया हुआ रहेगा तो 1 से तो वैल्यू कम होगा, और यहाँ पर स्वैप पॉइंट दिया हुआ है तो ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में तो प्लस हो जाएगा, मतलब हम लिख सकते हैं 0.6858, 0.6869, और इसमें क्या होगा 0.0037 हमारा ऐड हो जाएगा, 58 में इधर कितना हो जाएगा 42, 0.68 68 78 88 98 95, और इधर 67 89 99, अच्छा 0.6909 हो जाएगा ये वाला। परफेक्ट। हाँ, फिर नेक्स्ट वाला यहाँ पर देखिए ये CHF बताई दिया, तो ये क्या हो गया, ये CHF पर पाउंड हो गया, और पाउंड बड़ा होता है तो देखिए 1 से ज्यादा ये CHF पर पाउंड, तो ये क्या हो गया 2.3295, 2.3326, और नीचे वाला डिक्रीजिंग ऑर्डर में, ये ध्यान में देना पड़ेगा ना तो दिक्कत हो जाएगी, डिक्रीजिंग ऑर्डर मतलब माइनस करना पड़ेगा। तो आप देखिए 2.3295 माइनस 0.0242, 2.3053, और इधर 2.3326 माइनस 0.0228, 2.3098 होगा। तो ये हमने निकाल लिया यहाँ पर, है ना। अब हम देखते हैं आगे क्या करना है। आगे हमें बोल दिया अलग अलग, देखिए आप 1 लाख तक की लिमिट में आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपको इंटरेस्ट रेट मिलेगा पाउंड में 1% है, इसमें 0.25% हो गया 1/4 है ना, इसमें 0 मिलेगा। और 1 लाख 1 से लेके 5 लाख तक इन्वेस्टमेंट करोगे तो अलग, यानी जितना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट उतना ज़्यादा इंटरेस्ट रेट मिलेगा, अलग अलग का बता दिया गया मैं, है ना। तो अब यहाँ पर देखिए हम यहाँ पर दो चीज़ कर सकते हैं सरप्लस फंड में, हम एक सेंट्रलाइज मैनेजमेंट करते हैं। सेंट्रलाइज मैनेजमेंट मतलब क्या, पहले सारे बाहर की करेंसी को अपने होम करेंसी में कन्वर्ट कर दो और इकट्ठा पैसा लगाओ, that is called, जैसा सेंट्रलाइज एसी होता है ना, एक ही सिंगल एसी होगा, मतलब लोकली आप इन्वेस्टमेंट बोरिंग नहीं करोगे, ये सारे पैसे जाएंगे होम में। तो पहले आपको यूरो को और CHF को पाउंड में कन्वर्ट करना है, फिर इकट्ठा जो पाउंड होगा वो सारे पाउंड को हम लगाएंगे, तो बहुत सारा पाउंड होगा तो इंटरेस्ट भी बहुत सारा मिल सकता है आपको। तो यहाँ पर आप देखिए सेंट्रलाइज मैनेजमेंट, पाउंड 75,000 तो पाउंड ही रहेगा, यूरो 7,25,000 जो हमारे पास सरप्लस है, यूरो 7,25,000, इसको हम कन्वर्ट कर देंगे स्पॉट इनटू पाउंड, है ना। तो हमें यूरो को कन्वर्ट करना है पाउंड में, यानी यूरो को बेचना है पाउंड खरीदना है, पर कोड तो दिया हुआ यूरो का, यूरो बेचना है तो 0.6858 होगा।
है ना, 0.6858 हो गया हमारा। तो यहाँ पर 0.6858 हमें लेना है। और आप देखिए कोड दिया हुआ है यूरो का, कन्वर्ट भी यूरो को करना है तो मल्टीप्लाई, तो 0.6858 से मल्टीप्लाई हो गया, पाउंड इतना हो गया। अब CHF की बात करते हैं। तो CHF देखिए कोड दिया हुआ है पाउंड का, आपको कन्वर्ट करना है CHF को इंटू पाउंड, यानी CHF बेचना है पाउंड खरीदना है। मेरे पास इतना CHF, इसको बेच के पाउंड खरीदूंगा, तो पाउंड खरीदना है, कोड पाउंड का दिया हुआ है तो महंगा वाला होगा, स्पॉट 2.3326 स्पॉट कर रहे हैं ये काम, ये वाला होगा। अब देखिए कन्वर्ट करना है CHF को, कोड दिया हुआ पाउंड का तो डिवाइड होगा, तो 2.3326 डिवाइड हो गया ये रहा। तो पहले खरीदने बेचने का काम कर लो, फिर कन्वर्सन आ गया हमारा ये वाला। तो ये सारा तीनों को अब हम इकट्ठा कर देंगे। देखिए 10 लाख से ज्यादा हो रहा है, और अगर 10 लाख से ज्यादा होगा तो पाउंड में आपको ये रेट मिलेगा। हाँ, हालांकि इसमें हम 91 डेज लगाएंगे, 91/365 लगाएंगे। तो आप देखिए हम इतने सारे पैसे को 5.375% में इन्वेस्ट कर देंगे 91 डेज के लिए, तो हमारा इतना इंटरेस्ट हमें मिलेगा। तो टोटल अमाउंट इन पाउंड हो जाएगा आफ्टर 91 डेज। ये तो पाउंड पहले से है ही इन्वेस्ट किया हुआ, और इस पे इंटरेस्ट इतना मिल जाएगा, तो हमारा इतना आ जाएगा पाउंड 91 डेज के बाद। तो ये तो सेंट्रलाइज मैनेजमेंट हो गया, जहां पर हमारे पास इतना पाउंड आएगा after a period of 91 days. अब हम देखते हैं डिसेंट्रलाइज मैनेजमेंट। यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबको कहेंगे अब अपने अपने घर पे लोकली इन्वेस्टमेंट करो और 3 महीने के बाद बताओ आपके पास कितना कितना पैसा बचा हुआ है, और वो सारे पैसे को फिर हम पाउंड में कन्वर्ट करके चेक करेंगे और हम देखेंगे कौन सा बेटर है। मतलब हम चेक कर रहे हैं सेंट्रलाइज बेटर है कि लोकल इन्वेस्टमेंट बोरिंग बेटर है। तो देखिए पाउंड 75,000 है, वो अपना घर पे अपना इन्वेस्टमेंट करेगा, तो पाउंड 75,000 को इन्वेस्टमेंट करने का रेट क्या मिलेगा, इसमें फॉल करते हैं 1% 91 डेज के लिए। देखिए 1% 91 डेज का आप लोगे तो इतना आएगा, 1% इंटू 91/365 करोगे ना तो 75,000 में हमें इतना परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, हमारा इतना पाउंड बनेगा। यूरो को हम इन्वेस्टमेंट करेंगे 7,25,000, इस पे फॉल करेगा ये। यूरो का रेट ये रहा 2% 91 डेज के लिए। तो देखिए यूरो आप 2% 91 डेज का आप चेक कर लीजिएगा, इतना ही आएगा कैलकुलेटर में, आप देख लीजिएगा। ठीक है, 91/365 करके दिखाई देता हूँ, 2 इंटू 91 डिवाइडेड 365 0.49863, सही है, परफेक्ट है। तो ये आप इसको इतना यूरो 91 डेज के बाद बनेगा, यानी यूरो में इन्वेस्टमेंट हो रहा है या पाउंड में इन्वेस्टमेंट हो रहा है, और ये CHF वाला CHF में इन्वेस्टमेंट करेगा। 998 है तो ये इसमें फॉल करेगा, ये भी 999 लाख समथिंग है ना, यानी 0.5% मिलेगा, 91 डेज का और कम हो जाएगा। तो 0.5% 91 डेज का देख लो, 0.5 इंटू 91 डिवाइडेड 365 0.124657 आ रहा है, ये रहा, इतना परसेंट आएगा, तो इतना CHF हो गया। तो 91 डेज के बाद हमारे पास इतना पाउंड है, इतना यूरो है, इतना CHF है। तो क्या इस बार इन्होंने अपने अपने घर पे इन्वेस्टमेंट किया? जी हाँ। अब हम क्या करेंगे, पाउंड को तो पाउंड में रहने देंगे, यूरो और CHF को कन्वर्ट कर देंगे। कब? 91 डेज वाले रेट से कन्वर्ट करेंगे। तो यूरो को कन्वर्ट करना इंटू पाउंड, यूरो को कन्वर्ट करना है इंटू पाउंड, कौन सा वाला रेट में, 91 डेज वाले रेट में। तो यूरो को बेचना है पाउंड में, पाउंड खरीदना है, यूरो कन्वर्ट कर रहे हैं ना, यूरो बेचेंगे पाउंड खरीदेंगे, यूरो का कोड दिया हुआ है, यूरो बेचना है तो ये वाला होगा 91 डेज बाद, है ना। अब देखिए यूरो को कन्वर्ट करना है और पाउंड में कन्वर्ट करना है यूरो को, तो यूरो बेचना है ये रेट हो गया, और यूरो का कोड दिया हुआ है, यूरो ही कन्वर्ट करना नहीं, मल्टीप्लाई 0.6895 मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये देखिए 0.6895 मल्टीप्लाई हुआ, पाउंड इतना आ गया हमारे पास। अब CHF ये रहा, CHF को भी पाउंड में कन्वर्ट करेंगे, तो CHF को पाउंड में कन्वर्ट करेंगे, CHF बेचेंगे पाउंड खरीदेंगे। पाउंड खरीदना है तो 91 डेज बाद ये वाला पाउंड खरीदने का रेट महंगा होगा, 2.3098 होगा, 2.3098। अब CHF है, कन्वर्ट करेंगे CHF code दिया हुआ पाउंड तो डिवाइड 2.3098 डिवाइड, तो ये इतना पाउंड आ गया। तो टोटल हमारे पास इतना पाउंड हो जाता है। तो आप देखिए कहाँ ज्यादा पाउंड हो रहा है, सेंट्रलाइज मैनेजमेंट में ज्यादा पाउंड हो रहा है 1013488 की डिसेंट्रलाइज में, डिसेंट्रलाइज में कम हो रहा है, इसमें ज्यादा हो रहा है। कितना ज्यादा हो रहा है, दोनों का डिफरेंस 3277.53। हम अगर सेंट्रलाइज मैनेजमेंट में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हमारा फायदा होगा। तो क्वेश्चन ने क्या पूछा, what is the advantage of swapping euro and Swiss franc into sterling. तो ये बोल ही रहा है कि euro Swiss franc into sterling यानी पाउंड, स्टर्लिंग मतलब पाउंड होता है, पाउंड में कन्वर्ट करने का क्या एडवांटेज है तो हम बता देंगे। पाउंड में कन्वर्ट करके पैसा इन्वेस्ट करने से हमारा इतना ज्यादा हमें कमाई मिलेगी। तो that's it, ये क्वेश्चन भी खत्म हमारा। सो क्वेश्चन नंबर 33 अब हम डिस्कस करेंगे एंड आपके स्टडी मटेरियल में test your knowledge question number 49 है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आने का भी चांसेस रहता है, पहले भी आया हुआ है एंड अच्छे से करते हैं, मतलब फटाफट रिवाइज करते हैं। Your bank's London office has surplus fund to the extent of $5 lakh, यानी आपके पास $5 लाख सरप्लस फंड पड़ा हुआ है। तो जब हमारे पास सरप्लस फंड पड़ा हुआ रहता है ना, 3 महीने के लिए सरप्लस फंड पड़ा हुआ है, तो हम इसे इन्वेस्ट कर सकते हैं कहीं, ताकि हम उससे कमाई कर लें, है ना। घर में पड़ा पड़ा पैसा थोड़ा तो सड़ते रहेगा, उसको इन्वेस्टमेंट करो कहीं। तो यहाँ पर लेकिन कंपनी के पास जो सरप्लस फंड पड़ा हुआ है, इसमें कंपनी का सालाना 4% का इंटरेस्ट भी लगता है। अब बोलोगे सर इंटरेस्ट लगता है तो सरप्लस का आएगा, इंटरेस्ट लगता है मतलब ठीक है, फिर भी है हमारे पास, हमें बैंक से 4% में मिल रहा है, अब हम कहीं और तो ज्यादा परसेंट कमा सकते हैं, क्या पता। तो वही हम चेक करेंगे कि अगर हमारे बाहर ज्यादा कमाई हो जाएगा तो हम 4% के अलावा भी कुछ बचा के घर लेके जा सकते हैं। It proposes to invest these funds in London, New York और Frankfurt and obtain the best yield without any exchange risk to the bank. तो इसके पास 3 ऑप्शन है, ये लंदन में इन्वेस्टमेंट कर सकता है, लंदन में पाउंड चलते हैं, पाउंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ये न्यूयॉर्क में इन्वेस्टमेंट कर सकता है, न्यूयॉर्क में डॉलर चलता है, ये फ्रैंकफर्ट में इन्वेस्टमेंट कर सकता है, यहाँ पर यूरो चलता है। तो ये इन तीनों में इन्वेस्टमेंट कर सकता है चाहे तो, है ना। और इंटरेस्ट रेट दिया हुआ है 5%, 8%, 3%। अब जबकि 3 महीने के लिए सरप्लस फंड है तो हम 3 महीने के लिए इन्वेस्टमेंट करेंगे, उससे ज़्यादा तो नहीं करेंगे। तो 3 महीने का इंटरेस्ट रेट कितना मिलेगा हमें, 1.25% मिलेगा 3 मंथ्स का, और इधर मिलेगा 2% 3 मंथ्स का, और इधर मिलेगा 0.75% 3 मंथ्स का। ये हमें इंटरेस्ट रेट मिलेगा, है ना, अगर हम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो। अब आगे हमें एक्सचेंज रेट दे दिया अलग अलग, लंदन ऑन न्यूयॉर्क। आप ये देखिएगा कि लंदन ऑन न्यूयॉर्क लिखा हुआ है कि न्यूयॉर्क ऑन लंदन लिखा हुआ है। अदरवाइज आप ऐसे भी समझ जाएगा, देखिए न्यूयॉर्क में चलता है डॉलर और लंदन में चलता है पाउंड। पाउंड बड़ा होता है, डॉलर छोटा होता है, तो ये कभी भी पाउंड पर डॉलर नहीं होगा, है ना। ये जो स्पॉट रेट दिया हुआ है, क्योंकि 1 पॉइंट से शुरुआत है, अगर 1 से नीचे से शुरुआत होता तब फिर भी हम कह सकते हैं पाउंड पर डॉलर होगा, लेकिन 1 से ज्यादा है तो मतलब ये कभी भी पाउंड पर डॉलर नहीं होगा, ये डॉलर पर पाउंड होगा। मतलब 1 पाउंड इक्वल 1.535 डॉलर, क्योंकि पाउंड स्ट्रॉन्ग है, है ना। तो यहाँ पर 1 पाउंड, लेकिन आप एग्जाम के लिए ये हमेशा समझ लीजिएगा कि कोटेशन उसका दिया हुआ है जहां का पहले वाला जो वर्ड जहां पर है लंदन ऑन न्यूयॉर्क बोला है तो मतलब लंदन का कोटेशन दिया हुआ है, यानी डॉलर पर पाउंड की बात कर रहे हैं। आप ये समझ जाएगा, अगर दूसरा कोटेशन दिया हुआ रहेगा एग्जाम में तो ये ध्यान में रखिएगा। फिर यहाँ पर भी देखिए लंदन पहले लिखा हुआ है तो लंदन में क्या चलता है पाउंड, तो ये पाउंड का कोटेशन है, मतलब यूरो पर पाउंड का कोटेशन। तो स्पॉट डॉलर पर पाउंड दिया हुआ है, 1 मंथ का आपका दिया हुआ है स्वैप पॉइंट्स, तो 1 मंथ का स्वैप पॉइंट्स ये इंक्रीजिंग ऑर्डर पे हम ऐड कर देंगे 5365, एंड इधर आ गया 1.5408 होगा, 1.5390 और 18 कर देंगे। फिर वापस से 1.5350 स्पॉट से ऐड करना हमेशा, 5380 होगा और इधर 1.5425 हो जाएगा ये, ठीक है। एंड फिर ये वाला 1.5430 होगा, 80, सारे इंक्रीजिंग ऑर्डर में प्लस हो जाएंगे, डिक्रीजिंग ऑर्डर होता तो माइनस होता। एंड यहाँ पर 1.5475 ये हमने निकाली ऐड करके और कुछ नहीं किया। इधर भी 1.8260, 1.8290, एंड इसमें 60 55 है, डिक्रीजिंग ऑर्डर है तो क्या होगा, माइनस होगा 1.8200 और इधर आ जाएगा 1.8235। फिर ये वाला 95 आपका माइनस होगा, स्पॉट से माइनस करना, 1.8165 होगा, 95 माइनस करने पर आते ही है, एंड 1.8200, 90 में 90 माइनस हो गया। फिर ये भी डिक्रीजिंग ऑर्डर है, 1.8260, 1.8115 होगा और 1.8290, 1.8150।
ये हमने निकाल लिया। अब पूछा क्या है, at which centre will the investment be made and what will be the net gain. तो हम अलग अलग जगह इन्वेस्टमेंट करके देखेंगे। तो पहले चलो हम क्या करते हैं, पहले लंदन में इन्वेस्टमेंट करने का सोचते हैं, लंदन में करके देखेंगे। तो अब देखिए यहाँ पर मेरे पास 5 लाख डॉलर है। 5 लाख डॉलर को मैं क्या करूंगा, 5 लाख डॉलर मेरे पास हैंड में, मैं इसे लंदन में इन्वेस्टमेंट करना चाहूंगा तो मुझे पहले डॉलर को पाउंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो डॉलर को बेचेंगे, जो हाथ में उसे बेचते हैं, और पाउंड खरीद लेंगे। जो मेरे पॉकेट में उसे बेचता हूँ, तो डॉलर मेरे पॉकेट में, तो इसे मैं बेच सकता हूँ, है ना। जब हमारे पॉकेट में रुपये होते हैं हम रुपये को बेच देते हैं, और जो हमें खरीदने होता है पाव भाजी वगैरह जो भी खरीदना होता है हम खरीद लेते हैं। वैसे यहाँ पर हमारे हाथ में डॉलर है, हम डॉलर को बेच देंगे और पाउंड हम खरीद लेंगे, है ना। अब फिर क्या करेंगे, ये डॉलर 5 लाख को कन्वर्ट कर देंगे इंटू पाउंड। तो डॉलर को कन्वर्ट कर देंगे इंटू पाउंड। अब मैं पाउंड डॉलर इन सब का ये सब मैं नहीं सिखाने वाला, ये आपको अच्छे से आता है। तो डॉलर को पाउंड में कन्वर्ट करना, कोटेशन दिया हुआ है पाउंड का और कन्वर्ट करना डॉलर, तो क्या होगा, ऑब्वियसली डिवाइड होगा। और आपको कोटेशन का वो भी बता देता हूँ। अब यहाँ पर ये कन्वर्ट कर रहे हैं हम स्पॉट, तो स्पॉट रेट लेंगे, डॉलर पर पाउंड का स्पॉट रेट ये रहा। अब डॉलर बेच रहे पाउंड खरीद रहे, नहीं पाउंड हम, हाँ डॉलर हाथ में था, डॉलर बेच रहे पाउंड खरीद रहे, तो ये वाला रेट होगा। पाउंड खरीद रहे, पाउंड का कोड दिया तो 1.5390 होगा। और डॉलर को कन्वर्ट करना है तो क्या होगा, डिवाइड होगा। ये स्टार्टिंग में ऑलरेडी बताया हुआ आपको। तो आपका इतना पाउंड हो जाएगा। अब ये पाउंड जो मेरे पास आज स्पॉट है, इसे मैं 3 महीने के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकता हूँ। रेट है मेरा 3 महीने का 1.25%। तो 3 महीने के लिए इन्वेस्टमेंट कर दूंगा तो मेरा इतना पाउंड बन जाएगा, इतना पाउंड मेरे पास आ जाएगा। अब मुझे डॉलर चुकाना भी तो है, क्योंकि मेरा 5 लाख डॉलर, तो मुझे देखना है मेरा गेन नेट कितना हुआ है। तो देखिए एक तो डॉलर 5 लाख मुझे चुकाना है जिस लोकल बैंक से मैंने लिया हुआ है, और वो मेरे से 4% इंटरेस्ट भी तो लेते हैं, तो 3 महीने का 1% होगा, तो 5 लाख प्लस 1% यानी डॉलर 5,05,000 मुझे चुकाना है। देखा जाए तो इन एवरी केस मुझे डॉलर 5,05,000 चुकाना है, क्योंकि सरप्लस फंड इतना और इसमें मेरा कॉस्ट लग रहा है 1% 3 महीने का, तो डॉलर 5 लाख प्लस 1% 3 महीने का इंटरेस्ट के साथ डॉलर 5,05,000 मुझे चुकाना है। तो अब मैं क्या करूंगा, मेरे पास इतना सारा पाउंड है, है ना, कितना सारा पाउंड है मेरे पास, 328947.35 मेरे पास पाउंड है। तो इस पाउंड में से मैं इतना पाउंड बेच दूंगा कि मुझे 5,05,000 डॉलर खरीद सकूं मैं, क्योंकि मुझे 5,05,000 डॉलर चुकाने के लिए चाहिए। तो यहाँ पर आप समझिए, मुझे यहाँ पर मेनली बाई करना है डॉलर 5,05,000, ये मुझे बाई करना है, आपको ये समझना है, है ना। कब बाई करना है, आज की 3 महीने के बाद, 3 महीने के बाद मुझे बाई करना है, 3 महीने के बाद मुझे चुकाना है। तो 3 महीने के बाद मुझे डॉलर खरीदना है, ये रहा 3 महीने का रेट। तो पाउंड का कोटेशन दिया हुआ है, डॉलर खरीदना मतलब पाउंड बेचना है, पाउंड बेचना है, पाउंड बेचेंगे इस रेट पे 1.5430 पे, है ना। और कन्वर्ट करना है किसको, रेट पता चल गया 1.5430 है ना, और कन्वर्ट करना है किसको, डॉलर को, कोड दिया हुआ है पाउंड का, तो क्या होगा, डिवाइड। तो आप देखिए 1.5430 से डिवाइड हो गया, तो हमें पता चल गया इतना पाउंड रिक्वायरमेंट होगा, मतलब 5,05,000 डॉलर खरीदने के लिए इतना पाउंड का रिक्वायरमेंट होगा। तो हमारे पास पाउंड इतना है और इतना पाउंड हमारा चला जाएगा 5,05,000 डॉलर खरीदने के लिए, तो बचा कितना, इतना। तो ये हमारा बेनिफिट है यहाँ पर। तो हमने लंदन वाला कर लिया। अब दूसरा न्यूयॉर्क वाला, न्यूयॉर्क डॉलर डॉलर में रहेगा। तो आप देखिए 5 लाख डॉलर मेरे पास है, इतना मुझे चुकाना पड़ेगा बाद में, वो तो मुझे पता है। 5 लाख डॉलर मेरे पास है, मैं इसे डॉलर को कन्वर्ट नहीं करूंगा क्योंकि मुझे डॉलर में इन्वेस्ट करना है, तो सीधा मैं डॉलर में इन्वेस्ट कर सकता हूँ 2% इंटरेस्ट पे। तो देखिए 5 लाख डॉलर हाथ में, मैं इसे इन्वेस्ट कर सकता हूँ 2% पे 3 महीने के लिए, तो मेरे पास डॉलर 5,10,000 हो जाएगा। अब इसी 5,10,000 डॉलर से मैं 5,05,000 जो मुझे चुकाना है डॉलर इन एवरी केस, ये मैं चुका दूंगा। तो 5,05,000 डॉलर मैं चुका दूंगा, मेरा नेट बेनिफिट कितना है डॉलर पे, पर मुझे चाहिए पाउंड पे बेनिफिट, क्योंकि मेरा लंदन का ऑफिस है, हमारे यहाँ पर पाउंड चलते हैं, तो मैं पाउंड में गेन चाहिए। और यहाँ पर लिखा हुआ भी है टू the nearest pound, आप गेन बताइए, हमें बोला भी है क्वेश्चन है पाउंड में गेन बताना। तो देखिए डॉलर 5,000 हमारे हाथ में अब है, ये कब है, 3 महीने के बाद है ये, है ना। इंटरेस्ट मिला, इंटरेस्ट के साथ 3 महीने के बाद ये मिला, ये 3 महीने के बाद है, तो 3 महीने के बाद आपका नेट बेनिफिट आएगा। तो 3 महीने के बाद जो नेट बेनिफिट आएगा इसको पाउंड में कन्वर्ट कर देंगे। तो डॉलर हाथ में, डॉलर बेचेंगे और पाउंड खरीदेंगे। 3 महीने के बाद का रेट ये रहा, डॉलर बेचना है पाउंड खरीदना है, पाउंड का कोट है पाउंड खरीदना है तो महंगा 1.5475, और कन्वर्ट करना है डॉलर को, पर कोट है पाउंड का तो डिवाइड होगा। तो देखिए 5000 डिवाइड बाय 1.5475, मैं फटाफट रिवाइज करा रहा हूँ, 0.323 है, पाउंड 3231 का नेट बेनिफिट है। अब नेक्स्ट पॉइंट नंबर सी, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको आप एक बार प्रैक्टिस जरूर से करके जाइएगा एग्जाम के लिए, बाकी दो में तो प्रैक्टिस नहीं करने से चलते हैं। ये आपका एक मास्टर हो गया, मास्टर की तरह ही है, आप मास्टर पार्ट समझ सकते हो। ये आपका टेस्ट लेगा बिडास को और कन्वर्सन का। तो चलिए तीसरा वाला में हम क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे जिसपे हमें 0.75% मिलेगा। तो इन्वेस्टमेंट इन न्यूयॉर्क, सबसे पहले $5000 हमारे हाथ में, डॉलर को हम कन्वर्ट, अच्छा ये तो ये वाला फ्रैंकफर्ट, $5000 हमारे हाथ में, डॉलर को पहले कन्वर्ट किया जाएगा इनटू यूरो, यूरो में कन्वर्ट करना है। तो देखिए सीधा डॉलर को मैं यूरो में कन्वर्ट कर सकता हूँ क्या नहीं कर सकता, क्योंकि काउंट पाउंड यूरो पर पाउंड दिया हुआ है। तो पहले मुझे डॉलर को कन्वर्ट करना है यूरो में, पर डॉलर पर यूरो या यूरो पर डॉलर का रेट नहीं दिया हुआ है, तो पहले डॉलर को पाउंड में कन्वर्ट करूंगा स्पॉट, और फिर पाउंड को यूरो में कन्वर्ट करूंगा। तो आप समझिए मेरे पॉकेट में भी क्या डॉलर, तो डॉलर को बेचूंगा और पाउंड खरीदूंगा। तो पाउंड खरीदने का रेट है, पाउंड का कोटेशन दिया हुआ है, तो पाउंड खरीदने का रेट महंगा होगा।
है ना, यानी ये वाला होगा। तो मैंने टिक का काम किया 1.5390, एक ये वाला होगा पाउंड। अब पाउंड मेरे पॉकेट में है, पाउंड को बेच के यूरो खरीदूंगा। डॉलर था, डॉलर को बेच के पाउंड खरीद के पाउंड पॉकेट में डाल दिया। अब पाउंड मेरे पॉकेट में, पाउंड को बेच के मैं यूरो खरीदूंगा। तो पाउंड को बेचना है और यूरो खरीदना है, पाउंड का कोटेशन दिया हुआ है, पाउंड बेचना है, है ना, जिसका कोटेशन दिया वो बेचना होता है, तो बिड ये वाला होगा। तो ये हमें पता चल चुका है, तो हमें ये रेट्स पता चल चुका है दोनों कौन सा कौन सा रेट्स होगा। अब क्या करना है, कन्वर्सन करना है, किसको, $5000 को कन्वर्ट करना है। तो डॉलर देखिए कहाँ पर है, ऊपर है, तो डॉलर कन्वर्ट करना है, कोड दिया हुआ है पाउंड का, तो डिवाइड होगा, ये 1.5390 डिवाइड होगा। तो जैसे ही मैं 1.5390 से डिवाइड कर दूंगा, ये एंटायर बन जाएगा क्या, पाउंड। डॉलर था बन जाएगा पाउंड, तो ये एंटायर अब पाउंड बन चुका है। अब नीचे क्या करेंगे, इस पाउंड को कन्वर्ट करेंगे, ये पाउंड बन चुका है, इसे कन्वर्ट करेंगे यूरो में। तो नीचे देखिए पाउंड को कन्वर्ट करना है इनटू यूरो, कोड दिया हुआ है पाउंड का, पर कन्वर्ट करना है यूरो को, तो डिवाइड होगा कि मल्टीप्लाई होगा? वापस से गलत बोल रहा हूं मैं, कोड दिया हुआ है पाउंड का और पाउंड को ही कन्वर्ट करना है, क्योंकि ये तो पूरा पाउंड बन गया ना डॉलर से, पाउंड को ही कन्वर्ट करना है और कोड दिया हुआ है पाउंड का, तो क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा, 1.8260, है ना। फिर से एक बार रिपीट कर देना, थोड़ा इंपॉर्टेंट है इसलिए कि आप देखिए यहाँ पर मेरे पॉकेट में डॉलर है, डॉलर से पाउंड खरीदूंगा, पाउंड खरीदना है, पाउंड का कोट है यानी महंगा। फिर बाद में अब मैं पाउंड से यूरो खरीदूंगा, तो पाउंड से यूरो खरीदूंगा मतलब पाउंड बेचूंगा यूरो खरीदूंगा, पाउंड बेचने का रेट है सस्ता होगा, जिसका कोड दिया खरीदना महंगा बेचना सस्ता। तो टिकिंग का काम कर लिया मैंने, जैसे मैंने इनिशियली सिखाया। अब हम क्या करेंगे, कन्वर्सन। तो डॉलर को कन्वर्ट करना है पहले पाउंड में, क्योंकि $5000 को पहले कन्वर्ट करना है। तो डॉलर को पाउंड में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कोड दिया हुआ पाउंड का कन्वर्ट करना है डॉलर को, यानी पाउंड का कोट है पर पाउंड को कन्वर्ट नहीं करना डॉलर को, तो डिवाइड होगा, डिवाइड करते ही पाउंड बन जाएगा। अब पाउंड का कोड दिया हुआ पाउंड ही कन्वर्ट करना है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये देखिए इसका जो आंसर आएगा वही मैंने नीचे लिखा हुआ है। परफेक्ट, हाँ परफेक्ट। तो हमारे हाथ में आ जाएगा क्या, इतना यूरो हमारे हाथ में आ जाएगा। अब ये यूरो को हम 3 महीने के लिए इन्वेस्टमेंट कर देंगे और हमें इंटरेस्ट मिलेगा 0.75% का। तो इतना यूरो हमारे हाथ में 3 महीने के बाद आ जाएगा। अब इतना यूरो तो हमारे हाथ में 3 महीने के बाद आ जाएगा। अब हमें क्या चाहिए, हमें इससे डॉलर 5,05,000 चुकाना भी है, और दूसरी बात हमें यूरो, बाकी सारे यूरो को पाउंड में कन्वर्ट करना है। मतलब इस यूरो से आपको 5,05,000 डॉलर चुकाना भी तो है, ठीक है। और जो रिमेनिंग बचेगा आपके पास यूरो, उससे आप पाउंड को कन्वर्ट करोगे, ये हमें पता चला। अब मेरी बात सुनिए जरा, आप क्या यूरो से सीधा डॉलर खरीद सकते हो?
क्या मैं यूरो से सीधा डॉलर खरीद सकता हूँ? नहीं, मुझे पहले यूरो से पाउंड खरीदना पड़ेगा, फिर पाउंड से मुझे डॉलर खरीदना पड़ेगा। अब मुझे ये पता है कि इसी यूरो से मुझे डॉलर का रास्ता तय करना है और रिमेनिंग वाला को पाउंड में कन्वर्ट करना है। तो एक काम करते हैं ना, पहले सारे यूरो को पाउंड में कन्वर्ट कर लेते हैं, सारे के सारे यूरो को पाउंड में कन्वर्ट कर लो। उसके बाद में आप देख लो कि कितना पाउंड चाहिए 5,05,000 डॉलर खरीदने के लिए, उतना से आप पाउंड से डॉलर खरीद लो, बाकी पाउंड आपके घर पे, क्योंकि रास्ता एक ही है। अब मेरा फ्रेंड उसी रास्ते में जा रहा है तो मैं बोलूंगा ठीक है चल मैं तुझे आधे रास्ते तेरा जगह पे छोड़ दूंगा, तो वही चीज है यहाँ पर, मैं उसे छोड़ दूंगा रास्ते पे। तो यहाँ पर अब देखिए मैं क्या करूंगा, पहले इस यूरो को, एंटायर यूरो को पाउंड में कन्वर्ट कर दूंगा। तो इस यूरो को बेचूंगा, 3 महीने के बाद पाउंड खरीदूंगा। तो 3 महीने के बाद मुझे यूरो को यहाँ पर 3 महीने के बाद मुझे यूरो बेचना है, पाउंड खरीदना है, क्योंकि यूरो मेरे पॉकेट में, यूरो बेचूंगा पाउंड खरीदूंगा, पाउंड खरीदना है, पाउंड का कोड दिया हुआ यानी महंगा वाला, यानी 1.8150। अब देखिए कन्वर्ट करना यूरो को, पर कोड दिया हुआ है पाउंड का, तो क्या होगा, डिवाइड, तो डिवाइड बाय 1.8150 करते ही मेरा ये पाउंड आ जाएगा इतना, इतना पाउंड मेरे हाथ में 3 महीने के बाद। अब हमें डॉलर 5,05,000 खरीदने के लिए कितना पाउंड चाहिए पहले से निकाला हुआ है। देखिए पहले पिछले वाले क्वेश्चन में हमने ऑलरेडी निकाला था कि डॉलर 5,05,000 के लिए हमें इतना पाउंड का रिक्वायरमेंट है। तो फिर से मेहनत करना तो कर सकते हो, अदरवाइज पुराना से देख लो कि 5,05,000 के लिए हमें इतना पाउंड चाहिए था, 327284। तो हमारे हाथ में जो पाउंड है इतना, इसमें से 327384 हम माइनस कर रहे टू बाई डॉलर 5,000, डॉलर 5,05,000, इतना हमें चुकाना है ना, इतना बाई करने के लिए इतना पाउंड हम सेल कर देंगे, तो रिमेनिंग पाउंड हमारे हाथ में इतना बचेगा। तो कंक्लूजन आया, अलग अलग सिचुएशन में हमारा कितना बेनिफिट होगा। तो अब देखिए न्यूयॉर्क के इन्वेस्टमेंट में हमारे पास सबसे ज्यादा पाउंड आ रहा है, बेनिफिट आ रहा है, तो investment in New York is a better option which yields benefit of pound 3231। तो ये क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी है, लेकिन आपको थोड़ा सा इसमें स्ट्रेस देना है तो क्वेश्चन बहुत ईजी लगेगा। चलिए thank you so much, next question पे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट एक और अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 42 स्टडी मटेरियल से एंड क्वेश्चन बैंक में क्वेश्चन नंबर 13 है। सन लिमिटेड का अच्छा क्वेश्चन है, आ सकता है एग्जाम में। Sun Limited is planning to import equipment from Japan, 3400 lakh yen के कॉस्ट में ये इंपोर्ट करना चाहता है। तो इसे देखिए, मान लीजिए हमने कहा ना कुछ भी नहीं कहेंगे तो मानेंगे हमारी होम करेंसी रुपी है, तो इतना पैसा हमें चाहिएगा येन में। The company may avail loan at 18% per annum with quarterly rest. ये इंपॉर्टेंट है, क्वार्टरली रेस्ट यानी क्वार्टर कंपाउंडिंग है। तो क्वार्टर कंपाउंडिंग मतलब 18% इंटू 4 इंटू 3/12, यानी ये पर एनम लोन इंटरेस्ट लेते ही नहीं, ये 3 महीने का इंटरेस्ट लेते हैं, मतलब ये 18% डिस्प्ले है, ये 4.5% चार्ज करते हैं 3 महीने का। और हमें यहाँ पर नीचे बता दिया गया कि हमें 180 डेज का क्रेडिट चाहिए, है ना, 180 डेज का हमें क्रेडिट चाहिए। और यहाँ पर फॉरवर्ड रेट भी 180 डेज का दिया हुआ, तो मतलब ये इंडिकेट कर रहा है 6 महीने के लिए आप बोरोइंग करना चाहोगे, अगर आप बोरोइंग करोगे तो आपका 3 महीने का रेट लिया जाएगा 4.5%, तो 6 महीने का 9% नहीं होगा, इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट चढ़ेगा, 9 से थोड़ा ज़्यादा होगा, यानी 100 प्लस 4.5 प्लस 4.5 इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट चढ़ के आपका इंटरेस्ट रेट बनेगा 6 महीने का 9.2025% इंडियन बोरोइंग है। तो अब देखिए मुझे पे करना है 3400 लाख येन, मैं काम कर सकता हूँ, मैं आज ही इंडिया से बोरो करके उनको पैसा चुका सकता हूँ। तो मुझे देखना आज ही अगर मैं येन चुकाऊं तो येन मुझे 3400 लाख चुकाने के लिए कितना रुपया चाहिएगा। यहाँ पर एक्सचेंज रेट प्रेजेंट वाला दिया हुआ है, रुपीज 100 इक्वल 340 येन है, यानी रुपीज 1 इक्वल 3.4 होगा। 100 में 340 है तो 0 0 हटा देंगे तो यहाँ पॉइंट लग जाएगा, यहाँ पॉइंट लग जाएगा, है ना, तो 1 में 3.4 येन होगा, यानी येन पर रुपी होगा 3.4। तो अब हमें पता चला येन पर रुपी 3.4 है। अब बिडास तो है नहीं यहाँ पर, बिड और आस दोनों सेम है, कन्वर्सन की बात करेंगे तो 3400 लाख येन को कन्वर्ट करना है 3.4 के रेट में, येन को कन्वर्ट करना है कोड दिया हुआ रुपया का तो डिवाइड होगा, मतलब 1000 लाख रुपये हमें चाहिएगा। अगर 1000 लाख रुपये हमारे पास आ जाए तो हम उसे येन में कन्वर्ट करा लेंगे 3400 लाख येन, और ये हम दे देंगे जापान में और इक्विपमेंट मंगवा लेंगे। तो 1000 लाख ही तो नहीं है हमारे पास, तो हम इंडिया से बोरोइंग करेंगे तो क्या इंटरेस्ट लगेगा 9.2025, क्वार्टरली कंपाउंडिंग है 18% का, तो 9% 6 महीने का नहीं होगा, 9 से थोड़ा ज्यादा हो रहा है। 9.2025% हम यानी इंडिया से हम बोरो करेंगे 1000 लाख और उनको दे देंगे, मशीन ले आएंगे, और इंडिया में 9.2025% हमें इंटरेस्ट देना पड़ेगा 6 महीने के लिए। तो हमारा लगेगा इंटरेस्ट 92.025, यानी इतना हमारा पेएबल होगा आफ्टर 6 मंथ्स अगर हम इंडिया में बोरोइंग करें तो। दूसरा हमारे पास एक और उपाय है, कंपनी को ऑफर मिला ओसाका ब्रांच से, जो कि इंडियन बैंक है लेकिन ओसाका की ब्रांच है। वो कहते हैं कि वो 2% इंटरेस्ट में दे देंगे 6 महीने के लिए, 2% पर एनम, यानी 6 महीने का सिर्फ 1% इंटरेस्ट ही पड़ेगा, पर येन में आपका पड़ेगा, और उसकी अगेंस्ट आपको एक लेटर ऑफ क्रेडिट देना पड़ेगा, ठीक है, और वो इरिकवरेबल होगा, वो आपको वापस से सेटल नहीं होगा, यानी कमीशन चार्जेस वगैरह कुछ है। ये देखिए कमीशन चार्जेस लग जाएगा 2% पर 12 मंथ्स। तो ये कमीशन चार्जेस की बात बाद में कर लेंगे। पहले हमें ये पता चला येन में बोरोइंग करें अगर हम ओसाका ब्रांच यानी वो येन की है वहाँ की, जापान की, वहां पर हम बोरोइंग करें तो सिर्फ 1% इंटरेस्ट का खर्चा है, सिर्फ 1% 6 महीने का। तो आप देखिए ओसाका ब्रांच में बोरो करूंगा तो इंटरेस्ट भी येन में देना पड़ेगा, तो 3400 लाख येन तो मुझे चुकाना ही है मशीन का, और इसके साथ साथ मुझे 1% इंटरेस्ट भी चुकाना है, यानी 3400 प्लस 1% 3434 लाख। और येन, ये पूरा येन अब मुझे आज नहीं चुकाना है, ये येन में मैं 6 महीने के बाद चुकाऊंगा। तो इतना येन मैं 6 महीने के बाद चुकाऊंगा। ध्यान से समझिए, आज हम रुपया नहीं दे रहे, आज हम येन में कन्वर्ट भी नहीं करेंगे, हम वहीं ओसाका में बोरोइंग कर रहे हैं। तो वो हमें आज फ्री में मशीन देगा, 6 महीने के बाद वो हमसे 3400 लाख येन मांगेगा और साथ में इंटरेस्ट भी मांगेगा येन में 1%। तो 3434 लाख येन हमें 6 महीने के बाद चुकाना है। अब 6 महीने के बाद अगर हमें इतना चुकाना है तो 6 महीने के बाद हमें खरीदना पड़ेगा इतना येन। 6 महीने का फॉरवर्ड रेट हम कर सकते हैं, येन पर रुपी 3.45 है, तो 6 महीने का फॉरवर्ड रेट आज ही करके रख लेंगे ताकि सिक्योर रहे। तो देखिए कोड दिया हुआ है रुपया का, कन्वर्ट करना है येन को, बिडास तो है नहीं, तो रुपी लगेगा हमारा इतना 995.36। तो आप तो बोलोगे बल्ले बल्ले यहाँ पर तो इतना ज्यादा लग रहा है, यहाँ पर तो इतना कम लगेगा, लेकिन रुक जाइए जरा, यहाँ पर आपका एक लेटर ऑफ क्रेडिट आपको निकालना पड़ेगा जिसका कमीशन चार्जेस भी 12 मंथ्स का 2% यानी 1% 6 महीने का होगा। तो ये आपको आज ही देना पड़ेगा। कमीशन चार्जेस हमें स्पॉट ही देना पड़ेगा, जैसे प्रोसेसिंग फी कुछ कुछ देते वो तो आज ही देना पड़ेगा, इंटरेस्ट लेटर ऑन देना पड़ता है, कमीशन थोड़े ना लेटर ऑन होगा, ये आज ही देना पड़ेगा, आप ये ध्यान में रखिएगा। इंटरेस्ट बाद में देते, कमीशन चार्जेस आज ही देना पड़ेगा। तो कमीशन चार्जेस हमें 1% देना पड़ेगा स्पॉट आज ही। तो कितना देना पड़ेगा, येन में देना पड़ेगा। 3400 लाख हम बोरो कर रहे हैं, तो इसी का 1% 34 लाख, इसका नहीं, ये तो इंटरेस्ट के साथ है, इसका 1% जो हम बोरो कर रहे हैं, तो 34 लाख येन हमें कमीशन देना पड़ेगा आज ही स्पॉट। तो आज इतना येन देने के लिए कितना रुपया चाहिएगा, तो स्पॉट हम रुपी में कन्वर्ट करेंगे तो स्पॉट रेट 3.4 है, तो हमें पता चला येन कन्वर्ट करना रुपी का कोट है, 10 लाख रुपया हमें देना पड़ेगा। तो 10 लाख रुपया, अब यहाँ पर भी हमें कमीशन चार्जेस 10 लाख रुपया देना पड़ेगा। तो हम एक काम कर सकते हैं, हम इंडिया से 10 लाख ही सिर्फ बोरो कर लें, एक बार करके देखते हैं। इंडिया से 10 लाख जो कमीशन देना है ये इंडिया से बोरो कर लेते हैं। तो इंडिया से बोरो करने का तो 6 महीने का रेट निकाला हुआ ही है, तो इंडिया से बोरो करेंगे सिर्फ 10 लाख इंस्टेड पूरा अमाउंट, तो इंडिया में हमारा खर्चा पड़ेगा 10.92 लाख कमीशन चार्जेस का, और एक ये खर्चा पड़ेगा बाहर इतना 6 महीने के बाद। तो टोटल मिला के देखा जाए तो ओसाका ब्रांच से बोरो करोगे तो ये खर्चा एक आपका पड़ेगा और एक कमीशन का अलग से खर्चा पड़ेगा, जिसमें इंडिया का रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा, क्योंकि ये रुपीज 10 लाख हमें आज ही चाहिए, क्योंकि 34 लाख यानी हमें आज ही चुकाना पड़ेगा। तो इस पे इंटरेस्ट हमारा इतना बन जाएगा, तो हमारा कॉस्ट फिर भी कम आ रहा है। देखिए वहां पर कॉस्ट आ रहा था इतना 1092, यहाँ पर 1060 आ रहा है। तो आप क्या करना, दोनों बैंक का यूज ले लेना। आप क्या करना, 3400 लाख येन तो आप है ना ओसाका ब्रांच से बोरो कर लेना, और जो कमीशन का खर्चा आपका 10 लाख रुपीस लग रहा है, 34 लाख येन का 10 लाख रुपीस लग रहा है, वो आप इस 18% के रेट के हिसाब से यहाँ इंडिया से बोरिंग कर लेना, मतलब चालाकी खेल देना, तो आपका फायदा हो जाएगा 85.74 लाख का। तो ये भी मैंने आपको रिवाइज करा दिया फटाफट से।
नेक्स्ट अभी हम क्वेश्चन नंबर 38 हमारे क्वेश्चन बैंक से और स्टडी मटेरियल क्वेश्चन नंबर 43 discuss करेंगे। लैगिंग एंड नेटिंग का कंसेप्ट है यहाँ पर, चलिए करते हैं। एनपीएन कंपनी ने इंपोर्ट किया $7 लाख का, तो $7 लाख पेएबल होगा, इंपोर्ट किया है और ये पेएबल क्या है, 3 महीने के बाद पेएबल है। और कंपनी ने एक्सपोर्ट भी किया, एक्सपोर्ट करने पर डॉलर रिसीवेबल होगा और ये रिसीवेबल 2 महीने के बाद है। और रिसीवेबल अमाउंट के लिए उन्होंने ऑलरेडी फॉरवर्ड कवर कर लिया है, यानी फॉरवर्ड सेल कर चुके हैं रिसीवेबल के लिए। तो देखिए $7 लाख पेएबल है 3 महीने के बाद, तो इसमें फॉरवर्ड बाई करना चाहिए, पर किया नहीं अभी तक हमने, फॉरवर्ड बाई करना चाहिए। और $4,50,000 रिसीवेबल है 2 मंथ्स का, जिसपे ऑलरेडी सेल कॉन्ट्रैक्ट हमने एंटर कर लिया। स्पॉट रेट दिया हुआ है रुपी और डॉलर का, तो ऑब्वियसली बात ये रुपी यहाँ पर लिखा हुआ है तो रुपी पर डॉलर है और 48.5 48.70 होगा। ये तो पॉइंट से साफ लिखा हुआ है, सब पॉइंट से इंक्रीजिंग ऑर्डर में तो ऐड हो जाएगा 48.75, 49, 48.9 और 49.15। तो मैं पहले ही बता दूं आईसीए ने क्या क्या मिस्टेक किया सॉल्यूशन में। आईसीए ने सॉल्यूशन में 48.45 दिया जो कि रॉन्ग है, इन्होंने कोटेशन के अंदाज से किया, ये गलत किया, पूरा गलत कर दिया इन्होंने, कचरा कर दिया। और कचरा करने के बाद इन्होंने क्या किया, नीचे एक नोट लिख दिया not clearly mention की कोड्स जो दिया हुआ है वो पॉइंट्स टर्म है, यानी वो प्रीमियम पॉइंट्स है कि डायरेक्ट कोड्स है, और बोला कि हमने एजम्पशन लिया है कि डायरेक्ट कोड से उस बेसिस में किया है, हालांकि स्टूडेंट कंसीडर कर सकता है और वो प्रीमियम पॉइंट्स के हिसाब से सॉल्व कर सकता है। मतलब आईसी खुद एग्री करता है कि उसने गलती की है और उसका सॉल्यूशन गलत है। तो मैं आपको सही सॉल्यूशन ही कराऊंगा जो ये एक्सेप्ट भी करते रहे कि आप सही सॉल्यूशन कर सकते हो। अब आगे देखिए, अब आगे मैं सही सॉल्यूशन ही कराऊंगा। तो यहाँ पर अब देखिए हम क्या करेंगे, सब पॉइंट्स ऐड कर देंगे तो ये हमारा कोटेशन आ जाएगा। अब ऑलरेडी रिसीवेबल के लिए तो सेल कॉन्ट्रैक्ट हमारा किया हुआ ही है, पेएबल के लिए हम बाई कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे। तो जो हमारा रिसीवेबल है 2 महीने के बाद हमारा जो रिसीवेबल है, कब, 2 महीने के बाद हमारा रिसीवेबल है जिसको 48.9 में सेल कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है, तो 4,50,000 हमें 2 महीने के बाद मिलेगा। 48.90 में हमने सेल कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है, तो 2 महीने के बाद हमें इतना रुपया मिलेगा, 22005000 इतना रुपया हमें 2 महीने के बाद मिलेगा। अब यहाँ पर एक लाइन है, ये लाइन दोनों के लिए कॉमन लाइन है, ये ऐसा नहीं कि पॉइंट नंबर बी के लिए लाइन दोनों के लिए। Evaluate both the options if the cost of rupee fund is 12%। तो रुपी फंड का 12% कॉस्ट है, मतलब रुपी में आप इन्वेस्ट या बोरो करोगे तो 12% का आपको मतलब फायदा या घाटा मिलेगा, इनकम या एक्सपेंसेस होगा। तो यहाँ पर अब देखिए मेरे पास इतना रुपया आ जाएगा। अब मुझे जो पे करना है $7 लाख, वो तो 3 महीने के बाद पे करना है, तो रुपया भी 3 महीने के बाद लगेगा और ये तो मेरे पास 2 महीने में ही आ जाएगा। तो मैं क्या इस पैसे को जब 2 महीने के बाद ही मेरे पास ये पैसा आ जाएगा, मैं क्या इसे 1 महीने के लिए इन्वेस्ट नहीं कर सकता? 12% पर एनम है तो 1 महीने का 1% होगा, तो मैं इस पैसे को 1 महीने के लिए इन्वेस्ट करूंगा तो मुझे 1% इंटरेस्ट भी मिलेगा। तो ये देखिए ये वाला मुझे इंटरेस्ट अमाउंट भी मिलेगा, ये आईसीआई ने भी कंसिडर किया है। तो ये अमाउंट मेरा अपना जो मुझे 2 महीने के बाद मिलेगा और प्लस 1 महीने का इंटरेस्ट, तो 3 महीने के बाद मुझे इतना पैसा मिलेगा जो कि मेरा इनफ्लो है।
इतना पैसा मिलेगा। अब मेरा पेबल है, पेबल के लिए मैंने कोई कवर नहीं किया, तो यहाँ पर लिखा हुआ है पॉइंट नंबर ए में पेबल के लिए फॉरवर्ड कवर कर लो आप। तो पेबल के लिए 3 मंथ्स फॉरवर्ड बाई करना है, 3 मंथ्स फॉरवर्ड बाई करना है डॉलर का। 3 मंथ्स का फॉरवर्ड बाई होगा 49.15, महंगा है ना, डॉलर का बाई करना है महंगा होगा, तो 49.15 में बाई करेंगे। अब डॉलर ही कन्वर्ट करना है 4,50,000, डॉलर का ही कोड दिया हुआ है, सॉरी 7 लाख डॉलर कन्वर्ट करना उसका ही कोड दिया हुआ है, मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो 3 महीने के बाद हमें इतना रुपया लगेगा डॉलर 7 लाख खरीदने के लिए। तो अल्टीमेटली इतना रुपया तो हमारे पास 3 महीने के बाद आ जाएगा रिसीवेबल से, और इतना रुपया हमारा लगेगा, तो नेट हमारा पेबल इतना होगा, ये हमें पता चला पहला केस में। अब आपको पता है दूसरा केस में क्या बोल रहे हैं, to lag the receivables by 1 month, यानी जो आपको डॉलर 4,50,000 मिल ही रहे ना, आप क्यों इसको रुपये में कन्वर्ट करा रहे हो, आप क्यों इसका फॉरवर्ड कवर करो, आप इसे लैग करो, आप इसे अपने पास पड़ा रहने दो। तो ये जब 2 महीने के बाद डॉलर 4,50,000 मुझे 2 महीने के बाद मिलेगा, मैं इसे बक्से में डाल दूंगा, 1 महीने के लिए बक्से में डाल दूंगा। तो 1 महीने के बाद भी बक्से में कितना रहेगा, डॉलर 4,50,000 ही रहेगा। बोले सर इंटरेस्ट, देखिए इन्होंने सिर्फ रुपी में इंटरेस्ट बताया, डॉलर में नहीं बताया, रुपी में ही आपका। तो 1 महीने के बाद मैं डॉलर को बक्से में डालूंगा तो 1 महीने के बाद भी डॉलर इतना ही रहेगा मेरे पास। हाँ, एक चीज का फायदा है कि 1 महीने के बाद, मतलब 2 महीने के बाद इतना मिलेगा, तो तीसरा महीना के एंड तक मेरा इतना ही डॉलर 4,50,000 रहेगा। मुझे 7 लाख डॉलर चुकाना है, तो जो मेरे बक्से में है 4,50,000 उतना तो मैं चुका दूंगा, बाकी 2,50,000 का मैं फॉरवर्ड बाई कर लूँ, मेरा काम बन जाएगा। तो दूसरे केस में मुझे क्या करना चाहिए, मुझे फॉरवर्ड कवर नहीं करना चाहिए और मुझे नेटिंग करते हुए 2,50,000 का मुझे फॉरवर्ड कवर कर लेना चाहिए। लेकिन मैंने तो फॉरवर्ड सेल ऑलरेडी एंटर कर लिया 48.90 में, तो पहले इसे सौदे को काटना पड़ेगा। तो ये देखिए 48.90 में मैंने फॉरवर्ड सेल 2 मंथ्स का किया हुआ है, तो 2 मंथ्स का सेल किया हुआ है तो 2 मंथ्स का ही बाई करके आप फॉरवर्ड बाई करके सौदा काटो, और 2 मंथ्स का फॉरवर्ड बाई का रेट होगा 49, तो 49 में मैं सौदे को काटूंगा तो अल्टीमेटली मेरा 45,000 रुपया का लॉस होगा। अब सारा हिसाब जबकि हम 3 महीना में कर रहे हैं, तो मेरा 2 महीने के बाद इतना आउटफ्लो होगा, क्योंकि 2 महीने में कैंसिल हो रहा है, तो 2 महीने के बाद पैसा इतना आउटफ्लो होगा। तो मैं सोचूंगा कि 3 महीने के बाद अगर मैं पैसे चुकाऊं तो उसमें मुझे 1% का इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। तो ये होगा 45450 पर आईसीए पता नहीं क्यों यहाँ पर इन्होंने ये इंटरेस्ट कंसिडर नहीं किया, जो कि मुझे लगता है गलत है, आगे वो सुधार देंगे। उन्होंने 45,000 ही पकड़ा, पर होना चाहिए 45450 ये होना चाहिए, क्योंकि इसमें आप सारा सेटलमेंट 3 महीने के बाद ही करो, तो मानेंगे इतना हमारा जो कैंसलेशन लॉस है ये भी हम 3 महीने के बाद देंगे, तो 1% इंटरेस्ट भी लगेगा हमारा। तो ये तो कैंसलेशन चार्जेस हमारा लगा, क्यों? क्योंकि फॉरवर्ड सेल का सौदा को काटेंगे और उस डॉलर 4,50,000 को फ्री कर देंगे, ताकि हमें बाद में 7 लाख डॉलर चुकाते समय हम इसका यूज कर सके। तो हमने सौदा काट दिया, अब हमारे ये डॉलर 4,50,000 फ्री है। तो अब हमने लैग किया डॉलर 4,50,000, अब सिर्फ डॉलर 2,50,000 का हम फॉरवर्ड बाई कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे।
तो $4,50,000 का फॉरवर्ड बाई कॉन्ट्रैक्ट करेंगे 3 महीने का, क्योंकि 3 महीने के बाद चुकाना है, 49.15 होगा 3 महीने का। तो $2,50,000 49.15 में हम बाई करेंगे तो इतना रुपया हमें देना पड़ेगा 3 महीने के बाद। तो देखा जाए तो 3 महीने का एक तो हमारा ये लगेगा 45450, हालांकि मैंने 45,000 ही पकड़ा आईसीआई के हिसाब से, और ये वाला हमें चुकाना पड़ेगा, अल्टीमेटली इतना चुकाना पड़ेगा। तो केस ए के हिसाब से हमें इतना चुकाना पड़ रहा है और केस बी में जाए तो हमें इतना चुकाना पड़ेगा। तो सस्ता कहाँ दिख रहा है, यहाँ कम पेएबल है, तो option 1 is better, first option is better. हालांकि आईसीआई के हिसाब से सेकंड ऑप्शन आपका, आईसीआई के हिसाब से भी फर्स्ट ऑप्शन ही बेटर है, लेकिन आईसीआई का सोल्यूशन मैं बता दूं रॉन्ग है और उन्होंने एक्सेप्ट भी किया है नीचे। तो I think आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया। पहले वाले में कुछ नहीं करना, रिसीवेबल का आप देख लीजिए कितना आपको मिलेगा नेट, और पेबल का फॉरवर्ड कवर कर लीजिए, नेट पेबल पता चल जाएगा। दूसरे वाले में पहले कैंसिल करना पड़ेगा क्योंकि ऑलरेडी फॉरवर्ड सेल कॉन्ट्रैक्ट है, कैंसिल का लॉस देख लीजिए और आप नेट अमाउंट का बाई कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए, बस खत्म ये क्वेश्चन। अब एक और क्वेश्चन मैं आपको बता देना चाहता हूँ एंड वो क्वेश्चन आपको मैं लिंक दे दूंगा, वो क्वेश्चन आप वहां से कीजिएगा, मैं अभी नहीं कराऊंगा। ओमेगा इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एंड मैं इस वीडियो में नहीं कराऊंगा, लेकिन इसका मैं लिंक दे दूंगा, यूट्यूब में ऑलरेडी ये क्वेश्चन अपलोडेड है, आप वहां से ओमेगा इलेक्ट्रॉनिक्स जरूर से कर लीजिएगा। Next question number 39 question bank से स्टडी मटेरियल क्वेश्चन नंबर 44 है। Customer with whom bank had entered into 3 month forward purchase, bank ने फॉरवर्ड परचेज किया है तो कस्टमर ने क्या किया होगा, फॉरवर्ड सेल किया होगा। क्वेश्चन ढंग से पढ़ना बहुत जरूरी है, तो दिक्कत आ जाएगा। For Swiss franc 10,000 at the rate 27.25, यानी कहने का मतलब फॉरवर्ड सेल हुआ है 10,000 Swiss franc at the rate rupees कितना 27.25 में फॉरवर्ड सेल हुआ है हमारा, ठीक है। और अब क्या हुआ, 2 महीने के बाद वो आता है और बोलता है कैंसिल करो। तो मेरी बात समझिए, 3 महीना का हमने फॉरवर्ड सेल कॉन्ट्रैक्ट किया था कस्टमर ने, बैंक ने फॉरवर्ड परचेज किया था, कस्टमर ने फॉरवर्ड सेल किया था 3 महीने का। अब वो 2 महीने के बाद जाएगा कैंसिल करने को, तो 2 महीने के बाद तो और 1 महीना बचा, तो 1 महीने का फॉरवर्ड बाई करेगा, ये 1 महीने का फॉरवर्ड बाई, तो ये क्या करेगा, फ्रैंक का फॉरवर्ड बाई करेगा, कोड भी फ्रैंक का ही दिया हुआ है, तो फ्रैंक का फॉरवर्ड बाई करेगा महंगा में, 27.52 में महंगा में बाई करेगा, मार्जिन मनी वगैरह है नहीं यहाँ पर, तो यहाँ पर 27.52 में बाई होगा 10,000 स्विस फ्रैंक, यानी अल्टीमेटली 2.27 10,000 यानी 2700 का नुकसान है, क्योंकि बाई का रेट ज़्यादा है, लॉस 2700 का नुकसान है, और एक्सचेंज कमीशन वगैरह इग्नोर्ड है यहाँ पर क्योंकि कुछ डेटा दिया हुआ नहीं है।
नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन बैंक से क्वेश्चन 55 और 46 आपको स्टडी मटेरियल में मिलेगा। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। Your forex dealer had entered into a cross currency deal and has sold $10 lakh against euro at US $1 equal euro 1.44। मतलब क्या किया, 10 लाख डॉलर बेच के यूरो में कन्वर्ट करा लिया। तो आपका $1 का वैल्यू है यूरो का 1.44 में इन्होंने कन्वर्ट कराया है, तो 10 लाख डॉलर का वैल्यू कितना हो जाएगा, 14,40,000 यूरो। यानी मेरे पास पहले 10 लाख डॉलर था, अब इसको मैंने बेच के इसके जगह पे मेरे पास यूरो 14,40,000 है, ये मेरे हाथ में है अभी, ये मुझे समझ में आया। However later during the day the market become volatile and the dealer in compliance with his management guidelines had to square up the position when the quotation were this. मतलब मार्केट खराब हो गया, बर्बाद हो गया, अब ये टेंशन में आ गया, तो ये फिर से क्या कहना चाह रहा है कि जो इसके पास 14,40,000 है ना, इसे ये फिर से हटाएगा, स्क्वायर अप करेगा और अपना एग्जिस्टिंग पोजीशन में आना चाहेगा। मतलब इसे अब फिर से $10 लाख पे आना है, फिर से एग्जिस्टिंग पोजीशन $10 लाख पे आना है। तो ये क्या करेगा, अब यहाँ पर अब देखिए, जब भी क्वेश्चन साइलेंट है, कुछ भी ना बताए, आप हमेशा समझिएगा आपकी home currency functional currency rupee है। जब भी क्वेश्चन साइलेंट रहे आपको ये समझना है। और देखिए यहाँ पर दिया हुआ भी US $1 INR इतना है, ये रुपी पर डॉलर दिया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। और है ना 1 मंथ मार्जिन दिया हुआ 25/20 डिक्रीजिंग ऑर्डर में, तो आपका ये माइनस होगा, ये भी डिक्रीजिंग ऑर्डर है, माइनस पे होगा, हम बाद में लगा लेंगे। तो ये आपका रुपी पर डॉलर का तो 1 मंथ 2 मंथ मार्जिन भी दिया हुआ है, और इधर दिया हुआ है डॉलर पर यूरो स्पॉट दिया हुआ है, यूरो पर डॉलर, सॉरी $1 इक्वल इतना है, यूरो पर डॉलर इतना दिया हुआ है हमें, और इसका भी 1 मंथ फॉरवर्ड 2 मंथ फॉरवर्ड दिया हुआ है हमें, ठीक है। ये बड़ा कैसे हो गया पता नहीं, 1 मंथ फॉरवर्ड 2 मंथ फॉरवर्ड दिया हुआ है आपको यहाँ पर, तो इसका भी आपको कोटेशन दिया हुआ है। अब आप मेरी बात समझिए, हम क्या रुपया दे कितना डॉलर खरीदे, आप बताइए कि पहले ये जो यूरो है इस यूरो को हटाओ, इससे जितना डॉलर आता है उस डॉलर में कन्वर्ट करो, मतलब इस यूरो को कन्वर्ट करो इनटू डॉलर, यानी यूरो बेचो, जो यूरो हमारे हाथ में उसे बेचो और डॉलर खरीदो, तो देखो कितना डॉलर आता है। तो क्या मैं सीधा यूरो बेच के डॉलर खरीद सकता हूँ? जी हाँ, मैं सीधा यूरो बेच के डॉलर खरीद सकता हूँ। स्पॉट करूंगा? जी हाँ, स्पॉट करूंगा। तो यूरो बेचूंगा, डॉलर खरीदूंगा, डॉलर का कोटेशन है, डॉलर खरीदना है तो क्या होगा, 1.4450 इस रेट पे खरीदूंगा। अब देखिए कोड दिया हुआ डॉलर का, कन्वर्ट करना यूरो को, तो क्या होगा, डिवाइड, यानी 14,40,000 डिवाइडेड 1.4450 अगर आप करेंगे, 14,40,000 डिवाइडेड 1.4450 अगर आप करेंगे 996539.8, 996,539.8 आपके पास डॉलर आ जाएगा। पर मुझे तो 10 लाख डॉलर चाहिए, मेरे पास तो 10 लाख डॉलर था, है ना। तो 10 लाख डॉलर मेरे पास था, मुझे उतना ही चाहिए भी। तो शॉर्टफॉल कितना है डॉलर का, 10 लाख माइनस 996,539.8, यानी 3460.2 डॉलर का शॉर्टेज है, 34602 डॉलर का शॉर्टेज है। इतना डॉलर मैं क्या करूंगा, खरीद लूंगा। तो इतना डॉलर खरीदने के लिए अब बताइए आप, मैं यूरो दे के खरीदूं? नहीं, यूरो तो मेरे पास जितना था उस यूरो को मैंने कन्वर्ट करा लिया इंटू डॉलर। अब तो मैं इंडियन हूं, मेरे पास रुपया होगा तो रुपया दे के डॉलर खरीदूंगा। तो ये भी क्या करूंगा, मैं स्पॉट ही करूंगा। तो स्पॉट में रुपया को बेचूंगा और डॉलर को खरीदूंगा, है ना। मेरे हाथ में रुपये होगा, मैं इंडियन हूँ और मुझे डॉलर इतना शॉर्टेज है तो मुझे अपने पोजीशन में आना है, इतना डॉलर मुझे चाहिए, तो मैं डॉलर खरीदूंगा इस रेट पे, डॉलर महंगा पे खरीदूंगा 31.45 पे। अब देखिए डॉलर कन्वर्ट करना है 3460.25 डॉलर का कोट है तो मल्टीप्लाई होगा, तो जितना शॉर्टेज है इतना हम खरीद लेंगे। किस रेट पे खरीदेंगे, 31.45 पे। 3460.2 इंटू 31.45, 108823, 108823.29 रुपये। तो मतलब देखा जाए तो हम ये जो घुमा फिरा के हमारी इतनी की बर्बादी हुई है, इतना का लॉस हुआ हमारा, क्योंकि पहले 10 लाख डॉलर सही सलामत था, बेफालतू का उसे इतना यूरो में आए, फिर यूरो से डॉलर में आए तो 10 लाख मिला नहीं, क्योंकि बिडास में फंस गया स्प्रेड में, इतना ही डॉलर मिला और डॉलर खरीदने के लिए इतने रुपए पॉकेट से लगे, तो ये हमारा लॉस है, ये हमारा क्या लॉस है। पर आईसीए का आंसर अगर आप देखो कि वहां पर थोड़ा सा आपको अलग लिखेगा, आईसीए का आंसर ये नहीं आएगा, हमारा आंसर ये है, पर आईसीए का आंसर थोड़ा सा फर्क होगा। मैं आपको बता देता हूँ क्यों फर्क होगा, क्योंकि आईसीए थोड़ा सा गड़बड़ किया उसने। आईसीए क्या किया उसने, डॉलर खरीदने के लिए जो रिमेनिंग डॉलर है उतना खरीदने के लिए वो क्या कर रहा है पता है, पहले रुपया से डॉलर से यूरो में होते हुए फिर से डॉलर में आ रहा है, रुपया में आ रहा है, तो उसने गलत किया, आप देख लीजिएगा, पर ये आंसर परफेक्ट होना चाहिए। तो मैंने ये क्वेश्चन करा दिया है, आप फिर भी चाहो तो आईसीए का देख सकते हो। मैंने रेगुलर में बताया, अभी रिवीजन में नहीं बता सकता, बस इतना बताना चाहूंगा वो और स्प्रेड में घूमते घूमते फंस गया, मतलब उसने डॉलर खरीदना था तो पहले रुपया से डॉलर खरीद लिया, फिर डॉलर से फिर से क्या किया, यूरो खरीद लिया, फिर से डॉलर खरीदा। तो बेवकूफ है क्या, डॉलर आई गया तो डॉलर में कर लो, फिर से यूरो खरीद के डॉलर क्यों खरीद रहे हो, उस चक्कर में वो बर्बाद हो गया। ठीक है, तो मैंने समझा दिया उसकी क्या मिस्टेक है, जिसके चलते उनका फिगर थोड़ा और ज्यादा आ रहा है, समथिंग ज्यादा आ रहा है, लॉस आ रहा है उनका। आप एक बार आईसीए का मटेरियल देख लीजिएगा, एंड ये आंसर परफेक्ट है ज़्यादा उससे। तो चलिए हमने ये क्वेश्चन कर लिया।
नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 15 डिस्कस करेंगे। स्टडी मटेरियल में क्वेश्चन नंबर 47 है। दो कोड्स दिया हुआ है, बैंक ए बैंक बी का अलग अलग से कोड दिया हुआ है। अब देखिए यूएसडी बाय सीएचएफ लिखा हुआ है, जीबीपी बाय यूएसडी लिखा हुआ है। अब ऑब्वियसली बात है, हमें पता है सीएचएफ छोटा होता है और डॉलर बड़ा होता है, तो ये कोड उल्टा है, ये सीएचएफ पर डॉलर है, डॉलर पर सीएचएफ नहीं है, और ये पाउंड पर डॉलर नहीं है, डॉलर पर पाउंड है, क्योंकि हमें पता है पाउंड बड़ा होता है। और दूसरी चीज आप ये ध्यान में रखिएगा, जैसे कितने बार, हमेशा भी नहीं ऐसा होता है, कितने बार ऐसा होता है कि जैसे रुपी पर डॉलर को अगर इस फॉर्म में लिखा जाए, अगर जैसे कि आप देख रहे हो ना आईएसओ फॉर्म में, वर्ड फॉर्म में लिखा जा रहा है, तो वो ऐसे उल्टा लिखते हैं यूएसडी बाय आईएनआर। डॉलर पर पाउंड को देखिए जीबीपी बाय यूएसडी ऐसे लिखते हैं। पर कितने बार आपको ऐसा दिखेगा कि ऐसा लिखा हुआ रहेगा, कितने बार रुपी बाई यूएसडी लिखा हुआ रहता है, या कितने बार आईएनआर बाई यूएसडी भी लिखा हुआ मिल जाता है। तो आपको एक्चुअली मेरा कहना ये कि आप हमेशा इससे इंटरप्रेट नहीं कर सकते, ये हमेशा काम नहीं आता, कितने बार फेलियर भी साबित होता है ये। तो आपको हमेशा ये ध्यान में रखना है कि देखना है कौन सा छोटा है बड़ा, उसके हिसाब से आप करना। हालांकि चांसेस रहे पर कभी कभी आईसी ऐसा धोखा देता है, तो थोड़ा सा संभल के रहिएगा। तो यहाँ पर आप देखिए पूछा हमसे क्या है पहले वाले केस में, how much minimum CHF amount you have to pay for 1 million GBP spot, यानी हमें 1 मिलियन पाउंड चाहिए है ना, तो जो चाहिए वो हम बाई करते हैं। अरे आपको फोन, मोबाइल फोन चाहिए तो बाई करोगे ना, और पे करोगे मतलब सेल करोगे, जो रुपी पे कर रहे हैं मतलब रुपी सेल कर रहे हैं। तो यहाँ पर पहले वाले केस में सीएचएफ पे करना है यानी सीएचएफ सेल करना है और 1 मिलियन पाउंड बाई करना है हमें स्पॉट। तो अब देखिए हम पाउंड बाई करेंगे तो डॉलर पर पाउंड का कोड दिया हुआ है, सीएचएफ पर पाउंड का तो कोड दिया हुआ नहीं, हमें तो सीएचएफ बेचना है क्योंकि बोला सीएचएफ कितना चाहिए। तो पहले सीएचएफ से डॉलर खरीदो, फिर डॉलर से पाउंड खरीदो, बात खत्म। अब बैंक ए बैंक बी किससे खरीदे, जहां सस्ता मिले वहां खरीदो। तो सीएचएफ बेचेंगे डॉलर खरीदेंगे, तो डॉलर खरीदने का रेट क्या होगा, महंगा वाला होगा, या तो होगा 1.4655 ये वाला, या होगा 1.4660। अब आप बताइए आप कौन सा पी सीएचएफ पे करना चाहोगे, एक डॉलर खरीदने के लिए आप इतना पे करना प्रेफर करोगे या इतना प्रेफर करोगे? ऑब्वियसली हम ये प्रेफर करेंगे। तो ये वाला हमारे लिए काम का है। ये करते ही, यानी ये करते ही हमारा क्या हो जाएगा, हमारे पास डॉलर हाथ में आ जाएगा। सीएचएफ से हाथ में सीएचएफ बेच के डॉलर खरीद लेंगे। अब डॉलर बेच के पाउंड खरीदेंगे, तो पाउंड खरीदने का रेट हमारे पास क्या है, पाउंड खरीदना है, पाउंड का ही कोड दिया हुआ है, पाउंड खरीदना ही नहीं, महंगा वाला होगा। एक हो रहा है 1.7660 और एक है 1.7650। आप बताइए कौन सा में खरीदेंगे, खरीदना है हमें ना, डॉलर से पाउंड खरीदना है, तो पाउंड इस रेट पे खरीदोगे कि इस रेट पे खरीदोगे? महंगा मैंने कहा महंगा ये रहा, दोनों ही है, लेकिन दोनों बैंक में से तो ये ज्यादा सूटेबल है ना, तो मैं इस पे खरीदूंगा। यानी मैंने ये दो टिक कर लिया, ये कोई काम का नहीं, यानी एक तो 1.4655, एक 1.7650 मुझे रेट मिलेगा। अब मुझे क्या करना है, कन्वर्सन करना है। खरीदने का काम कर लिया, टिकिंग का काम कर लिया, मुझे क्या करना है, कन्वर्सन करना 1 मिलियन पाउंड, यानी 10 लाख पाउंड है।
तो पाउंड कहाँ पर है, नीचे के ऊपर, यहाँ पाउंड है, पाउंड का कोड दिया हुआ है, पाउंड ही कन्वर्ट करना है, तो मल्टीप्लाई ये 1.7650 से मल्टीप्लाई कर दिया, करते ये डॉलर बन गया। अब ऊपर डॉलर से CHF में कन्वर्ट करना है, डॉलर कन्वर्ट करना है, डॉलर का ही कोड दिया हुआ है, यानी मल्टीप्लाई, यानी ये करते हमारा आंसर आ जाएगा 10 लाख into 1.7650 into 1.4655, 2586607 CHF लगी है 2586607, या फिर आप कह सकते हो CHF 2.58 million कह सकते हो, या फिर 66 पूरा लिख सकते हो अब इस तरीके से। तो हमें ये पहला वाला पार्ट हमने कर लिया। अब दूसरा पूछ रहा considering the quote from bank A only, मतलब बैंक बी का कोई काम नहीं है, सिर्फ बैंक ए की बात कर रही है। What are the implied swap points for spot over 3 months? किसका? GBP CHF, यानी कोड उल्टा दिया हुआ है, एक उल्टा तो सब उल्टा, यानी ये CHF पर पाउंड की बात कर रही है। और ये पूछ रहे हैं स्वैप पॉइंट्स क्या होगा स्पॉट और 3 मंथ्स। तो पहले मैं स्पॉट CHF पर पाउंड निकालना चाहिए, एक तो पहले मुझे निकालना चाहिए स्पॉट CHF पर पाउंड, और दूसरा मुझे निकालना चाहिए 3 मंथ्स CHF पर पाउंड, ये मुझे निकालना चाहिए यहाँ पर, है ना। तो मैं बिड का भी निकालूंगा और आस्क का भी निकालूंगा, क्योंकि मुझे स्वैप पॉइंट्स बताना है, मैं दोनों निकालूंगा। तो स्पॉट CHF पर पाउंड मुझे एक निकालना है, एक 3 मंथ्स CHF पर पाउंड मुझे निकालना है। तो आप देखिए बिड से, आप देखिए यहाँ पर हम बिड बिड की बात करेंगे, आसपास की अलग अलग से बात करेंगे, बैंक बी का काम ही नहीं है। तो देखिए CHF पर डॉलर इतना है और डॉलर पर पाउंड इतना है, सिर्फ बिड को देखिए आप। तो यहाँ पर मुझे ये जानना है कि CHF पर डॉलर, CHF पर पाउंड हमें निकालना है। वापस से कह रहा हूँ CHF पर पाउंड निकालना है मुझे, यानी 1 पाउंड की बात हो रही है यहाँ पर। यहाँ पर भी CHF पर पाउंड, यानी यहाँ पर भी 1 पाउंड की बात हो रही है। तो मुझे ये देखना है कि 1 पाउंड का क्या रेट है, है ना। तो 1 पाउंड को मुझे कन्वर्ट करना है इंटू CHF, है ना। और बिड और आस्क अलग अलग, तो बाई सेल का तो काम नहीं होगा, हम बिड और आस्क अलग अलग निकालेंगे। तो 1 पाउंड है, मुझे 1 पाउंड का वैल्यू निकालना है, तो 1 पाउंड इक्वल कितना डॉलर हो रहा है, 1.7645 हो रहा है, है ना। और $1 इक्वल 1.4650 CHF हो रहा है। मुझे 1 पाउंड को कन्वर्ट करना है यहाँ पर, तो मैं 1 ले रहा हूँ पाउंड, ये 1 पाउंड है। अब पाउंड को कन्वर्ट करना है इंटू पहले डॉलर, कोड दिया हुआ है पाउंड का, कन्वर्ट भी पाउंड को करना, मल्टीप्लाई होगा 1.7645। अभी डॉलर बन गया, डॉलर को कन्वर्ट करना है, डॉलर का ही कोड दिया हुआ है इंटू 1.465, ये आ गया मेरा। और उधर भी अगर मैं करूँ आज साइड में तो क्या होगा, 1.1 इंटू 1.7660 होगा ये वाला, और उधर 1.4655 हो जाएगा।
इसका वैल्यू अब निकाल लीजिए। और इधर 3 मंथ्स वाले में भी सेम ही करना है, बस फर्क इतना है कि ये वाला 3 मंथ्स नहीं, ये वाला नहीं, ये वाला हो जाएगा दोनों का, ये वाला। तो इसका रेट हमें निकाला 1.4655 होगा, 1.4660 हो जाएगा। मैंने सब पॉइंट्स सॉरी 65 होगा, मैंने सब पॉइंट्स ऐड कर दिया। और यहाँ पर भी अगर मैं करूँ 1.765565, 1.7670 और 20, यहाँ पर लेस होगा, देखिए उल्टा है, 25/20 लेस होगा यहाँ पर, 1.7620 और 1.7640, डिक्रीजिंग ऑर्डर है ना तो लेस हो जाएगा हमारा। तो हमें ये पता चला। अब यहाँ पर भी तो वही करना है, 1 पाउंड को तो कन्वर्ट करना है, तो 1 पाउंड को पहले कन्वर्ट करेंगे इंटू डॉलर, पाउंड का कोट है डॉलर में कन्वर्ट करना है, पाउंड का कोट है पाउंड ही कन्वर्ट करना है, मल्टीप्लाई, और इधर भी मल्टीप्लाई होगा, यानी 1 इंटू 1.7620। मैं तो फटाफट करा रहा हूँ, मुझे पता है मैं पूरा एकदम अच्छे से डिटेल में नहीं समझा रहा आपको क्योंकि रिवीजन वीडियो है। फिर 1 इंटू 1.7640 इंटू 1.4665। मैं वीडियो पॉज करूँ, उसकी वैल्यू निकालिए आप सभी के। तो अब देख सकते हो मैंने सारी वैल्यू निकाल के लिख भी ली यहाँ पर, है ना। अब स्पॉट रेट ये है, फॉरवर्ड रेट ये है, तो स्वैप पॉइंट्स क्या होगा, देखिए कितना कम है, 49 और 22, बाकी सेम है, 32 42 यानी 27 का फर्क है इधर। और इधर कितना है 80 और 69 79 11, 11 का फर्क है, तो 27/11 आपका स्वैप पॉइंट्स है। डिक्रीजिंग में देखिए दोनों आपका यही जा रहा है, तो स्वैप पॉइंट्स क्या हो गया 27/11 आपका स्वैप पॉइंट्स हो गया ये। और आईसीए का अगर हम आंसर देखेंगे तो आईसीए का 28/12 है क्योंकि उन्होंने राउंड ऑफ किया कहीं पर, है ना। तो अगर आप भी राउंड ऑफ करोगे तो आपका ये परफेक्ट है 27/11, बस आईसीए का 28/12 आया कुछ राउंड ऑफ करने के चक्कर में, अदरवाइज हमारा आंसर पूरा परफेक्ट है। तो इसमें भी पूरे मार्क्स मिलेगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो ये क्वेश्चन भी मैंने कंप्लीट करा दिया। नेक्स्ट हम फटाफट से क्वेश्चन नंबर 29 करेंगे क्वेश्चन बैंक से, और ये स्टडी मटेरियल में क्वेश्चन नंबर 51 है, नोस्ट्रो वोस्ट्रो से रिलेटेड है। हमारा एक नोस्ट्रो अकाउंट है, मान लीजिए मैं एक SBI bank हूँ, समझिएगा मैं कौन हूँ, मैं एक SBI bank हूँ और मेरा एक नोस्ट्रो अकाउंट है, मतलब फॉरेन अकाउंट है, कहाँ पर, स्विस फ्रैंक में, ठीक है, स्विस फ्रैंक में एक नोस्ट्रो अकाउंट है मेरा। तो यहाँ पर देखिए balance in the nostro account credit और ओपनिंग पोजीशन ओवरबोर्ड। इसका मतलब क्या होगी, ये पासबुक की तरह समझिए। जैसे आज अगर मैं SBI में आप अकाउंट खुलाओगे, आप अगर एक SBI में अकाउंट खुलाओगे तो आपको SBI एक पासबुक देगा, और SBI में जब भी पैसे डालोगे आप तो SBI में पासबुक में तो क्रेडिट होता है। आपको बैंक में क्रेडिट का मैसेज आने से खुशी होता है कि डेबिट का? क्रेडिट का मैसेज आने से खुशी होता है। क्रेडिट मतलब उनके लिए लाइबिलिटी, हमारे लिए एसेट। और ये हमारा लेजर है, हमारा अपना लेजर। हमारे पास जब भी पैसा होता है हम अपने लेजर बुक भी बनाएंगे, जैसे मैं अपना कैश बुक बनाऊंगा खुद का, तो वहां पर मेरे पास जब भी पैसा आएगा मैं डेबिट करूंगा। तो यहाँ पर वही है, एक SBI bank के मान लो उसका स्विस फ्रैंक में अकाउंट है, ठीक है, बाहर फॉरेन में अकाउंट है, और फॉरेन में अकाउंट में उसका पासबुक में बैलेंस देख रहा है 1 lakh rupees. Nostro account credit balance, देखिए क्रेडिट पासबुक में क्रेडिट बैलेंस दिखाता है ना, 1 लाख रुपीज दिख रहा है। और हमारा ओपनिंग पोजीशन है हमारे लेजर में ओवरबोट मतलब परचेज, ओवरसोल्ड लिखा हुआ रहेगा मतलब नेगेटिव बैलेंस है। तो ओवरबोट परचेज है, ओवरबोट पोजीशन है मतलब 50,000 हमारे लेजर में कैश बुक में दिखा रहा है। अब बोलोगे सर डिफरेंस क्यों? हाँ हो सकता है, मान लीजिए मैंने कोई चेक वगैरह इशू करके रखा हुआ है और वो बैंक में क्लियर नहीं होगा तो मेरा कैश बुक अलग दिखेगा और पासबुक अलग दिखेगा, ये तो अपने क्लास 11 में पढ़ा होगा। तो वैसे ही यहाँ पर मेरा लेजर में दिख रहा है कि मेरे पास 50,000 स्विस फ्रैंक है, पर पासबुक में दिख रहा है 1 लाख का क्रेडिट, मतलब मैंने कुछ कुछ इशू करके रखे हुए होंगे, है ना, ड्राफ्ट वगैरह बना के दे दिए, कुछ कुछ इशू किए हुए होंगे, तो जिसके चलते फर्क है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे क्या हुआ, हमने एक बिल परचेज किया ऑन ज्यूरिख। बिल मतलब बिल ऑफ एक्सचेंज हो गया, मतलब किसी पार्टी ने हमें कोई बिल दिया होगा, हमने उसे रुपी दिया जो भी दिया करके हमने उसे बिल लिया। तो बिल आप 80 सारे फ्रैंक के हैं, स्विस फ्रैंक के, तो 80,000 स्विस फ्रैंक का बिल हमें मिला, तो 80,000 परचेज किया हमने, मतलब Swiss franc bill purchase करने का मतलब 80,000 हमारे पास आया, तो हम अपने खाते में 80,000 स्विस फ्रैंक दिखा देंगे। पर बिल मिला अभी तक हमें पैसा, हमारे पासबुक में अभी तक पैसा गया नहीं है, ये बिल ऑफ एक्सचेंज की तरह है, मतलब बाद में पैसा मिलेगा। तो जब कभी भी बिल लिखा हुआ रहे मतलब ये फॉरवर्ड है समझ लीजिए, तो आपके खाते में अभी तक पैसा नहीं आया, लेकिन आप लेजर में दिखा दोगे कि हमने एक बिल परचेज करके रखा हुआ है, हमारे पास एक बिल है, मतलब किसी से, मतलब प्रोमिसरी नोट की तरह हो गया, किसी ने हमें बिल दे दिया 80,000 का, या फिर कोई कस्टमर को किसी पार्टी से मिलना होता है पैसा, तो वो क्या करता है, वो हमें डिस्काउंटिंग करा लेते हैं ना, वैसे ही कुछ है। तो ये बिल हमारे हाथ में है 80,000 स्विस फ्रैंक का, लेकिन ये हमारे पासबुक में अभी तक रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है। फिर सोल्ड फॉरवर्ड, फॉरवर्ड मतलब अभी तक हमारे खाते से नहीं गया, हमने बेचा है, तो 60,000 हमारा कम होगा लेजर में, लेकिन हमारे खाते से नहीं जाएगा क्योंकि फॉरवर्ड है ना। अगर स्पॉट लिखा हुआ रहता है ना, स्पॉट टेलीग्राफिक ट्रांसफर, मतलब हमने स्पॉट ट्रांसफर भी कर दिया, हमारे खाते से भी कम हो गया, पर फॉरवर्ड लिखा हुआ है मतलब ये फ्यूचर डेट में आपका खाते से कम होगा। आगे फॉरवर्ड परचेज कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल। अब देखिए फॉरवर्ड परचेज किया था हमने, तो हमने क्या किया था, फॉरवर्ड जब परचेज किया था तो हमने 30,000 ऐड किया होगा यहाँ पर, और यहाँ पर तो कुछ नहीं किया क्योंकि फॉरवर्ड वर्ड है। तो जब परचेज किया तो 30,000 ऐड किया होगा, है ना। अब हम उसे कैंसिल कर रहे हैं, तो ऐड किया हुआ को लेस कर दो, तो हम लेस कर देंगे 30,000 स्विस फ्रैंक। तो इससे आपका खाते में कोई रिफ्लेक्ट नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि जब फॉरवर्ड परचेज किया तो खाते में कोई रिफ्लेक्ट नहीं आया, अब परचेज किया हुआ कैंसिल हो गया, तो यहीं पहले 30,000 ऐड हुआ था और अभी 30,000 लेस हो गया, तो ऐड तो पहले का हुआ वही होगा ऑलरेडी, हमें उसका इफेक्ट नहीं देना है, तो 30,000 लेस हो गया। अब रेमिटेड, रेमिटेड का मतलब होता है payment, payment by telegraphic transfer.
ये ऑनलाइन ट्रांजेक्शन की तरह ही हो गया आपका, जो मतलब हम ना करते हैं ना, मतलब इलेक्ट्रॉनिक मीन्स ऑफ ट्रांसफर, मतलब टेलीग्राफिक ट्रांसफर ही। तो ये पेमेंट आपने कर दिया, रेमिटेंस कर दिया, मतलब खाते से भी निकल जाएगा। तो 75,000 हम अपने लेजर से तो माइनस करेंगे पेमेंट किया बोल के, और ये हमारे खाते से भी निकलेगा 75,000, ये आप समझिए, क्योंकि स्पॉट ये पेमेंट भी हो चुका है, रेमिटेंस हो गया। अब ये एक इंपॉर्टेंट है, ड्राफ्ट ऑन ज्यूरिक कैंसिल। आपने भी आईसीआई को ड्राफ्ट देने के लिए पहले, अगर आप थोड़े पुराने स्टूडेंट हो तो आपने कभी ड्राफ्ट बैंक से बनवाया होगा। तो जब आपको बैंक का ड्राफ्ट इशू करता है तो बैंक के खाते से उतना पैसा कम करता है वो, क्योंकि वो क्लियरिंग पे जाएगा, वो आईसीआई के नाम पे अगर ड्राफ्ट बनाए तो आईसीआई को पैसा मिलेगा। तो कितने सारे होते हैं ना, मतलब कस्टमर हमारे, उनके बच्चे लोग बाहर पढ़ते हैं, तो कस्टमर बैंक को बोलता है हमें एक ड्राफ्ट बना के दीजिए, तो और वो बदले में उनको रुपया दे देते हैं। तो ये बैंक ने ड्राफ्ट बना के दिया होगा पहले, तो जब बैंक ने ड्राफ्ट बना के दिया होगा तो बैंक का 30,000 खाता से कम हुआ होगा, है ना, कम हुआ होगा खाते से, उसने अपने लेजर से 30,000 कम किया होगा, क्योंकि ड्राफ्ट जब बना के देगा तो वो बोलेगा कि अच्छा वो कस्टमर क्लियरेंस कराएगा, तो जब क्लियरेंस कराएगा तो उसके पासबुक से कम होगा, पर वो कैंसिल हो गया। तो भी अब जब पहले ड्राफ्ट इशू किया था माइनस किया था, कैंसिल हो गया तो हम हटाएंगे इसे, तो हटाने के लिए हम क्या करेंगे, फिर से एड बैक कर देंगे, है ना, एड बैक कर देंगे। तो ये आप ध्यान में रखिएगा, 30,000 एड बैक होगा, क्योंकि ड्राफ्ट इशू होता है तो माइनस होता है और कैंसिल होने पर एड बैक हो जाएगा, और यहाँ पर कोई इसका इफेक्ट आएगा नहीं। तो अब देखिए यहाँ पर क्या बैलेंस आ रहा है हमारा। तो ये मैंने आपको समझाने के लिए लिखा था, बाकी यहाँ पर ये सारा इफेक्ट यहाँ पर लिखा हुआ ही है। हमारा बैलेंस यहाँ पर आएगा -50,000 और यहाँ पर आएगा 25,000। आप ये भी कर सकते हो यहाँ पर भी, और यहाँ पर आएगा 25,000। ये आ गया हमारा बैलेंस। अब आगे देखिए, हमें बोला कि what steps would you take if you are required to maintain a credit balance of 30,000 in the nostro account. तो नोस्ट्रो अकाउंट में आपको 30,000 का क्रेडिट बैलेंस मेंटेन करना है, है कितना, 25,000। तो 5,000 का स्पॉट परचेज कर लो ना, 5,000 का स्पॉट परचेज कर लो, मेंटेन 30 के। तो देखिए 5,000 हम स्पॉट परचेज करेंगे तो यहाँ पर भी हमारा 5,000 बढ़ेगा, है ना। और ये 50,000 नहीं है शायद, ये -5,000 है, गलती से लिखा हुआ है, तो लिखा है ये -5,000, देख लेते हैं। 130 माइनस 60 कितना होगा, 70 माइनस 30 40 हो जाएगा, एंड 40 प्लस 30 70 माइनस 75 माइनस 5,000 होगा। ठीक है, ये -5,000 ही है, और यहाँ पर भी इन्होंने गलत लिखा हुआ, ये -5,000 है। तो देखिए 25,000 हमारा क्रेडिट बैलेंस पड़ा हुआ है, हमें 30 के मेंटेन करना है। तो 30 के मेंटेन करने के लिए हम क्या करेंगे, 5,000 स्पॉट खरीद लेंगे। तो स्पॉट खरीदेंगे तो लेजर में भी दिखेगा, खाते में भी दिखेगा। अगर आप स्पॉट नहीं खरीदोगे तो खाते में नहीं दिखेगा ना, तो खाता 30,000 कैसे होगा। तो स्पॉट खरीदेंगे दोनों जगह दिख जाएगा।
अब और क्या बोला इसके अलावा, इन्होंने बोला ओवरबोट पोजीशन 10,000 का रखो। तो हमने अभी 5,000 का खरीदा तो हमारा ओवरबोट पोजीशन तो नहीं है क्योंकि माइनस पे था, 5,000 खरीदा नील हो गया। पर ये बोला ओवरबोट 10 का रखो, तो अगर हम स्पॉट करेंगे तो ये भी तो 30 से 40 हो जाएगा, तो इसलिए हम स्पॉट नहीं करेंगे, हम फॉरवर्ड परचेज कर लेंगे 10K का। तो यहाँ पर 10K maintain हो गया, ये 30K maintain हो गया, तो ये दो इफेक्ट हम दे देंगे, बस बात खत्म। और ये क्वेश्चन हमारा हो जाएगा आराम से 51, that is complete हो गया हमारा।